जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार rankers gurukul यूट्यूब चैनल पे। मैं आदित्य रंजन आप सभी का तहे दिल से यहाँ स्वागत करता हूँ। तो कैसे हैं आप लोग मेरे भाई, बताइए। राधे राधे भाई, राधे राधे सभी को, राधे राधे। कैसे हैं आप लोग बताओ भाई? मज़े में हैं, बढ़िया है, सब ओके है, परफेक्ट है, बताइए सब बढ़िया है भाई? <clears throat> कैसे हैं आप लोग भाई बताओ जल्दी से। बढ़िया है, मज़े में हैं आप लोग? चलो मेरे भाई, तो 21 दिन 21 मैराथन के हमारे जो है तीन मैराथन हो चुके हैं और अभी हमारा चौथा मैराथन चल रहा है, जिसमें हम लोग कंप्लीट आपको आज कराने वाले हैं चक्रवृद्धि ब्याज Compound Interest. एक वीडियो के अंदर में पूरा Compound Interest का सुपड़ा आप लोग जो है वो साफ करेंगे एक ही वीडियो में, चाहे दो घंटे की हो, ढाई घंटे की हो, तीन घंटे की हो। आपने हमारे पढ़ाने का तरीका भी देखा, ठीक है। हम मेरे भाई टॉपिक निपटा कर ही दम लेते हैं, ठीक है, उसके पहले हम दम नहीं लेते, उसके पहले हमें सो जो है सुकून नहीं आता है। एक वीडियो ये पर्याप्त होने वाली है आप लोगों के लिए। अब चाहे आप इसे दो किश्तों में देखो, तीन किश्तों में देखो या एक ही किश्त में मेरे साथ रहकर लाइव निपटाओ, ये आपकी अपनी चॉइस है। लेकिन आज एक सिंगल वीडियो के अंदर में चक्रवृद्धि ब्याज का पूरा गणित हम आपको समझा देंगे, ठीक है। इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन में दोस्त हम लोगों ने जो है पहला दिन समय कार्य किया, दूसरा हमने जो है नल एवं टंकी किया है, तीसरा हमारा साधारण ब्याज है, चौथा आज हमारा चक्रवृद्धि ब्याज है। पांचवा दिन हमारा क्या चलेगा तो परसेंटेज चलेगा, और उसके बाद में तब आप लोगों के लिए हम प्रैक्टिस सेट लेकर आएंगे। पूरे इक्कीस दिन का हमारे पास समय सारणी टाइम टेबल है, कौन से दिन में यहाँ पर कौन सी क्लास हम कराने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने के पहले आप, आप लोगों से अनुरोध है मेरा कि फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और हर जगह पर शेयर कर दीजिए, ताकि जितने भी बच्चे यूपी कांस्टेबल या UP POLICE की तैयारी कर रहे हैं वो हमारे साथ में जुड़ जाएं। और यहाँ शुरू में जुड़ेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, ताकि जो कंसेप्ट हम उन्हें बताएंगे तो वो उससे मेरे भाई रूबरू हो पाएंगे, सीख पाएंगे और तब आगे के सेशंस में जवाब दे पाएंगे। तो हर किसी को भी मैं कह रहा हूँ, अभी सेशन हमने स्टार्ट नहीं किया है, तो अभी जो है आप लोग हर जगह पे वीडियो को लाइक भी कर दो और अपने व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, जहाँ जहाँ पे आपका अपना दिल कहे अपने भाई के लिए वीडियो शेयर करने का, वहाँ वहाँ पर आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए। फटाफट मेरे भाई हर जगह पे शेयर कर दीजिए। इसके अलावा बात करते हैं तो आप लोगों की यूपी की ज़बरदस्त प्रैक्टिस जो है हमारी यूपी कांस्टेबल वाली किताब से हो जाएगी। आप ये यूपी कांस्टेबल की जो किताब है वो मंगा सकते हैं फ्लिपकार्ट से, अमेजन से और बुकस्केप से।
<clears throat> कुछ ही स्टॉक्स हमारे पास में बचा हुआ है, उसके बाद में जो है अभी ये 145 में आपको बुकस्केप और अमेजन पे मिल रही है। इसके बाद में इसकी प्राइस 200 के करीब में हो जाएगी, क्योंकि स्टॉक लिमिटेड होते हैं तो उसके बाद में जो कंपनीज़ है वो उसको पूरे फाइनल प्राइस में सेल कर रही होती है। ठीक है, तो आप इसको मेरे भाई बुकस्केप से और अमेजन से मंगा सकते हैं। हम आपको इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, अमेजन वाला जो लिंक हो गया हमारा। ठीक है, और इसे मंगाइए और इसको पूरा बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस करिए। बच्चों के बीच में इसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, काफ़ी ज़्यादा जो है इनका क्रेज़ है। 18 दिनों में आपके 18 चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे और उसके बाद में आप 10 दिनों में 10 मॉक टेस्ट देके अपने गणित को बहुत बेहतर कर पाएंगे। तो चल <clears throat> चलिए आइए मेरे भाई शुरू करते हैं आपको Compound Interest यहाँ पे। और Compound Interest जो होता क्या है, क्या है, कैसे है, वो सारी बातों को हम जानेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले मेरे भाई Compound Interest की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो Compound Interest हमारा क्या है वो समझो दोस्त। यहाँ पर Compound Interest हमारा क्या हो जाएगा, Compound Interest का मतलब यहाँ पर ये हो गया, ठीक है, चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब मेरे भाई हमारा यहाँ पर क्या हो गया, तो चक्रवृद्धि ब्याज का हमारा यहाँ पर ये हो गया कि देखो भैया, जैसे मानो कि आपने मेरे से सौ रुपया उधार लिया, ठीक है, कितने रुपया उधार लिया, सौ रुपये। मैं आपसे जो ब्याज ले रहा हूँ वो किसके ऊपर मैं ले रहा हूँ, तो सौ रुपये के ऊपर मैं आपसे ब्याज ले रहा हूँ। तो मान लीजिए कि सौ रुपया का दस परसेंट मैंने आपसे ब्याज लिया, यानी दस रुपये मैंने आपसे ब्याज लिया। अब उसके बाद में यहाँ पर क्या होगा, उसके बाद में मेरे भाई आ, पहले साल तो जो पैसे जो ब्याज लगेंगे वो किसके ऊपर में लगेंगे, तो सौ रुपये के ऊपर में लगेंगे। और जब हम दूसरे साल की बात करेंगे तो हमारा जो ब्याज है वो सौ रुपये के ऊपर में भी लगेगा और साथ में जो पहले साल के ऊपर का ब्याज है उसके ऊपर में भी ब्याज लगेगा। यानी जिस दिन ब्याज के ऊपर में ब्याज लगना शुरू हो जाए ना, तो उसी को हम चक्रवृद्धि ब्याज कहते हैं। क्या कहते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज मेरे भाई कह रहे होते हैं। तो ब्याज के ऊपर में भी ब्याज का लगना क्या कहलाता है, चक्रवृद्धि ब्याज हमारा कहला रहा होता है। ध्यान रखेंगे यहाँ पे, ठीक है। अगर हम बात करेंगे तो बचपन में इसी चक्रवृद्धि ब्याज को निकालने के लिए हम लोग एक फॉर्मूला पढ़ते हैं कि अमाउंट बराबर P into one plus R upon hundred का पावर कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर T हो जाएगा। ठीक है, ये हम लोग बचपन में पढ़ते थे, जहाँ पर हम जो है <clears throat> ए को हम यहाँ क्या बोलते थे, तो बोलते थे सर ए हमारा अमाउंट है, यानी क्या हो जाएगा, तो सर हिंदी में अगर बात करेंगे तो इसे हम मिश्रधन कहेंगे। क्या कहेंगे मेरे भाई, तो मिश्रधन कहेंगे यहाँ पे। ठीक है, पी जो हो गया वो हमारा क्या हो गया, तो प्रिंसिपल हो गया, यानी हमारा मूलधन हो गया। क्या हो जाएगा, तो प्रिंसिपल हो जाएगा, यानी हमारा क्या हो जाएगा, तो बोलेंगे सर मूलधन हो जाएगा। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं यहाँ पर आर हमारा कितना हो जाएगा, तो आर हमारा जो है वो रेट हो जाएगा, वो दर हो जाएगा जिस पर हम पैसे को देते थे। ठीक है, और टी हमारा क्या हो जाएगा, तो वो हमारा टाइम हो जाएगा, वो समय हो जाएगा जितने समय के लिए हम पैसे देते थे। अब बचपन में हम लोगों ने ये फॉर्मूला पढ़ा, लेकिन सच बताए तो आज के समय वास्तविकता से इसका कोई मेरे भाई दूर दूर तक संबंध नहीं है, कोई मतलब नहीं है आज के समय में। आप प्रैक्टिकली बता रहे हैं, आप यहाँ पर कोई मतलब ही नहीं है कि ये क्या दिया गया और क्या नहीं दिया गया। इस फॉर्मूले को हम ना यूज़ करेंगे ना हम इसका कंसेप्ट जानेंगे। हाँ, बस इसको टर्म्स को बताने के लिए, टर्म से थोड़ा सा फैमिलियर कराने के लिए मैंने आपको ये फॉर्मूला लिखकर बताया। अब आज के समय मेरे भाई जो हम जानेंगे तो वो हम क्या जानेंगे ज़रा वो देखो। तो अगर हम जानेंगे यहाँ पर, ठीक है, तो हम क्या जानेंगे ज़रा वो देखिए यहाँ पे। तो जानने की बात अगर हम करते हैं तो हम यहाँ बोलेंगे सर तीन मेथड हैं हमारे पास बेसिकली। मेथड नंबर वन की अगर हम बात करें तो मेथड नंबर वन जो होगा वो हमारा रेशियो मेथड होगा। कौन सा मेथड होगा तो बोलोगे गुरुजी रेशियो मेथड होगा यहाँ पे। मेथड नंबर टू जो Compound Interest के सवालों को चुटकियों में बना दे वो हमारा हो जाएगा सक्सेसिव मेथड। क्या हो जाएगा यहाँ पर तो बोलेंगे सर सक्सेसिव मेथड। और मेथड नंबर जो थ्री होता है वो यहाँ पर क्या हो गया तो मेथड नंबर थ्री हो गया यहाँ पर ट्री मेथड। हालांकि इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता हमें नहीं है। मात्र दो मेथड के माध्यम से हम आपको पूरा चक्रवृद्धि ब्याज विद इन सेकंड्स में निपटवा देंगे, ये हमारी गारंटी है। इसकी नौबत भी नहीं आने देंगे। सिर्फ दो मेथड सीखो, रेशियो और सक्सेसिव, और उसके बाद में आप यहाँ पर किसी भी सवालों को जो है उड़ा के फेंक दोगे। ठीक है, सिर्फ दो मेथड आपको सीखना है। अब बात यहाँ पर आती है इन दो मेथड्स को लेकर, तो सबसे पहले हम किसके बारे में जानकारी प्राप्त करें तो सबसे पहले में हम यहाँ पर जो है दोनों के बारे में सीखते हैं थोड़ा थोड़ा करके कि रेशियो मेथड क्या होता है और सक्सेसिव मेथड क्या होता है। तो जैसे यहाँ पर कैप्शन हो गया आपका रेशियो मेथड करके कि ये रेशियो मेथड मेरे भाई यहाँ पर क्या है। ठीक है, अब रेशियो मेथड में आप ऐसे समझो, जैसे मानो मैंने आपसे सिंपल सा एक क्वेश्चन पूछा कि मेरे पास में कोई पैसा सौ रुपया है और मैं उसको सामने वाले पार्टी को दस परसेंट के हिसाब से ब्याज पर देना चाहता हूँ। मैं कितने सालों के लिए देना चाहता हूँ? दो सालों के लिए देना चाहता हूँ। तो बता दीजिए यहाँ पर कि मुझे ब्याज के तौर पर कितना रुपया मिलेगा और मेरा जो अमाउंट है वो मुझे कितना मिलेगा। मुझे ब्याज के तौर पर कितना मिलेगा और मेरा जो अमाउंट है वो कितना मिलेगा। और दोस्त एक बात कहेंगे, आप लोग वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हैं, कंजूसी कर रहे हैं, तो कृपया करके वीडियो को हर जगह पे शेयर करना शुरू कर दीजिए। ठीक है, हर जगह शुरू कर दीजिए मेरे भाई वीडियो को, जल्दी से वीडियो को हर जगह पे शेयर कर दीजिए यहाँ पे। तो अगर हम बात करेंगे तो हम कैसे बोलेंगे, तो बोलेंगे सर देखो सारा खेल यहाँ पर जो सॉल्यूशन होता है ना वो रेट का होता है। सारा खेल किसका होता है? रेट का। रेट हमारा कितना है? दस परसेंट। दस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू हमारी कितनी हो जाती है? एक बटे दस यहाँ पे। तो अगर हम बात करेंगे तो बोलेंगे सर देखिए प्रिंसिपल होता है और यहाँ पर क्या होता है? अमाउंट होता है। रेशियो में हम क्या करते हैं? प्रिंसिपल लिखते हैं और फिर उसके बाद में यहाँ पर क्या लिखते हैं? अमाउंट लिखते हैं। यानी अगर मान लीजिए कि हमने दस रुपया लगाया है तो दस में एक का ब्याज प्राप्त किया तो अमाउंट कितना हो जाएगा? ग्यारह हो जाएगा। ये कौन से साल की कहानी है? तो ये पहले साल की कहानी है। दूसरे साल की कहानी क्या होगी? दूसरे साल में वापस से हम दस रुपये लगाएंगे और एक का ब्याज मिलकर ये कितना हो जाएगा? ग्यारह हो जाएगा। यानी अगर हम बात करें तो मेरे पास आज सौ रुपये हैं तो यहाँ पर कितने हो जाएंगे? तो एक सौ इक्कीस रुपये हो जाएंगे।
कितना है मेरे भाई? मेरे पास आज अगर सौ रुपया है तो दो सालों के बाद में कितना हो जाएगा? एक सौ इक्कीस। तो ये जो सौ रुपये होते हैं इसे हम क्या कहते हैं? तो प्रिंसिपल कहते हैं। ये एक सौ इक्कीस रुपये को हम यहाँ पर क्या कहते हैं? तो अमाउंट कहते हैं। और इनके बीच का जो गैप आता है, कितने का गैप आ गया? तो इक्कीस रुपये का, उसे हम यहाँ पर सी आई बोलेंगे। यानी मैं अगर मार्केट में सौ रुपये लगा रहा हूँ तो मेरे भाई दो सालों में वो कितना बन जा रहा है? तो एक सौ इक्कीस बन जा रहा है। तो ब्याज हमारा कितने का? तो इक्कीस रुपये का। यही हमारा रेशियो मेथड है। यही हमारा क्या रेशियो मेथड है। देखो सौ के जगह पर सौ दिया गया है, तो यहाँ पर आपने पूछा था ना सर ब्याज कितने का है, तो इक्कीस रुपये, और अमाउंट कितने का है, तो एक सौ इक्कीस रुपये। रेशियो मेथड में दोस्तों इस बात को समझना, अगर दो साल की बात की जाएगी तो रेशियो को हम दो बार लिखते हैं, तीन साल की बात की जाएगी तो रेशियो को हम तीन बार लिखते हैं, चार साल की बात की जाएगी तो रेशियो को हम चार बार लिखते हैं। एक मेरा भाई लव you कह रहा है, तो लव you भाई, लव you to, ठीक है। बहुत अच्छा, आप लोग वीडियो को शेयर कर रहे हैं, धीरे धीरे लोग हमारे साथ जुड़ते चले जा रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद भाई, शेयर करते रहिए आप लोग, आ जाइए। अब जैसे मान लीजिए कि मैं आपसे सिंपल सा एक क्वेश्चन पूछता हूँ, मेरे पास जो पैसा है दोस्त यहाँ पर छत्तीस सौ रुपये है, या थोड़ा सा छत्तीस सौ से ज़्यादा ले लेते हैं, यहाँ पर इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये है दोस्त मेरे पास में, और मैंने है ना मार्केट में उसको दे रखा है सोलह सही दो बटे तीन परसेंट के रेट पे, और मैंने जो समय के लिए दिया हुआ है दोस्तों, मैंने तीन सालों के लिए दिया हुआ है। तो यहाँ पर ये बता दीजिए कि मेरा जो ब्याज बनेगा वो हमारा कितने का बनेगा, या चलिए ब्याज छोड़ देते हैं, मैं आप लोगों से एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, मेरा जो मिश्रधन आएगा, जो मेरा अमाउंट आएगा वो हमारा कितने का आएगा। अब देखो यहाँ पर <clears throat> जो आपने कहा ना कि सर आपने बोला कि ये दो मेथड हैं, रेशियो है और सक्सेसिव है, तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमें कब किस में कौन सा अप्लाई करना है? सिंपल सी बात है। तो भाई देखो परसेंटेज दो प्रकार के होते हैं, जो परसेंटेज तुम्हारे फ्रैक्शन में हो, जैसे मानो सोलह सही दो बटे तीन आ गया, या मेरे भाई ग्यारह सही एक बटे नौ आ गया, या दोस्त यहाँ पर बारह सही एक बटे दो परसेंट आ गया। मतलब जितने ये उल्टे सीधे वाले प्रतिशत होते हैं ना, उन सब में क्या अप्लाई करोगे, तो उन सब में रेशियो अप्लाई करोगे। उन सब में क्या अप्लाई करोगे मुन्ना, तो उन सब में रेशियो अप्लाई करोगे। और जितने भी दोस्त तुम्हारे ये नॉर्मल फ्रैक्शन, जैसे मानो दस परसेंट हो गया या बीस परसेंट हो गया या मेरे भाई ग्यारह परसेंट हो गया, जितने भी ये सारे वाले परसेंट हो गए, उनके लिए क्या अप्लाई करोगे, सक्सेसिव। तो आज के दिन अपने जहन में, अपने दिमाग में, अपने दिल में ये बात बसा लो, ठीक है, कि सर ने कहा था कि जितने भी हमारे फ्रैक्शन वाले होते हैं उनको हम रेशियो से हल करते हैं, और जितने भी हमारे ये परसेंटेज वाले उन्हें किससे हल करेंगे, सक्सेसिव से करेंगे। दिल में उतार के ये बात रख लेना है। जैसे उसके वादे नहीं भूले हो और उसको दिए वादे नहीं भूले हो, तो वैसे यहाँ पर ये भी नहीं भूलना है, ठीक है। बोले हो ना उसको कि आएंगे एकदम कांस्टेबल बन के बारात लेके, इंतज़ार करना। अगर तुम्हारा इंतज़ार ज़्यादा लंबा हो गया तो ऐसा ही वाले के साथ चली जाएगी, देख लेना। इसीलिए मन लगा के पढ़ाई करना और कोशिश करना कि इसी बार की बहाली में जो है तुम यहाँ पर कांस्टेबल बन जाओ और उसके इंतज़ार को तुम ख़त्म करो।
चलो आ जाओ मेरे भाई। तो अब ये बताओ ये जो रेट है तुम्हारा क्या कहता है? तो ये रेट मेरे भाई किसके मेथड के बारे में बोलता है? तो बोलो गुरुजी रेशियो के बारे में बात कर रहा है। क्या अप्लाई करेंगे? तो रेशियो अप्लाई करेंगे। तो रेशियो अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर ये जो परसेंट है ये किसके बराबर में होगा? तो एक बटे छः के बराबर में। जिनका परसेंटेज में थोड़ा हाथ तंग है ना, तो कल परसेंटेज का क्लास लेंगे, उसमें एकदम सुपर फाइन आपको बना देंगे, टेंशन की बात नहीं है। तो आइए चलिए यहाँ पर ये हमारा प्रिंसिपल हो गया, ये हमारा अमाउंट हो गया। भैया हमने पैसा निवेश कितना किया? छः रुपया। एक साल या एक रुपया का ब्याज लेके बन कितना गया? सात रुपया। अब ये बताओ कितना समय है? तीन साल है। अगर समय तीन साल है ना, तो या तो तीन बारी से लिख दो या पावर में कितना चढ़ा दो, तीन चढ़ा दो, बात हमारा एक ही है। या तो मेरे भाई तीन बार मल्टीप्लाई करो या पावर में तीन चढ़ा दो, बात हमारा एक ही है। तो जनाब यहाँ पर छः का क्यूब हमारा कितना हो जाता है? तो छः का क्यूब हमारा दो सौ सोलह हो जाता है सर। और सात का क्यूब कितना हो जाता है? तीन सौ तैंतालीस हो जाता है। हमेशा हम ये बात बोलते हैं कि सवालों में ये देखा करो दिया क्या है और फिर ये देखा करो कि पूछा क्या है। तो गौर से देखो यहाँ पर तो मूलधन का मान दिया है और मूलधन का मान कितना दिया है? तो बोलेंगे गुरुजी यहाँ पर दिया गया two one six double zero, यानी अपने आप का सौ गुना। तो अगर अपने आप का सौ गुना तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ये भी अपने आप का सौ गुना होगा, तो three four three double zero हमारा क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। तो अभी जो आपको हमने सिखाया जनाब, वो हमने क्या सिखाया दोस्त, दिल से बता रहे हैं, क्या सिखाया? रेशियो मेथड, कि आपके पास कोई भी सवाल है तो आप उसको रेशियो मेथड के माध्यम से उड़ा के फेंक सकते हैं। आप उसको सबसे बढ़िया तरीके से एक साल का रेशियो लिखिए, फिर दो का लिखिए, फिर तीन का लिखिए, जितनी बार आपका टर्म करे आप उतनी बार लिखिए और बनाते चलिए। ठीक है, रेशियो मेथड का बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं आगे चल के। अब आप लोगों का असली जो मेथड है, जो हमारे दिल के करीब में है, जिससे हम लोग बड़े बड़े सवालों को भी उड़ा सकते हैं, वो है सक्सेसिव। ठीक है, और जितने भी बच्चे हैं दोस्त यहाँ पर, वो टाइम पर आ जाया करो क्लास में, क्योंकि बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं जो मैं सेशन के स्टार्टिंग में बताता हूँ, और अगर आप लोग वही मैसेज मिस कर देते हैं ना, तो उसके बाद में जो है आपको बहुत प्रॉब्लम होने लगती है। तो वो कंसेप्ट मत मिस किया करो, ये तो फिर बाद में क्वेश्चन में ये पूछते चलोगे हो क्या रहा है भैया, हमें तो पता ही नहीं चल रहा। तो चलो सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पे सभी अभी लाइव हो, बहुत अच्छी बात है। अब देखो यहाँ पर सक्सेसिव मेथड क्या होता है। सक्सेसिव मेथड मेरे भाई दो तरह का होता है, एक हमारा सक्सेसिव इंक्रीज होता है और एक सक्सेसिव डिक्रीज होता है। सक्सेसिव इंक्रीज को जो हम अप्लाई करते हैं वो चक्रवृद्धि ब्याज में और परसेंट में करते हैं, और सक्सेसिव डिक्रीज को जो हम अप्लाई करते हैं वो किस में करते हैं, तो वो हम डिस्काउंट में यानी बट्टे में करते हैं। क्योंकि क्या होता है, सक्सेसिव इंक्रीज वाले केस में संख्या का मान निरंतर तरीके से बढ़ता चला जाता है। अगर आप बैंक का लोन नहीं भरोगे ना तो आपका लोन बढ़ता चला जाएगा और एक समय आएगा कि कर्ज में डूब जाओगे और तब सोचोगे आप करें तो क्या करें। और डिस्काउंट के केस में क्या होता है, जब आप अपनी महिला मित्र के साथ जा रहे होते हो तब तो वो डिस्काउंट की जो है यहाँ पर बात नहीं करती है दुकानदार से, क्योंकि बिल आपको पे करना है। लेकिन आपकी वही महिला मित्र अगर अपने दोस्तों के साथ में सरोजनी मार्केट में गई है तो गारंटी कह रहा हूँ दो सौ रुपये के वो चार जीन्स लेकर आ जाएगी, वो इतना काबिलियत रखती है। लेकिन आपके साथ में तो दो सौ के बर्गर को भी बोले कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं, दो सौ का और टिप दे दो तो चलेगा। ठीक है, सही बोल रहे हैं कि नहीं बोल रहे बताओ, परफेक्ट बोल रहे हैं ना। तो वो डिस्काउंट देखो वो कितना तोड़ रही है दुकानदार के आगे में। तो वहां पर क्या हो रहा है कि वो चीज़ों की कीमत कम पे कम, कम पे कम, कम पे कम कराई जा रही है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, सक्सेसिव डिक्रीज बोलेंगे। यानी कहने का मतलब क्या होगा कि सक्सेसिव दो प्रकार के होते हैं, एक जहां पर कीमत बढ़ती चली जाए, ठीक है, और दूसरा मेरे भाई जहां पर एक तरीके से जो है वस्तु घटती चली जाए। जैसे आपके दिल में उनके लिए स्नेह बढ़ रहा है तो वो सक्सेसिव इंक्रीज है, और आपका अकाउंट बैलेंस कम हो रहा है तो वो सक्सेसिव डिक्रीज है। समझ रहे हैं बात को लेकर? तो कितना प्यारा संबंध और रिलेशन है यहाँ पे, ठीक है। अब बात आता है यहाँ पर कि हम सक्सेसिव को अप्लाई कैसे करेंगे। तो देखो दो टर्म का जो एप्लीकेशन है वो अलग है, तीन टर्म का जो एप्लीकेशन है वो अलग है, चार टर्म का जो एप्लीकेशन है वो अलग है, ठीक है। कैसे कैसे हम सीखेंगे तो मैं आपको बता रहा हूँ फिलहाल दो टर्म का। कहने का मतलब कि जैसे मान लीजिए कि अगर हमारे पास पहले साल का भी ब्याज अगर दस परसेंट है और दूसरे साल का भी ब्याज अगर दस परसेंट है, तो कुल मिलाकर मुझे दो सालों में कितने परसेंट का ब्याज मिला होगा। दोस्त अगर मैं साधारण ब्याज की बात करता तो दस जमा दस हमारा बीस परसेंट का ब्याज हो जाता, लेकिन मैं साधारण की बात नहीं कर रहा हूँ मेरे भाई, मैं तो यहाँ पर जो है चक्रवृद्धि की बात कर रहा हूँ। तो चक्रवृद्धि की जब मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर क्या होगा, चीज़ों का मान बढ़ेगा। तो चक्रवृद्धि का मान का मतलब यहाँ पर हो जाता है दो सालों का जो ब्याज बोलेंगे तो पहले साल का ए, दूसरे साल का हो जाएगा बी, और फिर यहाँ पर इन दोनों का यानी ए का बी परसेंट हम कह सकते हैं, तो A into B upon hundred. ये हमारा होता है सक्सेसिव का फॉर्मूला। आप चाहो तो इसको इंक्रीज में लगा लो, आप चाहो तो डिक्रीज में लगा लो। इंक्रीज के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, तो इंक्रीज के लिए दोस्त यहाँ पर आपको प्लस करना होगा कि सर सारे प्लस में है, और डिक्रीज के लिए क्या करना होगा तो आपको माइनस करना होगा बस मेरे भाई, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए कि अगर हम इसके ऊपर में एग्जाम्पल आपको देते हैं और हम यहाँ पर आपको ये कहते हैं कि पहले साल का ब्याज आपका दस परसेंट है और दूसरे साल का भी ब्याज आपका दस परसेंट है, तो बताइए कितना होगा। तो आप यहाँ बोलेंगे सर ने सिखाया था हमें कि सक्सेसिव का जो नियम होता है वो होता है ए, फिर उसके बाद हो जाता है बी, और फिर उसके बाद हो जाता है ए इंटू बी अपॉन में हंड्रेड यहाँ पर हो जाता है दोस्तों। बोलोगे हाँ गुरुजी, तो यहाँ पर कितना हो गया बीस और जमा एक हमारा कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन परसेंट। यानी कहने का मतलब दो सालों में जो मुझे ब्याज मिलेगा वो कितने का मिलेगा, तो इक्कीस परसेंट का। दो सालों में ब्याज जो मुझे मिलेगा वो कितने का मिलेगा, इक्कीस परसेंट का, ठीक है। अब ये दो सालों वाली जो कहानी है ना, ये बच्चा कहता है सर इतना करना पड़ेगा, A plus B plus A B upon hundred. मैंने कहा when I am here don't fear, tension वाली बात कुछ भी नहीं है, हम आपके लिए इससे भी शॉर्ट में जो है यहाँ पर सॉल्यूशन निकाल देंगे। और वो क्या रहेगा वो आप यहाँ समझिए। अगर आप मेरी क्लास देख रहे हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है और गणित आपका नेक्स्ट लेवल तक हम सुधार देंगे। आ जाइए, अब मैं आपके सामने काफ़ी सारे रेट लिख रहा हूँ यहाँ पे और आपको यहाँ सक्सेसिव बताना है, लेकिन काफ़ी शॉर्ट में देखिए। जैसे मानिए पहले साल का रेट दो परसेंट है, दूसरे साल का रेट तीन परसेंट है, तो कुल मिलाकर यहाँ पर सक्सेसिव हमारा कितने का आएगा। पहले साल का रेट अगर चार परसेंट है, दूसरे साल का रेट अगर आपका पाँच परसेंट है, तो आपका सक्सेसिव कितने का आएगा। अगर मान लीजिए रेट छः परसेंट है और यहाँ पर आपका तीन परसेंट है, तो सक्सेसिव कितने का आएगा। या मुझसे कुछ कॉमन रेट भी आप ले लीजिए, जैसे आप तीन परसेंट और तीन परसेंट आप ले लिए, आप चार परसेंट और चार परसेंट आप ले लिए, आप पाँच परसेंट और पाँच परसेंट आप ले लिए, तो यहाँ पर कैसे सक्सेसिव आप निकालेंगे, आप यहाँ पर ये बताइए। अब यहाँ पर आप थक चुके होंगे A plus B plus A B upon hundred करने से, तो मैं आप लोगों को मेरे भाई सीधा यहाँ पर ट्रिक बता रहा हूँ। और वो ट्रिक यहाँ पर क्या है, बड़ा सिंपल सा ट्रिक है कि आप यहाँ पर क्या करो, तो एक बार देखो, जैसे मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर इस एग्जाम्पल को लेकर, एक बार दोनों संख्याओं को मल्टीप्लाई करो। बोलोगे क्यों करें, हमने कहा करो तो सही पहले तुम यहाँ पे, तो छः इंटू तीन हमारा कितना हो जाएगा अठारह। अब मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पर क्या लगा देना, दशमलव लगा देना। मल्टीप्लाई करने के बाद क्या लगा देना, दशमलव लगा के लॉक कर देना। और तब एक बार अब इन्हें जोड़ दो, तो सिक्स प्लस थ्री कितना हो जाएगा नाइन। ये लो मेरे भाई तुम्हारा आंसर निकल कर आ गया और ये दोनों का सक्सेसिव हो गया। यानी कभी भी किसी भी दो संख्याओं का सक्सेसिव निकालना है तो एक बार उन्हें गुना करेंगे और दशमलव लगाकर एक बार उन्हें क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो चलिए मेरे साथ जल्दी से मेरे से भी पहले कमेंट बॉक्स में यहाँ पर आप उत्तर दे दीजिए चार और पाँच का सक्सेसिव कितना है। और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना ना भूले जनाब। आप लोग भूल जाते हैं लाइक करना, बार बार बताना पड़ता है कि लाइक भी करना होता है, मंत्रमुग्ध हो जाते हैं कंसेप्ट में इतना कि लाइक करना ही भूल जाते हैं। तो लाइक करके पहुँचा दीजिए दस हज़ार जल्दी से, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर चार इंटू पाँच कितना होता है सर, तो चार इंटू पाँच बीस होता है और दशमलव, और चार प्लस पाँच हमारा कितना होता है तो नाइन होता है। सर यही हमारा सक्सेसिव है, यानी कितना हो जाएगा दोस्त nine point two zero, nine point two zero percent. ये हमारा क्या होगा, तो बिल्कुल सही उत्तर होगा यहाँ पे, ठीक है। चलो आ जाओ यहाँ पर जल्दी से मुझे बता दो, चार इंटू चार का जल्दी से कितना होगा। देखो कुछ टर्म हमारे शॉर्ट भी होंगे, कुछ टर्म हमारे लॉन्ग भी होंगे, हम वो भी समझाएंगे, हम कुछ भी स्किप करके नहीं चलेंगे, ईमानदारी से पूरी बताएंगे आपको सारी बातें। तो चार इंटू चार हमारा कितना होता है, तो बोलोगे सर सोलह, और एक बार फिर चार प्लस चार हमारा कितना होता है आठ। ये हमारा आ गया मेरे भाई दो सालों का सक्सेसिव यहाँ पर। आ जाइए, वीडियो को शेयर करते रहिए, भारत के हर कोने तक वीडियो को पहुँचाइए। जो भी बच्चा UP POLICE की तैयारी कर रहा हो ना, उसके लिए मेरे भाई रामबाण साबित होने वाली है ये वीडियो। चाहे UP POLICE की कर रहे हो, एसएससी जीडी की कर रहे हो, रेलवे में आरपीएफ की कर रहे हो, किसी भी परीक्षा की कर रहे हो ना भाई, यही चक्रवृद्धि ब्याज हर जगह पूछा जाना और ये आएगा ये आएगा। और दोस्त जितने बच्चे लाइव बैठे हो ना, अगर पिचासी सौ बैठे हो तो पिचासी सौ लाइक तो हो जाने थे, यानी इसका मतलब हम सबका दिल जीत ही नहीं पाए। अगर जीत पाएँ तो अपने बड़े भाई की वीडियो को लाइक करते रहें, हम आपको सिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, आप लाइक करने में कोई कसर मत छोड़िए। बस इतना बोल दिया करो सर लाइक शेयर हम लोग संभालेंगे, आप मत बोला करो बार बार, आप बस पढ़ाओ बाकी हम लोग देख लेंगे, तो बस हम निश्चिंत होकर पढ़ाएंगे फिर, ठीक है। आ जाओ चलो, तो पाँच इंटू पाँच हमारा कितना हो जाएगा, तो पाँच इंटू पाँच हमारा पच्चीस हो जाएगा, और पाँच जमा पाँच हमारा कितना हो जाएगा, तो दस हो जाएगा। अब कुछ टर्म क्या होते हैं इसमें छोटे पड़ जाते हैं, ठीक है।
जिन्हें मल्टीप्लाई ऐड में दिक्कत आती है, या कुछ टर्म ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं तो उनमें भी प्रॉब्लम होती है, तो उसे हम कैसे टैकल करेंगे। जैसे तीन और तीन है हमारा, अब तीन और तीन को आप मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन आएगा। तो कई सारे बच्चे यहाँ पर ऐसे लिख देते हैं नाइन आ गया और दशमलव लगा दिया और थ्री प्लस थ्री हमारा हो गया सिक्स, और मेरे भाई इसको उत्तर दे देते हैं, जबकि ये दूर दूर तक गलत उत्तर है, ये बिल्कुल सही उत्तर किसी भी एंगल से है नहीं। सिक्स पॉइंट नाइन लिखने का मतलब सिक्स पॉइंट नाइन ज़ीरो लिखना, और ये अपने आप में दूर दूर तक मेरे भाई क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखे तो लिखे क्या भाई, तो हम यहाँ पर ये बात लिखेंगे कि सर देखिए तीन है और तीन है, तो एक बार आप यहाँ पर क्या करोगे, गुना करोगे, तो तीन को तीन से गुना करोगे तो नौ आता है, और नौ के लिए हम यहाँ पर क्या लिखते हैं, ज़ीरो नाइन लिखते हैं। चार के लिए क्या लिखेंगे, ज़ीरो चार, ठीक है। तीन के लिए क्या लिखेंगे, ज़ीरो तीन, तो थ्री इंटू थ्री नाइन होगा, तो नाइन के लिए हम ज़ीरो नाइन लिखेंगे और दशमलव, और तब जोड़िए तीन जमा तीन कितना हो जाएगा, छः, तो six point zero nine percent is the correct answer. एक ब्यूटीफुल से सवाल का ब्यूटीफुल सा आंसर हमने दिया है यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> उसके बाद यहाँ पर देखिए जैसे दो और तीन है, सेम तरीके से हमारे छोटे छोटे परसेंटेज है यहाँ पे। क्या बोलोगे, तो बोलोगे सर एक बार दो और तीन को गुना करो, टू इंटू थ्री सिक्स होता है, लेकिन सिक्स को हम क्या लिखेंगे, ज़ीरो सिक्स लिखेंगे। हम इसको दो डिजिट कम से कम देंगे यहाँ पे, और तब दशमलव लगाएंगे और जोड़ेंगे। टू प्लस थ्री हमारा कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। गुरुजी ये हमारा उत्तर आएगा, five point zero six percent is the correct answer. Five point zero six percent क्या आएगा, करेक्ट आंसर आएगा। अगर आपका मन का संदेह है कि सर अगर बड़ा परसेंटेज हो गया हम तो क्या करेंगे, अरे कभी ना फंसने दिए हैं ना कभी फंसने देंगे, हर कुछ हम ही बताएंगे और कुछ हम ही सुलझाएंगे। आज जैसे मानो अगर मानो दस परसेंट आ गया और तुम्हारे मन में बारह परसेंट आ गया तो यहाँ पर क्या होगा दोस्त, या मानो अगर पंद्रह परसेंट आ गया और यहाँ पर बीस परसेंट आ गया तो क्या होगा। चलो ना कुछ बड़ी बड़ी संख्याओं की बात करते हैं, एक ग्यारह परसेंट आ गया और यहाँ पर सत्रह परसेंट आ गया या पंद्रह परसेंट आ गया तो क्या होगा। तो हमने कहा टेंशन मत लो, यहाँ पर सब कुछ हम क्लियर करेंगे। सक्सेसिव मेथड ही ऐसा इतना प्यारा मेथड है ना कि कोई डाउट मन में छोड़ता ही नहीं है और बढ़िया तरीके से यहाँ पर जो है सभी सवालों का उत्तर देता है। अभी हम आपको दो टर्म्स का सिखा रहे हैं, इसके बाद में हम आपको तीन टर्म्स के पास भी लेकर चलेंगे। तो आइए चलिए यहाँ पर देखिए ज़रा एक बार, हमने कहा था पहले इन्हें गुना करो, तो दस को बारह से गुना करने पर तो एक सौ बीस हो जाएगा। आप एक सौ बीस लिखो और दशमलव लगाओ, कोई टेंशन नहीं है, लगा दो दशमलव, बाद में देखेंगे। उसके बाद में एक बार दोनों को जोड़ो तो बारह और दस हमारा कितना हो जाएगा भाई, बाईस हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हमें सिर्फ आखिरी के दो अंक देखने होते हैं, बस इस कमरे में सिर्फ दो ही लोग रह सकते हैं और यही दोनों एडजस्ट करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, इसको कमरे से बाहर फेंक देंगे, तुम निकलो यहाँ से हमारे दिल से, ठीक है, यहाँ पर आवश्यकता नहीं है तुम्हारी। तो ये बेचारा जाके इनके साथ पनाह लेगा और ये वन इसके पास में आ जाएगा, और वन जब इसके पास में आ जाएगा तो बाईस लोग थे, एक लोग और आ गए, तो यहाँ कितना हो जाएगा तेईस दशमलव दो जीरो, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी कभी अगर मल्टीप्लाई करने पर कुछ संख्या फालतू भी आ जाती है तो टेंशन की बात नहीं है, वो किसको ट्रांसफ़र हो जाएगी, तो वो मेरे भाई पड़ोसी को ट्रांसफ़र हो जाएगी।
फिर से रिपीट करता हूँ, किसको ट्रांसफ़र हो जाएगी, तो पड़ोसी को ट्रांसफ़र हो जाएगी मेरे भाई यहाँ पे, ठीक है। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ बात करते हैं। सेम तरीके से हम देखते हैं, एक बार हम क्या करेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। पंद्रह इंटू बीस हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे गुरुजी हमारा तीन सौ हो जाएगा, यहाँ पे दशमलव लगा दो। पंद्रह जमा बीस हमारा कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। सिर्फ आखिरी के दो अंकों को रखना है, इसे ट्रांसफ़र कर देना है। तो पैंतीस में तीन अगर जोड़ देंगे तो हमारा अड़तीस पॉइंट जीरो जीरो, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल हमारा सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> आ जाइए, देखिए हम आपको इसीलिए पहले बेसिक से खुद से क्वेश्चंस करवा रहे हैं, क्योंकि जब हम आपके सामने क्वेश्चंस रखेंगे ना, आप उनकी धज्जियाँ उड़ा के रख दोगे, ये मेरा दावा है आपसे। तो पहले आपका बेसिक और जड़ें मजबूत हों, उसके बाद तो क्वेश्चन उड़ा के फेंक दोगे आप लोग, ठीक है। इसीलिए हम इतनी प्रैक्टिस करवा रहे हैं आपको, ठीक है। ग्यारह और पंद्रह का कहानी क्या होगा, तो एक बार दोनों को जोड़ो, पहले साल में ग्यारह परसेंट का ब्याज, दूसरे साल में पंद्रह परसेंट का ब्याज, तो मिलकर कितना बनेगा, एक बार दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं। ग्यारह इंटू पंद्रह हमारा कितना हो जाएगा, वन सिक्सटी फाइव हो जाएगा, दशमलव। एक बार दोनों को जोड़ दो, ग्यारह पंद्रह कितना है तो छब्बीस है। इन दोनों को मेरे भाई रहने देते हैं, इसे हम ट्रांसफ़र कर देते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा सत्ताईस दशमलव one six five is the correct answer, twenty seven point one six five, ठीक है। पाँच आ गया, पाँच एक छः, सही है, सॉरी माफ़ करना, 27.65 आ जाएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा, 27.65। अब एक डेटा मेरे भाई हम आपको दे रहे हैं और मुझे इसका फटाफट आप लोग उत्तर दे दो, ठीक है, ताकि हम समझ पाए यहाँ पर कि आप लोग जो है सीख गए हैं। अगर 10% और 30% का यहाँ पर सक्सेसिव लगाना हो तो हम यहाँ लगा के कितना बताएंगे, फटाफट मुझे बताइए जल्दी से। और मुझे लग रहा है कि 10,000 लाइव वॉचिंग आप लोग पहुंचा सकते हैं, बहुत ही करीब आप लोग आ चुके हैं। तो आपका दिल करे, हद अंदर से आवाज़ आए ना एकदम कि हाँ यार सर एकदम मेहनत कर रहे हैं, भाई अपना मेहनत कर रहा है, दस हज़ार पहुंचा ही देते हैं, खुश हो जाएगा एकदम। तो हर जगह पे शेयर कर देना, फिर दस हज़ार तक पहुंच जाएंगे, थोड़ी खुशी मिल जाएगी, ठीक है। चलो आ जाओ, बाकी आप लोग इतने हो, हम इतने में भी खुश हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आ जाओ, चलो शेयर करते हैं मेरे भाई वीडियो को हर जगह पे, और इसका उत्तर भी देते हैं। उत्तर दीजिए, कितना आएगा उत्तर। काफ़ी बच्चे उत्तर दे रहे हैं 43, 43, 43, 43, 43। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर है। आप एक बार देखो, 10 को तीन तीस के साथ गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, 300 आ जाएगा। कितना आ जाएगा मेरे भाई, यहाँ पर 300 आ जाएगा। और उसके बाद में यहाँ दशमलव रख देते हैं, एक बार दोनों को जोड़ दो तो 30 जमा 10 कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। दोस्तों हमें आखिरी के दो अंक रखने हैं और ये इधर ट्रांसफ़र कर देना है, तो ट्रांसफ़र कर देना है तो कितना हो जाएगा, 43.00% is the correct answer. ये हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा यहाँ पे, बिल्कुल सही उत्तर होगा यहाँ पर कि आप दो बार का सक्सेसिव देखिए कितने आसान तरीके से, कितने बेहतरीन तरीके से निकाल पा रहे हैं, ठीक है। अब अगर मैं आपको तीन बार का सक्सेसिव निकालना भी सिखा दूं तो बताओ, ठीक है, लेकिन अभी नहीं सिखाएंगे, पहले हम कुछ सवाल करवाएंगे तब उसके बाद सिखाएंगे। तो चलिए, स्वागत है आपका प्रश्न संख्या एक में आपके सामने। और बोर्ड में कोई कलर वलर का दिक्कत होगा नहीं आपको, एकदम परफेक्ट कलर आपको मिल रहा होगा। श्री गणेश करते हैं पहले सवाल के साथ में, और हमेशा की तरह एक बात पूछूंगा, हाउस the जोश, कैसा है आप लोगों का जोश बताइए। वीडियो को लाइक करके बताओ भाई और कमेंट करके, हाउस the जोश कैसा है? एक नंबर, बढ़िया भाई, हाउस the जोश, <clears throat> मज़ा आ रहा है? चलो, hi sir, hi sir, hi sir, बहुत शानदार। तो चलिए आइए यहाँ पर इस सवाल का उत्तर दे दीजिए। कहा गया कि यदि राशि को 10% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश किया गया तो 300 रुपये पर दो वर्षों में कितना ब्याज अर्जित करेंगे। देखो दोस्त, कुछ हम आपको टेबल भी थोड़ा सा साइड बाई साइड बोलेंगे याद कर लेने को, वो बहुत आवश्यक होता है। क्या होता है अक्सर पेपर में कि हम लोग जो है बाकी पूरी भीड़ जिस तरीके से तैयारी कर रही है हम भी उसी भेड़ चाल में चल चलते हैं, और जितना बाकी लोगों को पता होता है तो हमें भी उतना ही पता होता है। अब उस केस में क्या होता है हमारे पास में कि हमारा सिलेक्शन में हमारा नंबर भी उतना ही आता है जितने बाकी लोगों के आते हैं। तो हम क्या ऐसा करें यहाँ पर कि बाकी लोगों की तुलना में कम समय के अंदर में ज़्यादा नंबर आए, तो दो तीन एक्स्ट्रा एज जो है वो हम लेकर चल सकते हैं। अब चूंकि आप Compound Interest पढ़ रहे हैं और आपको पता है कि पाँच परसेंट और दस परसेंट का रेट बहुत फेमस रेट है, ठीक है, इसके ऊपर में क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं, तो इसके ऊपर में जब क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं तो क्यों ना इनको हम याद कर लें। अब हमने अपनी तैयारी के दौरान याद किया और यही फ़ायदा रहा कि जब जब हमारे पेपर में क्वेश्चन आए तो सीआई के सवाल हमारे बीस तीस सेकंड में हो जाते थे। तो दो रेट ऐसे हैं जो आपको याद करके चलना है, और ये दो टेबल हम बोलेंगे कि जीवन में कुछ भी हो जाए मेरे भाई, लेकिन ये दो टेबल को तुम मत भूलना, याद करके रखना। एक पाँच परसेंट का और एक दस परसेंट का, सीधा अप्लाई करना सीख जाओगे भाई यहाँ पर, ठीक है। तो पहले यहाँ पर अगर हम बात करते हैं दो साल को लेकर, फिर उसके बाद में यहाँ पर तीन साल को लेकर, और फिर उसके बाद में यहाँ पर चार साल को लेकर। और अभी हम कमेंट बॉक्स में आप लोगों से याद भी करवा देंगे, ठीक है। सारे मिल के नारे लगाएंगे यहाँ पे, जय श्री राम नहीं नारा लगाना है, इनके रेट के नारे लगाने हैं, ठीक है। पता चले सारे मिल के नारे लगाओ जय श्री राम, ठीक है। <laughs> तो वो अभी नहीं करना है, वो भी करेंगे, जय श्री राम भी करेंगे बाईस तारीख को, लेकिन अभी नहीं, फिलहाल इस रेट पे थोड़ा फोकस करूं। तो अगर मैं बात करूं तो पाँच साल या पाँच परसेंट के हिसाब से दो सालों में जो ब्याज मिलता है वो टेन पॉइंट टू फाइव, आप इतना याद करके चलो यहाँ पे। पाँच परसेंट के हिसाब से तीन साल का ब्याज पंद्रह पॉइंट सात छः दो पाँच, ठीक है, परसेंट है, परसेंट नहीं लिख रहा हूँ, समझ जाना है यहाँ पे, ठीक है। पंद्रह पॉइंट सात छः कितना होता है, तो पंद्रह पॉइंट सात छः दो पाँच होता है मेरे भाई। उसके बाद में पाँच परसेंट के हिसाब से चार सालों में होता है इक्कीस पॉइंट पाँच पाँच, हालांकि जो होता है इक्कीस पॉइंट पाँच पाँच जीरो सात छः दो पाँच ऐसे करके होता है। दस परसेंट के हिसाब से दो सालों का जो ब्याज आता है वो कितना आता है, इक्कीस आता है। दस परसेंट के हिसाब से तीन सालों में जो ब्याज आता है वो तैंतीस पॉइंट एक आता है, और दस परसेंट के हिसाब से चार सालों में जो ब्याज आता है forty six point four one आता है, ठीक है। अब जल्दी से मेरे साथ में एक बार कमेंट बॉक्स में सभी लोग रिपीट करना शुरू कर देंगे। मैं बोलूँगा और बस आपको टाइप करना है, क्योंकि जो चीज़ आप लिख देते हैं दोस्त वो आप जीवन में कभी नहीं भूलते हैं। तो दस परसेंट के हिसाब से दो सालों का ब्याज कितना होगा फटाफट बताओ।
दस परसेंट के हिसाब से दो सालों का ब्याज कितना होगा? बहुत शानदार, कितना? इक्कीस परसेंट, ठीक है। फिर से रिपीट करता हूँ, दस परसेंट के हिसाब से दो सालों का ब्याज इक्कीस परसेंट, ठीक है। जल्दी से बताइए दस परसेंट के हिसाब से तीन सालों का ब्याज हमारा कितना होगा? फटाफट मेरे भाई कमेंट बॉक्स में लिखना शुरू करिए, ठीक है। बोलेंगे सर दस परसेंट के हिसाब से तीन सालों का ब्याज तैंतीस दशमलव एक परसेंट। बहुत शानदार, सब लिख रहे हैं, बहुत अच्छी। लिखिए, अगर आप नहीं लिख रहे हैं तो आप लिखिए मेरे भाई, क्योंकि बार बार एक ही बात बोलता हूँ, जो चीज़ आप लिख देते हैं वो आप कभी नहीं भूलते। और बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, दस हज़ार से ऊपर बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं, धन्यवाद मालिक, ठीक है। आ जाइए, चलिए। तो दस परसेंट के हिसाब से तीन साल कितना होगा? तैंतीस पॉइंट एक परसेंट, ठीक है। अब उसके बाद में दस परसेंट के हिसाब से चार सालों में कितना होगा? तो बोलेंगे सर forty six point four one percent, ठीक है। दस परसेंट के हिसाब से दो साल इक्कीस, दस परसेंट के हिसाब से तीन साल तैंतीस पॉइंट वन, दस परसेंट के हिसाब से चार साल forty six point four one. याद हो जाएगा, पक्का फिक्स है, ठीक है। उसकी कसम है, नहीं देंगे उसकी कसम, छोड़ो, याद कर लेना, बस इतना कह रहे हैं, ठीक है। आ जाओ, पाँच परसेंट के हिसाब से दो साल हमारा कितना होगा? तो बोलोगे सर टेन पॉइंट टू फाइव। लिखो जल्दी कमेंट बॉक्स में, नहीं तो कसम भी दे सकते हैं हम यहाँ पे, जान लो, ठीक है, कि झगड़ा हो जाएगा। तो पाँच परसेंट के हिसाब से दो साल कितना होगा? टेन पॉइंट टू फाइव परसेंट यहाँ पे, ठीक है। पाँच परसेंट के हिसाब से तीन साल कितना होगा? Fifteen point seven six two five percent, fifteen point seven six two five percent, ठीक है। और पाँच परसेंट के हिसाब से चार साल आ, मेरे भाई कितना होगा? तो twenty one point five five, twenty one point five five याद कर लेना है, ठीक है। चलिए आ जाइए, तो यहाँ पर ये क्लियर हो गया ना। अब मैं आपसे बड़ा प्यारा सा और सिंपल सा एक सवाल यहाँ पूछ रहा हूँ, ज़रा मुझे इसका उत्तर दे दीजिएगा कि what would be the interest accrued in two year on rupees three hundred if sum is invested at ten percent compounded annually. यानी आसान भाषा में मेरे पास में मैं ये कहना चाहता हूँ कि तीन सौ रुपये हैं, ठीक है, और मेरे पास जो रेट है मेरे भाई वो हमारा कितना है, तो दस परसेंट है। जो समय है मेरे पास में वो कितना है, तो दो साल है, ठीक है। तो बोला गया यहाँ पर कि यदि दस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश किया जाता है और कितना, तीन सौ रुपये, तो दो वर्षों में कितना ब्याज देगा। मैंने कहा बच्चों को कि देखो अभी सिखाया था पूरी भीड़ की तरह तुम मत होना, ठीक है। पूरी भीड़ जैसा काम करती है, जैसी तैयारी करती है, जिस भेड़ चाल में चलती है, आपको उस भेड़ चाल में बनने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग मेरे शेर हैं। और यहाँ पर आप लोग ये कह सकते हैं सर अभी आपने सिखाया दस परसेंट दो साल, तो सर हम लोग बार बार कैलकुलेट नहीं करेंगे सर, अभी तो आपने बताया ना कि दस परसेंट के हिसाब से दो साल इक्कीस होता है, तो हम ये सीधा मान कर चलेंगे कि इक्कीस होता है हमारा सीधा सा। तो टेन परसेंट इंटू टू कितना हो जाएगा मेरे भाई, ट्वेंटी वन परसेंट, सीधी सी बात है यहाँ पे, ठीक है। अब ये प्रिंसिपल है मेरे भाई, तो मूलधन हमेशा अपने आप में दोस्तों कितना होता है, तो मूलधन हमेशा अपने आप में सौ परसेंट होता है। कितना होता है दोस्त यहाँ पर, सौ परसेंट होता है। तो मूलधन की अगर हम बात करें ना, तो मूलधन अपने आप में कितना होगा, सौ परसेंट। और हमें मान निकालना किसका है, तो सौ परसेंट का पैसा ठीक है, अगर मुझे ब्याज का मान निकालना है तो मैं बोलूँगा सर इक्कीस परसेंट का मान निकालना है, और अगर मुझे अमाउंट निकालना हो तो मैं क्या बोलूँगा, प्रिंसिपल है सौ और यहाँ पर ब्याज है हमारा इक्कीस, तो अमाउंट हो जाएगा कितना, एक सौ इक्कीस। बट मुझे अमाउंट निकालना नहीं है तो मुझे टेंशन नहीं है। ये मेरे भाई बड़े साफ तौर पर हमारा उत्तर हो जाएगा। दो ज़ीरो से दो ज़ीरो खत्म, इक्कीस का तीन गुना कितना, तिरसठ। तो पहले क्वेश्चन तक आते आते हमें वक्त लगा क्योंकि हमने काफ़ी सारी चीज़ों को जनाब सीखा, समझा, हमने रटा नहीं यहाँ पर, ठीक है। अब उसके बाद में देखो कैसा भौकाल आप लोग उड़ाते हो एकदम, ठीक है ना। तो जो दिया गया था वो मूलधन था यानी सौ परसेंट, और निकालना क्या था, ब्याज। तो जो दिया गया होता है उससे भाग करते हैं, जो पता करना होता है उससे गुना करते हैं। तो चलिए हमारे चैंपियंस यहाँ पर फटाफट जो है आप लोग इस क्वेश्चन नंबर टू का आंसर दीजिए कि यहाँ पर क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, अब मिलेगी वर्दी। Option number B, B for सरकारी बाबू, यहाँ पे प्राइवेट बाबू बिल्कुल भी नहीं। सी कहो ना प्यार है, और डी देवसेना। जल्दी से बताओ क्या होगा उत्तर, ठीक है। यूपी कांस्टेबल का दो हज़ार अठारह का पूछा गया एक प्यारा सा प्रश्न यहाँ पे, ठीक। यदि ब्याज प्रतिवर्ष दस परसेंट की दर से संयोजित है तो चौदह सौ रुपये पर दो वर्षों में अर्जित चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। हमने कहा बच्चे हमारे उड़ा देंगे यार। अब भाई एक बात बताओ, इतना तो क्वेश्चन को समझ में आ गया ना पढ़ के। पैसा कितना तुमने निवेश किया, चौदह सौ रुपये। कितने सालों के लिए किया, दो सालों के लिए। किस रेट पर किया, दस परसेंट पर। ब्याज हमसे पूछा है। तो एक तरफ तुम अपने दिल को तसल्ली देने के लिए डेटा लिख लो, हालांकि आवश्यकता है नहीं। अब तसल्ली देने के लिए लिख लो कि पैसा कितना है, चौदह सौ, सेटिस्फैक्शन मिलता है। रेट हमारा कितना है, टेन परसेंट, समय हमारा कितना है, दो साल, और निकालना क्या है, ब्याज। बट मैं फिर बोलूँगा इसकी आवश्यकता है नहीं है यार। आप चैंपियंस हो यार, दस परसेंट का दो साल सीधा बताते हो कि कितना होता है, इक्कीस परसेंट। आप तो ये सब जानते भी नहीं हो क्यों लिखा जाता है, आप लोग तो सीधा पता कैसे उड़ाओगे। आप बोलोगे गुरुजी देखिए दिया क्या है, तो बोलेंगे सर प्रिंसिपल। तो यहाँ पर सीधा आप लोग यहाँ कोने में सॉल्यूशन मारोगे शॉर्ट में, बोलोगे चौदह सौ क्या होता है, मूलधन। मूलधन का मतलब कितना, सौ परसेंट, और निकालना क्या है तो ब्याज। पढ़कर बता देंगे यार, दस परसेंट और दो साल इक्कीस होता है। एग्जामिनर को इसे उड़ा के फेंक दो एकदम, क्वेश्चन जब भी पूछे तो सीधा कितने का बताना है, इक्कीस का। अब उसमें भी देखो मजे की बात, दो जीरो से तुम्हारा दो जीरो खत्म हो गया, ठीक है। चार को एक से गुना करने पे क्या एक अंक चार आता है, ऑप्शन नंबर बी, बात खत्म। क्यों सॉल्व करना भाई। और क्या हमने घर के क्वेश्चन कराए हैं आपको, आपके जो कांस्टेबल का पेपर पूछा गया हमने वही तो करवाया आपको यहाँ पे। तो कितने सेकंड में हुआ, मात्र दो से तीन सेकंड के अंदर में, कि जो दिया है वो सौ परसेंट है और पता क्या करना है, इक्कीस, ठीक है। तो चार को एक से गुना करने पे क्या के स्थान पे चार आ गया, एक ही ऑप्शन में चार है, बाकी तो है भी नहीं यहाँ पे। और इसे उड़ाना एकदम पेपर में जाके चक्रवृद्धि ब्याज को। बूझे कि नहीं बूझे बताओ जल्दी से, मजा आ रहा है? आ जाओ चलो। जीडी वाले काहे नाराज रहेंगे भैया कि जीडी का क्वेश्चन नहीं करवा रहे हैं, जीडी भी तो साथ के साथ है यहाँ पे, तो लेके तो चलना पड़ेगा। तो चलिए जीडी 2023 का एक क्वेश्चन हम आपके लिए करवा देते हैं उसी कंसेप्ट पे। बोला गया कि यदि ब्याज की दर पहले वर्ष के लिए पाँच परसेंट है और दूसरे के लिए आठ है, तो दो वर्षों में इतने रुपए पर ब्याज हमारा ज्ञात करें।
हमने कहा ये भी कोई सवाल है। पहले साल का ब्याज हमारा कितना है पाँच और दूसरे का हमारा कितना है आठ। ये तो हमारे बच्चे ऐसे उड़ा के फेंक देंगे, बोलेंगे सर आपने अभी सिखाया कि यहाँ पर पहले क्या करते हैं बताइए, गुना करते हैं। क्या करते हैं भैया बताइए ना, क्या करते हैं, गुना करते हैं। तो पाँच को आठ से गुना करेंगे तो कितना आएगा, चालीस आएगा। तो यहाँ पर कितना लिख देंगे, चालीस लिख देंगे। और पाँच में आठ को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, देखो दशमलव कौन लगाएगा, फूफा, हम ही लोग लगाएंगे ना। पाँच और आठ को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह। यहाँ पर थर्टीन पॉइंट फोर परसेंट, यानी जो ब्याज मिला वो कितना मिला, तेरह दशमलव चार परसेंट का ब्याज मिला। यानी इतने ही परसेंट का मान निकालना है। तो अब ज़रा गौर से देखेंगे तो जो हमारा बाईस हज़ार पाँच सौ दिया है, तो ये बाईस हज़ार पाँच सौ हमारा क्या है, तो बोलोगे गुरुजी मूलधन है। मूलधन का मतलब कितने का मान है, तो सौ का मान है। और पता क्या करना है, तो ब्याज, यानी कितना, तेरह दशमलव चार का मान। अब कुछ लोग इसमें पता नहीं इतना बढ़िया तरीके से जो है वो कैलकुलेशन करेंगे और अपने दिल को खुश करेंगे। मेरा दिल ही नहीं करता कैलकुलेशन करने का, तो हम यहाँ पर क्या बताएं, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कहा गया है, find the compound interest compounded annually on two two five in two year if rate of interest is इतना फॉर फर्स्ट ईयर एंड इतना फॉर सेकेंड ईयर। अब अगर मैं आपकी जगह होता और मैं इस सवाल को बनाता ना, लिटरली बता रहा हूँ, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, अभी मैंने आपको बता दिया कि इसको सॉल्व कैसे करना है। लो इसको तुम इससे काटो, तुम मल्टीप्लाई करो, दिल को तसल्ली दो। लेकिन अगर मैं आपके जगह पेपर में होता तो मैं शायद पूरे क्वेश्चंस को पढ़ता भी नहीं, ठीक है, और मैं बिना क्वेश्चन को पूरा पढ़े सिर्फ एक वैल्यू को देखकर मैं पूरा आंसर कर देता। यहाँ पर बाईस हज़ार पाँच सौ है, पाँच दो सात और दो नौ है, यानी नौ का मल्टीपल, एक ही ऑप्शन मुझे नौ का मल्टीपल देखा, खत्म, बाकी खत्म खत्म। यहाँ पे मतलब ही नहीं बनता भाई, तुम रेट निकालो, यहाँ पे क्या फ़र्क पड़ता है, यहाँ तुम्हारा ब्याज कितना था, पाँच था कि आठ था, कोई फ़र्क पड़ता है, नहीं पड़ता भाई। यहाँ पर ये सात दे दे, नौ दे दे, आठ दे दे, अठारह दे दे, क्या फ़र्क पड़ता है। अब बोलोगे क्यों फ़र्क नहीं पड़ता गुरुजी, ऐसे कैसे नहीं फ़र्क पड़ता, क्यों बताते हैं। आप गौर से देखो, जब ये आप प्रिंसिपल लिखते हो तो आप क्या इसको रेट से डिवाइड करते हो, नहीं करते हो। आप किससे डिवाइड करते हो, सौ से करते हो। तो सौ से डिवाइड करते हो तो ये कभी भी इसमें कोई चेंज आएगा, नहीं आएगा। अब इसके बाद तुम किस संख्या से मल्टीप्लाई कर रहे हो या किससे नहीं कर रहे हो, क्या फ़र्क पड़ रहा है भाई, बताना ज़रा। ये जो तेरह दशमलव चार आया, कल के दिन चौदह दशमलव छः होता, अठारह दशमलव सात होता, क्या फ़र्क पड़ता। नौ को किसी भी संख्या से गुना करने पर नौ ही तो आता है, और नौ ऐसी संख्या है जिसको भी गुना करती है उसका डिजिटल सम कितना बना देती है, नौ बना देती है। यहाँ पर देखो पाँच तीन आठ और एक नौ, इसका डिजिटल सम कितना आ गया, तीन। पाँच तीन आठ और एक नौ, इसका डिजिटल सम कितना है, नौ, ठीक है। यहाँ पर पाँच पाँच दस दो बारह और एक तेरह को जोड़ने पर चार आ रहा है, पाँच तीन आठ और एक नौ, डिजिटल सम कितना एक। तो वही बात हमने कहा कि भैया यहाँ पर नौ एक ऐसी संख्या है जो किसी को भी गुना करे तो क्या बना देगी, नौ बना देगी। ये नौ था, नौ को किसी से भी गुना करो क्या बनाएगी, नौ बनाएगी। इसीलिए इस आधार पर हमने क्या टिक किया था, ऑप्शन नंबर ए।
ध्यान रखना है, पेपर में चौकन्ना रहना है। कई बार आपके साथ ऐसा हो सकता है, आप जिस तरीके से सवाल समझ रहे हैं मेरे भाई उस तरीके से ना दिया गया हो पेपर में। और फिर से मैंने कहा, क्या मैं अपने घर के क्वेश्चन करा रहा हूँ? बिल्कुल भी नहीं। जीडी 2023 में जो क्वेश्चन पूछा गया वो करवा रहे हैं। अब पेपर बच्चा दे के आता है, बोलता बाप रे इतना टफ क्वेश्चन पूछा था हमसे तो हुआ नहीं। अरे काहे नहीं हुआ यार, तुम दिमाग नहीं लगाए वहाँ पे, एक सेकंड के सवाल में तुम ज़्यादा बुद्धि लगा के चले आए, यही तो प्रॉब्लम है। ठीक है, कहते हैं ना इश्क में और गणित में ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते हैं, आदमी वहाँ फेल हो जाता है। कम दिमाग लगाया करो, ये दिल के मामले होते हैं। आ जाओ यहाँ पे। <clears throat> तो सवाल देखो फिर से, एमपी पुलिस कांस्टेबल, जैसा कि हमने आपको कहा कि आपके यूपी कांस्टेबल के लिए हमने सभी स्टेट के कांस्टेबल खंगाल डाले, बिहार का कांस्टेबल हो, एमपी का कांस्टेबल हो, बंगाल का कांस्टेबल हो, भैया सारा क्वेश्चन तुम्हारे सामने है। का है कॉन्फिडेंस बढ़ेगा अपना कि हाँ भैया हम जो है पुलिस की तैयारी कर रहे हैं और हम हर एग्जाम के कांस्टेबल को लपेट सकते हैं बढ़िया तरीके से। तो पढ़िए यहाँ पे एक हमेशा जो हैक होता है, जो ट्रिक होता है वो ध्यान रखना, जितनी नज़र सवाल पे उतना ही नज़र ऑप्शन पे भी। सर गणित है, मैथ्स है यहाँ पे, और ऑप्शन जो है बहुत कुछ बताता है। आप सब्जेक्टिव पेपर नहीं दे रहे हैं जाके, आपको रिटर्न में आंसर नहीं देना, ऑब्जेक्टिव आप दे रहे हैं वहाँ पे, तो जय माता दी करने से बेहतर है थोड़ा डिविजिबिलिटी का नियम लगा लें, थोड़ा डिजिटल सम का नियम लगा लें, थोड़ा यूनिट डिजिट का नियम लगा लें। आपने बैक टू बैक देखा हमने यहाँ पर कि जो है दो सवालों को कैसे किया, एक को हमने यूनिट डिजिट के आधार पर लपेट दिया और एक को हमने डिविजिबिलिटी के आधार पर लपेट दिया। यही तो तरीके होते हैं हमारे पेपर में। ठीक है, आज ये चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चार नंबर सवाल। चलिए आइए प्रिया मैडम पर पहुंचते हैं, क्या कह रही हैं प्रिया मैडम देखा जाए तो। प्रिया ने 12% प्रतिवर्ष की दर से एक निश्चित राशि उधार ली। कितना उधार लिया किसको पता, ठीक है। यदि उसने दस हज़ार एक सौ छिहत्तर रुपये वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के रूप में दो वर्षों के अंत में भुगतान किया हो तो उसने कितनी राशि उधार ली थी। मतलब अब एग्जामिनर गेम कर रहा है हमारे साथ में। अब उसने क्या दे दिया, ब्याज, और ब्याज देकर भैया क्या पूछ लिया तुमसे ये बताओ। तो ब्याज देकर तुमसे मूलधन पूछ रहा है यार, ब्याज देकर मूलधन पूछ रहा है, आप कैलकुलेट करेंगे क्या फर्क पड़ता है। आप मुझे बताइए प्रिया मैडम के लिए यहाँ पर देखिए जो डेटा है पहले लिख लीजिए, फिर वही बात क्यों इंटरनल सेटिस्फेक्शन, ताकि दिल को तसल्ली मिले, हाँ सही जा रहे हैं। कुछ सवालों तक आपकी दिल की तसल्ली हम आपको दिलाएंगे, उसके बाद आपको रॉकेट बनाएंगे, ठीक है। तो अभी आपकी दिल की तसल्ली हम दिलवा रहे हैं आपको, ताकि आपको परेशानी ना आए और आप एकदम फैमिलियर हैं, हाँ भैया बुझा रहा है, ठीक है। <laughs> तो ये हमारा सीआई हो गया। रेट हमारा कितना है तो बारह परसेंट है, और हमारा टाइम कितना है हमारा तो दो साल है, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पर क्या कहा गया, तो उसके बाद में क्वेश्चन में हमसे यहाँ पर कहा गया है कि वो जो राशि है जो उसने उधार ली है वो राशि के बारे में बताओ। हमने कहा ठीक है बारह परसेंट और दो साल, बच्चे खतरनाक है बता देंगे, ठीक है। उनको ये अच्छे से पता है कि बारह परसेंट और बारह परसेंट का सक्सेसिव क्या होता है। गुरुजी पहले क्या करिए मल्टीप्लाई, और बारह इंटू बारह कितना हो जाता है तो एक सौ चौवालीस हो जाता है। फिर दशमलव लगा दीजिए और फिर दोनों को जोड़ दीजिए तो बारह जमा बारह कितना हो जाता है, चौबीस। मात्र आखिरी के दो अंकों को रखिए, ये ट्रांसफर कर दीजिए, तो यानी कितना हो जाएगा 25.44। यहाँ पर कितना हो जाएगा 25.44। तो बुझे कि नहीं बुझे बताइए, कितना होगा 25.44। तो हम यहाँ पर बोलेंगे सर दो सालों का ब्याज कितना है, 25.44 है यहाँ पे, ठीक है। यानी ये हमारा क्या है, तो ये हमारा ब्याज है। तो ये जो दिया गया है वो किसका मान है, तो बोलोगे सर ब्याज का। और जो पूछा गया है वो किसका मान है बताओ, तो बोलोगे सर जो पूछा गया है वो हमसे जो उस राशि उसने उधार ली थी ना वो पूछा गया है, ठीक है। इसको मिटा दें, चलो रहने देते हैं, हटाओ, परेशान हो जाओगे फिर अभी मिटा देंगे तो। तो यहाँ पर जो दिया गया है 10176, ये हमारा ब्याज है। ब्याज का मतलब कितने का मान है, 25.44 का मान है। और हमसे पूछा क्या गया है भाई, तो हमसे यहाँ पर जो है वो पैसा पूछा गया है, यानी 100 का मान पूछा गया है। इसको हटाएंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, तो ये हमारा 100 हो जाएगा, ठीक है भाई। अब गौर से देखो यहाँ पर ये इसका कितना गुना है, चार गुना, 25 का चार गुना 100, 44 का चार गुना एक सौ छिहत्तर, बस काम खत्म। Four double zero double zero दहेज में आ गया, option number D for Devsena answer हो गया। अब बताओ मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? क्या कभी जीवन में आपने ऐसा Compound Interest पढ़ा था? बोलिए <clears throat> क्या कभी पढ़ा था? बताओ, मजा आ रहा है? हमारे पढ़ाने का दोस्त तरीका ही अलग होता है, <clears throat> ये आप लोग जान जाएंगे अभी पूरे इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन के पूरे सीरीज में यहाँ पे कि गणित पढ़ा कैसे जाता है और पढ़ाया कैसे जाता है। आ जाओ, चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मुझे फटाफट आप लोगों से आंसर चाहिए, खुश रहो मस्त रहो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से उत्तर दे दीजिए। प्रश्न संख्या पांच यहाँ पर क्या कहा गया पढ़िए, ठीक है। <clears throat> बहुत ही प्यारा सवाल यहाँ पर, ठीक है। अगला सवाल यहाँ कहा गया है कि किसी धनराशि पर दो वर्षों के लिए दस परसेंट प्रतिवर्ष की ब्याज इक्कीस सौ है, उसी धनराशि पर उसी ब्याज दर पर दोगुने समय के लिए साधारण ब्याज कितना होगा। एमपी पुलिस कांस्टेबल का हमारा यह सवाल है। क्या कहा गया है जरा पढ़िए बढ़िया तरीके से। The compound interest on a sum of money for two year at ten percent per annum is twenty one hundred. यानी जो दिया गया है वो क्या दिया गया है, रेट हमारा है कितने का, दस परसेंट का, समय हमारा है कितने का, दो सालों का, और इसमें जो मेरे भाई दिया गया है वो क्या दिया गया है, तो Compound Interest दिया गया है, और कितने का दिया गया है, तो इक्कीस सौ रुपए का दिया गया है। अब क्वेश्चन में कहा गया what will be the simple interest on same sum for double the time at same rate. अगर हमारा रेट यहीं रहे, टाइम को हम क्या कर दे, डबल कर दे मेरे भाई, तो हमें बताओ यहाँ पर साधारण ब्याज कितना होगा। मैं अक्सर ये बात आप लोगों से कहता हूँ कि आप ये देखा करो कितने परसेंट का मान आपको दिया है और कितने परसेंट का मान जो है वो आपसे पूछा है। हमेशा हम परसेंटेज में खेलेंगे ना तो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, बच्चे कह रहे हैं नहीं सर ऐसा कभी नहीं पढ़ा हमने इस तरीके से। चलिए बढ़िया बात है, ऐसे नहीं पढ़ा तो पढ़ लीजिए आप यहाँ पर जैसे हम पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो जिस तरीके से देखिए आप यहाँ पर जो सीआई आप देख रहे हैं ये इक्कीस सौ रुपये है, ये हमारा किसका मान है, तो यानी ब्याज का मान है। कौन सा ब्याज है, तो चक्रवृद्धि ब्याज है, ठीक है। तो दस परसेंट के हिसाब से दो सालों में कितने का चक्रवृद्धि बनता है, मैं यहाँ पर अब सवाल को थोड़ा छोटू करता हूँ, यहाँ पे छोटू खत्म हो गया साइड में। मेरा सिंपल आप लोगों से मात्र इतना सवाल है यार, दस परसेंट के हिसाब से जो ब्याज बनता है वो कितना बनता है, इक्कीस परसेंट बनता है, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं सेम रेट, सेम रेट का मतलब कितना, दस परसेंट। दस परसेंट के हिसाब से चार सालों में साधारण ब्याज कितना बनता है, साधारण कितना बनता है भाई, तो साधारण का मतलब रेट इंटू टाइम होता है, टेन इंटू फोर होता है, यानी कितना होता है फोर्टी। तो कहीं ना कहीं हम ये बात नहीं कह सकते हैं कि सर इक्कीस परसेंट का मान इक्कीस सौ है तो चालीस परसेंट का मान कितना होगा। देखो इसका यहाँ पर सौ गुना दिया है तो इसका भी यहाँ सौ गुना दे दो, यानी उत्तर कितना हो जाएगा, option number B for Baahubali. बात खत्म। यहाँ पे आसान भाषा में कहा जा सकता है जो चीज उसको कॉम्प्लिकेट क्यों करना, इतना कॉम्प्लिकेट क्यों करना। मैं फिर से रिपीट करता हूँ यहाँ पर, फिर से मेरी बातों को समझो आप लोग, ठीक है। यार चक्रवृद्धि ब्याज है तो दस परसेंट के हिसाब से दो सालों का जो ब्याज होता है वो कितना होता है, इक्कीस परसेंट होता है चक्रवृद्धि में। और दस परसेंट के हिसाब से चार सालों का साधारण हमारा कितना होता है, तो चालीस होता है। मेरे भाई यहाँ पर इक्कीस का सौ गुना दिया गया है उसका मान, तो यहाँ चालीस का सौ गुना उसका मान होगा, तो यहाँ पर चालीस का सौ गुना का मतलब डबल जीरो। कौन सा ऑप्शन होगा, बी फॉर बाहुबली। बुझेगी नहीं मिश्रा जी, कहाँ एकदम आसान सा सवाल है यहाँ पे बताइए। तो बी फॉर क्या होता है, भौजी नहीं होता है, बाहुबली होता है, ठीक है। बी फॉर बाबू कह रहे हैं, बाबू कहाँ से हो गया, ठीक है। चलिए हाँ, बी फॉर बाबू नहीं होता है, प्राइवेट बाबू होता है, तुम अब सॉरी सरकारी बाबू होता है, ठीक है। <clears throat> तुम लोग हमको भी बिगाड़ देगा एकदम, बोलेगा क्या मास्टर आदमी बताओ कैसा कैसा बात बोलते रहता ऑनलाइन आके। चलो आ जाओ यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छः देखो क्या बोला गया। <laughs> देखो खुश रहा करो, किसी भी तरीके से चेहरे पर मुस्कान बरकरार रहनी चाहिए, ठीक है। पढ़ाई यार कभी प्रेशर में नहीं होता, मुझे नहीं लगता कि कभी किसी, मतलब हमने तो यार जीवन में कभी प्रेशर में पढ़ाई नहीं किया, ऑनेस्टली बता रहे हैं। बात करते करते हमने भी पढ़ाई की है, दोस्तों से बात की है हमने, ठीक है। लाइब्रेरी में हम बात किया करते थे दोस्तों से, कैसे सवाल बनेगा, कोई और बात नहीं करते थे हम, ठीक है। तो पढ़ाई कभी प्रेशर में नहीं होता है दोस्त, यहाँ पे खुश रहो, मस्त रहो। ये जितना रिलैक्स रहता है ना, ये उतना सीखने की कोशिश करता है। और इसको पहले से तो प्रेशर में दबा के रखोगे ना, इसको एकदम लोडेड रखोगे पहले से, फैमिली प्रेशर, ये प्रेशर, वो प्रेशर, तो कुछ नया कोई कितना भी सिखाने की कोशिश करेगा तो वो मेरे भाई नहीं सिखा पाएगा। यानी एक लकड़े को, लकड़ी अगर काटना है ना, तो जितना उसको ताकत लकड़ी काटने में लगाना है, उतना ही उसको जो है बुद्धि लगाना, उसको धार लगाने में, ठीक है। सिर्फ लकड़ी काटना कला नहीं है, सिर्फ लकड़ी काटना गुण नहीं है मेरे भाई, यहाँ पर कुल्हाड़ी में समय समय पे धार भी लगनी ज़रूरी है, ठीक है। तो अपने ब्रेन को बहुत हल्का रखो यहाँ पे, ज़्यादा भारी रखने की, लोडेड रखने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है, परेशान हो जाओगे, सीख नहीं पाओगे, खुश नहीं रह पाओगे, तो ज़्यादा प्रेशर में पेपर ख़राब करके आओगे। खुश रहो, मस्त रहा करो और तब पढ़ा करो, ठीक है। आ जाओ, अठारह हज़ार रुपये की राशि पर एक वर्षों के लिए प्रति वर्ष बीस परसेंट की वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज क्या है यदि ब्याज की गणना अर्धवार्षिक हो। अब ये अलग ड्रामा है मेरे भाई, कैसे हैंडल करोगे? कोई दिक्कत नहीं, हैंडल हम लोग करते हैं। यहाँ पे देखो भाई क्या होता है, दो चीज़ें होती हैं, एक हाफ ईयरली होता है और यहाँ पर क्वार्टरली होता है। लगे हाथ यहाँ पर दोनों के आप कंसेप्ट को समझ लीजिए क्या कहा गया है मेरे भाई यहाँ पे, ठीक है। हाफ ही, अरे हाफ ईयरली था ना यहाँ पे, एक ही मैं क्यों लिख दी हम, तो यहाँ पर बोलेंगे सर हाफ ईयरली हो गया यहाँ पे, ठीक है। और दूसरा हमारा क्या हो गया, तो क्वार्टरली हो गया, ठीक। <clears throat> क्या हो गया मेरे भाई यहाँ पर, तो क्वार्टरली हो गया। अब अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो हाफ ईयरली वाले केस में जनाब हम क्या करते हैं वो समझिए। रोज रात साढ़े दस, साढ़े आठ बजे लाइव चलती है आपकी ये क्लास, रोज रात साढ़े आठ बजे लाइव रहा करो आप लोग, ठीक है। तो जैसे मानो रेट अगर हमारा दस परसेंट है और समय हमारा कितना है दोस्त यहाँ पर एक साल है, तो हम हाफ ईयरली पर क्या करते हैं, तो बोलोगे गुरुजी हाफ ईयरली पर हम रेट को क्या करते हैं, आधा। तो दस का आधा हमारा कितना हो जाता है, दस का आधा हमारा पाँच हो जाता है। और समय हमारा क्या हो जाता है, तो समय हमारा दो गुना हो जाता है, समय हमारा दो टाइम हो जाता है। क्यों ऐसा होता है यार, एक बात बताओ, जैसे मैं ये बता रहा हूँ, चलो ठीक है, इसके पीछे का मैं आपको लॉजिक भी बता देता हूँ क्यों होता है। असल में क्या होता है दोस्तों, जो तुम्हें ये रेट दिया गया होता है दस परसेंट, ये पूरे साल का रेट होता है, यानी कितने महीने का रेट होता है, तो बारह महीने का रेट होता है, ठीक है। और हाफ ईयरली का मतलब यहाँ छमाही है, तो छमाही में हम कितने महीनों का निकालना चाहते हैं बताओ, तो बोलोगे गुरुजी छः महीनों का निकालना चाहते हैं, तो किससे गुणा करेंगे, तो छः महीनों से हम गुणा करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो अगर हम काटेंगे तो छः से हम काटेंगे दो बार में, दो से हम काटेंगे पांच बार में, तो आखिर रेट तुम्हारा कितना निकल कर आ गया, पाँच, और जो कि मेरे भाई क्या है, तो इसका आधा है। इसलिए हम डायरेक्ट शॉर्टकट बता दिए थे, ठीक है, कि जब भी चक्रवृद्धि ब्याज निकालो तो रेट निकालने के लिए क्या करोगे, तो सीधा क्या करोगे, तो आधा करोगे। अब बात आती है यहाँ पर समय निकालने के मैटर में कि समय क्या करेंगे। आज वो समय भी तुम्हें पहले प्रूफ करके बता देते हैं, फिर ट्रिक बताएंगे। असल में समय यहाँ पर कितना है, एक साल। एक साल का मतलब कितना है मेरे भाई, बारह महीने। अब आप मेरे से बारह महीने के लिए ब्याज पे उधार लेके पैसा गए और हमने कहा हर छः महीने पे तुम मेरा पैसा ला के लौटा देना। आप मेरे दरवाजे पे कितने बार आओगे, दो बार, ठीक है। बारह महीने के लिए आप पैसा लेकर गए और छः छः महीने पे आप ला के मुझे पैसा दोगे, यानी कहने का मतलब बारह महीने के लिए लेके गए और छः छः महीने पे मेरे दरवाजे पे आप दस्तक दे रहे हैं, इसका मतलब आप कितनी बार ब्याज देंगे, तो बोलेंगे गुरुजी दो बार। तो बस यहाँ पर समय की अगर हम बात करेंगे तो समय हमारा कितना हो जाएगा, दो गुना। इसीलिए मैंने सीधा सीधा शुरू में ही रटवा दिया था आपको कि हाफ ईयरली का मतलब रेट हमारा क्या होता है, आधा, और समय क्या हो जाता है, दो गुना। जनाब वैसे ही क्वार्टरली है, क्वार्टरली का मतलब तिमाही है, क्वार्टरली का मतलब क्या हो जाता है हिंदी में अगर हम बात करें तो तिमाही हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे और माही का हमको लग रहा है हम गलत लिख रहे हैं तो इसे होगा शायद माही, ठीक है। अब यहाँ देखिए, जैसे मान लीजिए कि रेट हमने दे दिया आपको 20% जनाब, और समय जो है हमने आपको एक साल दे दिया है। जब आप यहाँ पर इस संख्या को किस पर बात करेंगे, जब आप यहाँ पर इस संख्या को बात करेंगे किसके ऊपर में, जरा देखिए क्वार्टरली के ऊपर में कि गुरुजी हमारा रेट इतना है, समय इतना है, क्वार्टरली में हमारी कहानी क्या होगी, तो क्वार्टरली में जो रेट आपका निकलेगा ना वो यहाँ पर चार से डिवाइड हो जाएगा। देखो यहाँ पे, ठीक है, <clears throat> चार से डिवाइड नहीं होगा, सॉरी, यहाँ पे रेट अगर आप मान लो कि हाँ सही है, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे यहाँ पर रेट हमारा आधा हो जाता है तो यहाँ पर चार से डिवाइड हो जाएगा आपका, तो चार से डिवाइड हो जाएगा तो बोलोगे सर बीस है और बीस को हम चार से डिवाइड करेंगे तो रेट हमारा कितना हो जाएगा, पाँच परसेंट। और यदि हम समय की बात करेंगे तो समय हमारा चार गुना हो जाएगा। फिर से रिपीट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, चार साल नहीं होगा, मतलब चार गुना हो जाएगा, यहाँ पर आप चार कह सकते हो। तो फिर से हम आपको रिपीट कर देते हैं यहाँ पर पूरी कहानी क्या है। छह माही वाले केस में, हाफ ईयरली वाले में रेट हमारा हो जाता है आधा, समय हमारा हो जाता है डबल। और यहाँ क्वार्टरली यानी तिमाही वाले केस में रेट को हम फोर से डिवाइड करते हैं और टाइम को हम फोर से मल्टीप्लाई करते हैं। अब इसके बाद में जो भी क्वेश्चन आएगा आप देखिएगा कैसे आप उसको उड़ाएंगे। तो जैसे इस सवाल को देखिए, एमपी पुलिस कांस्टेबल का छोटू मोटू क्वेश्चन क्या कहा गया, what is the compound interest on one year on a sum of eighteen thousand at annual rate of twenty percent per annum compounded half yearly. यानी एग्जामिनर ने जो रेट दिया वो कैसा रेट दिया, बीस परसेंट का। एग्जामिनर ने जो समय दिया वो कैसा दिया, तो यहाँ पर एक साल का, ठीक है। और कितने पैसे के ऊपर उसने बात की है, तो अठारह हजार के ऊपर, ठीक है। सबसे बड़ी बात, यदि वो ब्याज मुझसे वार्षिक रूप से पूछता तो मैं बोल देता कि यार बीस परसेंट के हिसाब से एक सालों का ब्याज कितना होता है, बीस परसेंट होता है। बट वो ये कहना चाहता है कि नहीं, मुझे वार्षिक रूप में ब्याज नहीं चाहिए, मुझे अर्धवार्षिक रूप में चाहिए, मुझे अर्धवार्षिक रूप में चाहिए, यानी तुम हर आधे आधे साल पर लाके मुझे ब्याज दो। तो यदि आप उसको हर आधे आधे साल पर ले जाके ब्याज दोगे तो यानी हाफ ईयरली के केस में क्या होता है, रेट हमारा कितना होता है, तो बोलोगे गुरुजी रेट हो जाता है आधा, यानी बीस का आधा कितना, दस, और समय हमारा क्या हो जाता है, दो गुना, यानी यहाँ पर कितना हो जाएगा, दो। अब बच्चा बच्चा भी दस परसेंट के हिसाब से दो सालों का ब्याज बता देगा। अभी टेबल याद करवाए थे, दस परसेंट के हिसाब से दो साल इक्कीस परसेंट, दस परसेंट के हिसाब से तीन साल तैंतीस पॉइंट एक परसेंट, दस के हिसाब से चार साल forty six point four one percent. सारा का सारा मेरे भाई जो है यहाँ पे हम करा रहे हैं। आदर्श पाल कहते हैं सर हम भी पढ़ रहे हैं और उन्हें भी शेयर किए हैं, वो भी पढ़ रही हैं। बहुत बढ़िया, बहुत नेक इरादे हैं आदर्श पाल जी, ठीक है, मतलब इतने नेक इरादे हैं आपके पूछिए मत। इस नेक इरादे पर हम भगवान से ये कामना करेंगे कि आपका और उनका पोस्टिंग एक ही थाने में हो, ठीक है, और फिर उसके बाद आप जो है यहाँ इस राह पे चल पड़े, हम दो हमारे दो, ठीक है। बहुत अच्छे मेरे भाई, ऐसे ही जो है बाकी लोग भी शेयर करते रहा करो, उनके लिए भी दिल से दुआ निकलती रहेगी।
आइए, तो 10% के हिसाब से दो सालों में जो ब्याज मिलेगा वो कितना मिलेगा, तो 21% का मेरे भाई ब्याज हमें मिलने वाला है। अब वही बात है, जो ये 18,000 हमें दिया गया है ये क्या है, तो मूलधन है। मूलधन का मतलब कितने का मान है, तो 100 का। और पूछा क्या है मेरे भाई, तो ब्याज हमसे पूछा है, तो हम 21% का मान मानेंगे। गुना कर दो यहाँ पर, वापस से मेरा आपसे वही सवाल, जीरो के लिए तो जीरो लिख दोगे, आठ इंटू एक इक्याई के स्थान पे कितना आएगा, आठ। क्यों गुना करना मेरे भाई, अस्सी एक ही ऑप्शन में था, यही आंसर है बस भाई। ठीक है, यहाँ पे क्यों हम मल्टीप्लाई करें, क्यों अपना एनर्जी वेस्ट करें। यहाँ पे हमारा क्या ही का कंसेप्ट किस दिन हमारे काम आएगा, आज ही के दिन तो काम आएगा ना, कि आठ को एक से गुना करने पर आठ आता है। बाकी यहाँ के डिजिट क्या है अब भैया आप कैलकुलेट करो, हमारे पास तो वक्त नहीं है। ठीक है, समझ गए यहाँ पे। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं मुन्ना, क्या कहा गया है जरा पढ़ो जल्दी से। यानी छमाही वाले केस में आपको इतना समझ में आ गया कि गुरुजी क्या करना है, तो यहाँ पर समय को डबल और रेट को आधा। ठीक है, ऐसे ही आप लोग और भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना चाहते हो ना, तो देखिए फ्री में हम आप लोगों के लिए टेलीग्राम पर क्विज रन कर रहे हैं। मैं आपको बता देता हूँ, हमारा जो टेलीग्राम चल रहा है एक बड़ा प्यारा सा टेलीग्राम है आप लोगों के लिए। और देखिए जैसे मैथ्स तो हम आप लोगों को क्लास के माध्यम से करा दे रहे हैं, और बच्चे काफ़ी ज़्यादा और भी सब्जेक्ट्स को लेकर परेशान हैं कि सर हम उनके क्विज की कैसे प्रैक्टिस करें। तो दोस्त यहाँ पर हमने एक बड़ा प्यारा सा टेलीग्राम आप लोगों के लिए बनाया हुआ है the winners के नाम से, और जिसका अभी लिंक आपको इसी के डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगा। ये जो टेलीग्राम है ये फ्री है सभी के लिए, इसके लिए आपको कोई पैसा कुछ भी नहीं देना है। The winners official के नाम से है। 16,000 लोग मात्र तीन से चार दिनों के अंदर में इसके अंदर जुड़े हुए हैं, और इसके अंदर में सभी परीक्षाओं का यहाँ पर क्विज आपको चलता है, सभी परीक्षाओं का क्विज चलता है, एसएससी हो, बैंकिंग हो, रेलवे हो। इसमें आप लोगों का UP POLICE का अलग ग्रुप बना हुआ है। आप अगर यहाँ देखेंगे तो एक ग्रुप में यहाँ मैसेज लिखा हुआ है, UP POLICE की क्विज देने के लिए दिए गए UP POLICE का ग्रुप ज्वाइन करें। फिर आप जब इस ग्रुप को क्लिक करोगे तो उसके बाद में यहाँ पर आपका क्विज आ जाएगा। अच्छा, यहाँ पर देखोगे तो UP POLICE में आज हमने जो क्विज करवाया, तो UP POLICE के क्विज की टाइमिंग स्टार्ट होती है सात बजे। सात बजे में हमने हिंदी का एक क्विज डाला है, स्टैटिक जीके का एक क्विज डाला है, जीएस का एक डाला है और करंट अफेयर का एक क्विज हमने डाला है। जस्ट नौ बजकर पैंतीस मिनट पे एकदम अभी अपलोड कर दिया। अब यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर जाके आपको क्या कर लेना है, ज्वाइन ग्रुप कर लेना है ऐसे। तो ज्वाइन ग्रुप कर लोगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस ग्रुप में जुड़ जाओगे। अब जैसे यहाँ पर कोई भी क्विज स्टार्ट होगा वहीं पर आप क्विज देना शुरू करोगे। जैसे बच्चे देखो साठ साठ क्वेश्चन, सत्तर सत्तर क्वेश्चन के फ्री में बच्चे क्विज दे रहे हैं और पूरा फायदा उठा रहे हैं। जैसे हिंदी का था कि अंकुश का अनेकार्थी क्या है, मतलब यहाँ पर एक तरीके से दूसरा अर्थ वाला क्या हो गया, खाक में मिलाने का मतलब क्या होता है, नष्ट करना। तो ऐसे आपके पेपर में क्वेश्चन आएंगे और कितना समय लगेगा, दो से चार मिनट के अंदर में संपूर्ण जीएस का रिवीजन, हिंदी का रिवीजन और फ्री चल रहा है। उसके बाद में यहाँ बच्चे अपना समय भी देख पाते हैं कितने समय में हमने जो देखो सात मिनट के अंदर में इस लड़के ने तिरपन क्वेश्चंस के उत्तर सही दिए, शैलेंद्र यादव, इसका रैंक वन है। तो इससे क्या रहता है, कंपटीशन रहता है।
पेपर में जाओगे ना तो उसके लिए शुरू से अपने आप को प्रिपेयर करके चलो, एक टाइमर लगा के चलो तो बहुत फ़ायदा रहेगा। पाँच पाँच मिनट सात सात मिनट आपका हम आपसे बहुमूल्य समय ले रहे हैं और हम आपको साठ क्वेश्चन दे रहे हैं और आप इसका फ़ायदा उठा पा रहे हैं। तो इस क्विज को ज़रूर सभी ज्वाइन कर लीजिएगा फटाफट यहाँ पे द विनर्स ऑफिशियल के नाम से, इसके डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, ठीक है। आ जाइए, चलिए आप लोगों के लिए हित की जो काम है वो हम कर रहे हैं पीछे से, आप लोग बस पढ़ते चलो अच्छे से मेरे भाई, आगे बढ़ते चलो, ठीक है। आ जाओ, तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर इस सवाल के बारे में बात करते हैं, क्या कहा गया है जरा पढ़िए। चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेशित पच्चीस हजार रुपए की राशि एक वर्ष में अर्धवार्षिक चार परसेंट प्रति वर्ष के दर से बढ़कर कितनी हो जाएगी। How much will a sum of twenty five thousand invested at a compound interest grow in one year at a rate of इतना, यानी कोई भी पैसा बढ़कर कितना हो जाएगा। तो बढ़कर कितना भी हो जाने का मतलब क्या होता है, बढ़कर हो जाने का मतलब अमाउंट होता है। दस हजार बढ़कर कितना हो जाएगा यानी वो अमाउंट कितना बनाएगा, बारह हजार बढ़कर कितना हो जाएगा यानी वो अमाउंट कितना बनाएगा। तो इनडायरेक्ट वे में हमसे क्या पूछा जा रहा है, अमाउंट पूछा जा रहा है। तो हम बताएंगे, तो हम यहाँ बोलेंगे सर देखो पैसा हमने कितना निवेश किया, तो पैसा हमने पच्चीस हजार रुपया मार्केट के अंदर में लगा दिया है। और रेट की अगर हम बात करें तो रेट हमारे पास कितना है, तो चार परसेंट है। समय की अगर हम बात करें तो समय हमारे पास कितना है, एक साल है। बट सर सबसे मज़े की बात बताएं, यहाँ पर हमसे हाफ ईयरली कहा गया है और आपको भी पता है कि हाफ ईयरली का मतलब रेट को क्या करना होता है, आधा, और समय को क्या करना होता है, दोगुना। यानी अगर मैं यहाँ इस रेट से अपने वाले रेट पर आऊँगा तो मुझे रेट को आधा करना पड़ेगा, तो चार का आधा कितना हो जाएगा, दो। और समय को मुझे क्या करना होगा, तो समय को मुझे दोगुना करना होगा, ठीक है, क्या करना होगा, दोगुना। अब दो परसेंट के हिसाब से दो सालों में मुझे जो ब्याज मिलेगा वो कितना मिलेगा, तो अगर हम बात करेंगे तो दो परसेंट पहले साल का, दो परसेंट दूसरे साल का। अब ब्याज हमारा कितना मिलेगा, तो एक बार दोनों को गुना करें तो दो इंटू दो कितना, चार। और एक बार मेरे भैया सर चार लिखेंगे, बिल्कुल भी नहीं, कितना लिखेंगे, जीरो फोर। तो दो इंटू दो चार होता है, लेकिन हम जीरो फोर लिखेंगे। और फिर उसके बाद में टू प्लस टू हमारा कितना हो जाएगा, फोर, तो फोर पॉइंट जीरो फोर, ठीक है। वीडियो को लाइक करते रहेंगे दोस्त, लाइक करना मत छोड़िएगा आप लोग, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर फोर पॉइंट जीरो फोर, यानी सही मायने में देखें तो हमें ब्याज कितने का मिला, तो फोर पॉइंट जीरो फोर का मिला। अब ज़रा गौर से देखो जो ये क्वेश्चन तुम्हें दिया गया पच्चीस हज़ार, ये क्या है भाई, तो ये तुम्हारा मूलधन है, यानी कितने का मान है, तो सौ का मान है। और तुमसे पूछा गया ये पैसा बढ़कर कितना हो जाएगा, यानी ये सौ परसेंट तो रहेगा ही रहेगा और साथ में इतने का ब्याज इसे और मिलेगा, यानी फोर पॉइंट जीरो फोर का मेरे भाई और होगा। क्योंकि देखो जब भी आप अमाउंट निकालने की बात करते हो ना भाई, तो अमाउंट निकालने का मतलब ये हो जाता है प्रिंसिपल जमा ब्याज। कितना हो जाता है, प्रिंसिपल जमा ब्याज, मेरे भाई याद रखना इस बात को। तो हम यहाँ पर क्या कहेंगे, तो हम यहाँ बोलेंगे सर ये देखिए हमारा ढाई सौ हो गया, उसके बाद में इंटू सौ में चार जोड़ दो तो हो जाएगा एक सौ चार दशमलव जीरो चार। यहाँ पे अगर हम सर इसको उड़ाएंगे ना तो नीचे हमारा डबल जीरो आ जाएगा, ठीक है। पचास से काटोगे ना सर पाँच बार में, और पचास से काटोगे ना सर दो बार में, दो से अगर हम काटेंगे बावन हो गया और जीरो हमारा दो हो गया। मल्टीप्लाई कर लेते हैं ना सर, यहाँ पे पाँच का दो गुना दस का जीरो एक हाथ में, पाँच दूनी दस, यहाँ पच्चीस और एक छब्बीस, छब्बीस जीरो दस। कौन सा ऑप्शन है मेरे भाई? तो छब्बीस जीरो दस option number B for Baahubali. कहाँ मुश्किल था यार ये बताइए आप लोग। इतना सवाल सरल सा पूछा गया कि ये पैसा कितना ग्रो होकर हो जाएगा। हमने अपने सिंपल कंसेप्ट्स रखे कि भैया ग्रो करने का मतलब यहाँ पर क्या होता है। तो यहाँ पर सबसे पहली बात, अर्धवार्षिक है तो रेट को आधा और समय को डबल, यानी इस रेट से इतने समय में ब्याज हमारा कितने का मिलेगा, 4.04 का मिलेगा। जो दिया गया है वो मूलधन का मान है तो मूलधन से डिवाइड करो। पता करना है अमाउंट, तो यानी 100 प्लस ब्याज से मल्टीप्लाई करो, सीधा खेल खत्म। मैं दो चार स्टेप्स फालतू लिख रहा हूं इसीलिए ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। हर सवाल में आप डिजिटल सम का प्रयोग कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि किसी में नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके ऑप्शंस के डिजिटल सम सेम आ गए तो आप क्या करोगे, इसीलिए उनमें अप्लाई मत करना। अब ये सवाल देखो जीडी का है, ठीक है। क्यों भैया जीडी वाले भी यहाँ पर खुश रहो बढ़िया से, ठीक है। जल्दी से मुझे उत्तर बता दो यहाँ पे, अगर बता दिया ना तो यूं समझ लेंगे हम कि सीख गए आप लोग। जल्दी से उत्तर बता दीजिए कितना होगा, ठीक है, जल्दी से बताओ मेरे भाई। सर आपका बैच कौन सा है फॉर एसएससी सीजीएल? बता देते हैं भाई, अभी रुक जाओ। देखिए हमारे मैथ्स के दो तरह के बैच चलते हैं। एक जो हो गया वो हमारा मैथ्स का रिकॉर्डेड बैच हो गया, जो आप भारत में किसी भी प्रतियोगिता के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हो ना, किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो, तो आप हमारा maths special live plus BOD batch ले सकते हो, ठीक है। सबसे अच्छी बात मैं आपको बताऊं, यहाँ पर मैं पहले पूरे फीचर आपको दिखा देता हूँ और पूरा फीचर मैं दो मिनट आपका वक्त लूँगा और पूरा उसके बाद में मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ इस बैच के बारे में। काफ़ी बच्चे क्लास के बीच में जो है पूछते रहते हैं। तो हमारा एक एप्लीकेशन है आरजी विक्रमजीत करके, और गूगल पर भी हम लोग उसी नाम से हैं। तो आरजी विक्रमजीत में जब आप यहाँ पर जाओगे तो आरजी विक्रमजीत ये हमारा हो गया पूरा का पूरा मेन इंटरफेस। इसमें जब आप कोर्सेज में जाओगे ना तो यहाँ पर मैथ्स के सेक्शन में जाओगे आप, यहाँ मैथ्स में, ठीक है। जब आप यहाँ कोर्सेज में गए, यहाँ पर आप मैथ्स में गए, मैथ्स में आपको दो तरह का ही बैच आपको देखने को मेरा मिलेगा। एक हमारा वीओडी बैच होता है और एक हमारा लाइव बैच होता है। ये वीओडी बैच में और इसमें हमारा फ़र्क क्या है, क्या क्या फीचर हैं, किसके हैं, क्या है। तो ये देखो यहाँ पर हमारा वीओडी, वीओडी का मतलब होता है वीडियो ऑन डिमांड, जहाँ पर चीज़ें हम रिकॉर्डिंग्स प्रोवाइड करवाते हैं। इसके अंदर में क्या है तो सारे चैप्टर जो हैं आप लोगों के पूरा बढ़िया तरीके से हमने कंप्लीट करा रखा है, एक एक प्रॉपर वे में, ठीक है। साथ में यहाँ पर प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप हम पहले ही आप लोगों को दे देते हैं कि किसी भी बच्चे को किसी भी तरह का डाउट हो तो वो इस ग्रुप में जाकर पूछ पाए।
उसके अलावा जैसे मानो परसेंटेज पढ़ना है, परसेंटेज कैसे पढ़ोगे, तो परसेंटेज के ये सारे लेक्चर हमने आपको दे दिए। हर एक चैप्टर का पंद्रह पंद्रह बीस बीस लेक्चर यहाँ पर होता है, ठीक है, जिसको बहुत ही तरीके से टाइप वाइज लेवल वाइज करवा दिया गया होता है। उसके बाद में हर एक चैप्टर के आपको दो शीट मिलती है, एक क्लासरूम शीट होती है और एक हमारा प्रैक्टिस शीट होती है, ठीक है। अगर आप शीट के बारे में बात करोगे तो सारे क्वेश्चंस आपके बाइलिंगुअल होते हैं। फिलहाल हिंदी आपको चाइनीज़ में दिख रहा होगा, डाउनलोड करने के बाद में ये चाइनीज़ में आपको नहीं दिखेगा। ये देखो डाउनलोड हमने कर दिया, अब ये चाइनीज़ में आपको नहीं दिखेगा। तो इस तरीके से करके बढ़िया लेवल वाइज टाइप वाइज सारे क्वेश्चंस होते हैं और हर एक एग्जाम को वो कवर कर रहे होते हैं, ठीक है। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो बच्चों को और इस कोर्स में क्या-क्या मिलता है, तो इस कोर्स में आपको एक तरफ सारा का सारा जो है टेलीग्राम ग्रुप मिल गया, सारे वीडियोस मिल गए, सारे टेस्ट मिल गए, यहाँ पर आपको सारे पीडीएफ मिल गए, किताब खरीदने की कोई आवश्यकता नहीं है। और इसके अलावा यहाँ पर हम आपको टेस्ट भी देते हैं। देखिए इसी एप्लीकेशन के अंदर में हर एक चैप्टर का आपको टेस्ट हम प्रोवाइड करवाते हैं। उसके बाद में मैथ्स के हम आपको सेक्शनल टेस्ट प्रोवाइड करवाते हैं, फिर मेंस के टेस्ट प्रोवाइड करवाते हैं। चैप्टर वाइज टेस्ट कैसे हो गया, जैसे परसेंटेज का तीस क्वेश्चन तीस नंबर बीस मिनट का एक टेस्ट हमने दे दिया, आप अटेम्प्ट करो पढ़ने के बाद में, क्योंकि पढ़ने के बाद में जब प्रैक्टिस ही नहीं की तो फायदा कहाँ से, ग्रोथ कहाँ से होगा, होगा ही नहीं यहाँ पे, ठीक है। उसी तरीके से प्री के टेस्ट हो गए, मेंस के टेस्ट हो गए। उसके बाद में ये बैच की वैलिडिटी लाइफ टाइम, मतलब आप रिचार्ज भी कराते हो एक दो महीने में आपका रिचार्ज खत्म हो जाता है, लेकिन ये बैच एक बार आपने ले लिया तो आपको जीवन में दोबारा रिचार्ज कराने की आवश्यकता नहीं है, ज़िंदगी भर आपका साथ में रहेगा। और सारा फीचर जो है मात्र सिक्स डबल नाइन में रहता है। बोलोगे सर बैच इतना कम फीस क्यों रखे हो, ठीक है, कम से कम हज़ार दो हज़ार ढाई हज़ार होना चाहिए। तो रीज़न एक ही है मेरे भाई, पढ़ाना उद्देश्य है, बिजनेस उद्देश्य नहीं है। जब हम पढ़ाना शुरू किए थे, जब हम कुछ भी नहीं थे टीचिंग के मामले में, तब भी मेरा बैच इतने का है। आज आप लोगों के दुआ से आशीर्वाद से दस दस हज़ार लाइव बच्चे बैठे हैं, तब भी इतना है। ऐसा नहीं है कि बच्चों ने मुझे प्यार दिया और सपोर्ट दिया और लाइव वॉचिंग बढ़ाए और दो दो लाख तीन तीन लाख में मेरी वीडियो जाने लगी तो हमने बैच का फीस बढ़ा दिया। क्यों? क्योंकि अब हम ब्रांडेड टीचर हो चुके हैं। ऐसा मेरा उद्देश्य नहीं होता है। भारत में हर वर्ग का बच्चा यहाँ पर पढ़ने के लिए जो है ज़्यादा सोचे ना, ज़्यादा उसको पैसे ना लगाने पड़े, इसीलिए हमने इस बैच की फीस हमेशा से इतनी ही रखी है। कभी भी पढ़ सकते हैं अपने अंदाज में, अपने स्टाइल में। और जिस तरीके से ये रिकॉर्डेड बैच है तो वैसे ही हमारा लाइव बैच भी है। जो खासियत हमारे रिकॉर्डेड बैच में है वो सारे लाइव बैच में होते हैं। बस ये होता है कि इसको हम लाइव पढ़ा रहे होते हैं, जैसे भी आप लोग को पढ़ा रहे हैं, यही फ़र्क है और कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। इसकी लाइव की फ़ीस हमारे ट्रिपल नाइन होती है, क्योंकि इसमें डेटा ज़्यादा कंज्यूम होता है, ठीक है, तो ज़्यादा लाइव में बैठे होते हैं, ज़्यादा कंज्यूम होता है, तो खर्चा थोड़ा ज़्यादा लग जाता है, और कोई बात नहीं है, ठीक है। <clears throat> आ जाओ, चलो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ नंबर क्या कहा गया है मेरे भाई, यहाँ पर पढ़िए जरा इस सवाल को देखिए। तो कभी भी लेना हो तो आप यहाँ पर हमारा रिकॉर्डेड बैच ले सकते हो ये, और इंक्वायरी करनी हो तो स्क्रीनशॉट लेके रख लो eight five zero six double zero double three double nine या nine two eight nine zero seven nine eight double zero, इस पर इंक्वायरी कर सकते हो।
स्क्रीनशॉट लेके रख लेना भाई इसका, ठीक है। कभी भी जीवन में खुद पढ़ना पड़ जाए या रिकमेंड करना पड़ जाए किसी को तो हो सकता है फायदेमंद हो। कई सारे बैचेस होते हैं, सबसे बेस्ट मैं बच्चों को ये बताता हूँ अगर उनको अपने हिसाब से पढ़ना है, और अगर लाइव पढ़ना है, एक डेढ़ साल का समय है, तो सबसे बढ़िया चैंपियंस बैच पढ़ो। आ जाओ, अब इस सवाल में देखो क्या कहा है, पांच हजार सात सौ पचास रुपए पर एक वर्ष के लिए सोलह परसेंट प्रति वर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित और अर्धवार्षिक रूप से संयोजित के बीच का अंतर क्या होगा। सवाल बढ़िया है, कैसे बनाओगे, यानी तुम्हारे पास में फिक्स है कि इतने रुपए हैं, अब इसी पैसे को तुम एक साल के लिए इतने परसेंट पर देना चाहते हो, तो यहाँ पर जो वार्षिक से जो चक्रवृद्धि ब्याज मिलेगा और जो अर्धवार्षिक से मिलेगा उनके बीच का अंतर क्या होगा। तो मैं थोड़ा सा आपको दोनों के बीच का फर्क समझाना चाहता हूँ। आप एक तरफ यहाँ ईयरली लिख लीजिए और एक तरफ मेरे भाई आप यहाँ पर हाफ ईयरली लिख लीजिए, ठीक है। दोनों में फर्क क्या होगा जरा वो समझिए। ईयरली वाले केस में क्या होगा, यहाँ पर कि रेट हमारा कितना है, सोलह परसेंट है और समय हमारा कितना है, एक साल है। तो जो ब्याज मिलेगा ना भाई हमें वो कितने का मिलेगा, तो सोलह का मिलेगा। मिलेगा कि नहीं, तो बोलोगे हाँ सर, कि इतने रुपए पर एक वर्ष के लिए इतने की दर से चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक और अर्धवार्षिक का अंतर क्या है। तो मैंने वही बात कहा, रेट हमारा इतना है, समय हमारा इतना है, तो हमारा जो ब्याज मिलेगा वो सोलह का। अब थोड़ा सा दूसरे तरीके से समझो, हाफ ईयरली में क्या होता है, रेट को हम करते हैं आधा, तो यहाँ पर सोलह का आधा कितना हो जाएगा, तो बोलोगे गुरुजी आठ, और समय को हम करते हैं दो गुना, तो समय हमारा हो जाएगा दो साल। आठ परसेंट के हिसाब से दो साल हमारा कितना होगा, तो बोलोगे सर ये तो बहुत ही सिंपल बात है सर, आठ परसेंट और आठ परसेंट यहाँ पर याद है ना सर, क्या करते हैं एक बार दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं और दशमलव लगा के एक बार गुना कर दे, जोड़ देते हैं, तो सोलह दशमलव छः चार कितना आएगा मिश्रा जी, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स फोर यहाँ पे, तो ये हम आ जाएगा सर सिक्सटीन पॉइंट सिक्स फोर यहाँ पे, ठीक है। हालांकि हम इसका ट्रिक बता सकते हैं, लेकिन अभी हम आप लोगों को इसका ट्रिक नहीं बताएंगे, ठीक है। तो सोलह पॉइंट छः चार, आप क्वेश्चन में मेरे भाई दिया क्या है और पूछा क्या है, तो वही बात है सर, मूलधन दिया है और यहाँ पर जो है वो डिफरेंस पूछा है। यानी अगर हम बात करेंगे तो पाँच हज़ार सात सौ पचास ये मूलधन है, मूलधन का मतलब कितने का मान है, तो सौ का मान है, और हमसे पूछा कितने का मान है, तो इन दोनों का डिफरेंस पूछा है, यानी ज़ीरो पॉइंट सिक्स फोर का मान हमसे पूछा है। ये देखो यहाँ पर सर इसका मान पूछा है। अगर हम देखेंगे तो बोलेंगे सर इसको अगर हम हटाते हैं तो नीचे हमारा कितना आएगा सौ, ज़ीरो से ज़ीरो ख़त्म, ज़ीरो से हमारा क्या हो जाएगा तो ज़ीरो ख़त्म हो जाएगा। और अगर हम बात करें यहाँ पर तो क्या हो जाएगा, चार से हम काटेंगे तो सोलह बार में और चार से हम काटेंगे तो पच्चीस बार में, और हम काट सकते हैं पच्चीस से, बिल्कुल पच्चीस से दो बार में और पच्चीस से तीन बार में। मल्टीप्लाई करिए और आप अपना उत्तर लेकर आइए। सोलह इंटू तीन अड़तालीस का आठ चार पास में, सोलह दूना बत्तीस और चार छत्तीस, और मेरे भाई दस से भाग करना है तो थर्टी सिक्स पॉइंट एट। कौन सा ऑप्शन है, तो option number B for Baahubali.
कौन सा ऑप्शन है मेरे भाई? तो बी फॉर बाहुबली जो है वो हमारा क्या है, तो करेक्ट आंसर है। समझ गए आप लोग बात को लेकर? तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ईयरली में सीधा ऐसे निकाला, हाफ ईयरली में सीधा ऐसे निकाला, दिया गया था सौ परसेंट और निकालना था कितना मेरे भाई यहाँ पर, तो उनका डिफरेंस निकालना था। आइए चलिए सवालों की तरफ आगे बढ़ते हैं और जीडी का एक प्यारा सा प्रश्न हम देखते हैं जो आपके पेपर में यहाँ पर उत्तर आ जाएगा। जल्दी से देखिए सवाल क्या बोला गया है। The difference between the compound interest compounded annually and simple interest on amount of इतना इन टू ईयर वाज इतना, what was the rate of interest per annum. इसके लिए तो हम अब डायरेक्ट आपको एक फॉर्मूले दे देते हैं, आप फॉर्मूला से कर लीजिए मेरे भाई। आप लोग यहाँ पर डिफरेंस के लिए मेरे से फॉर्मूला ले लो कि गुरुजी डिफरेंस यहाँ पर जब जब पेपर में पूछे तो क्या होगा। तो भाई देखो यहाँ पर डिफरेंस के लिए आपको क्या याद रखना है। डिफरेंस के लिए बड़ा सिंपल सा कहानी है कि अगर दो सालों का कितना मेरे भाई यहाँ पर, अगर दो सालों का यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज में और यहाँ साधारण ब्याज का अगर अंतर पूछे, ठीक है, और यहाँ पर तीन सालों का अगर चक्रवृद्धि और साधारण का मेरे भाई अंतर पूछे यहाँ पर, तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे। तो अगर दो सालों का यहाँ डिफरेंस पूछता है, आप मेरे से एक फॉर्मूला लीजिए, उसको आप अप्लाई करिए, आपका पेपर में सिलेक्शन होगा, आप यहाँ पर कम समय के अंदर में बना पाएंगे। दो सालों का चक्रवृद्धि और साधारण का जो अंतर होता है वो बराबर होता है P into R upon hundred के होल स्क्वायर के, P into R upon hundred के होल स्क्वायर के। और अगर हम तीन सालों की बात करते हैं कि तीन सालों में इनका अंतर कितने का होता है, तो बोलोगे सर तीन सालों में गुरुजी जो इनका अंतर होता है P into R upon hundred का होल स्क्वायर और इंटू यहाँ पर कितना हो जाएगा तीन सौ प्लस आर अपॉन हंड्रेड। बोलोगे सर यहाँ पर ये फॉर्मूला कहाँ से आया, कैसे आया? दोस्त अगर यहाँ पर जो समय रहता ना मेरे पास में, तरीके से अगर आप बैच में होते, तरीके से सारी बातें मेरे पास आप अपना एक साल दिए होते ना, हम आपको पूरा डिटेल में बताते कहाँ से आया। अभी हमारे पास इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन में कम वक्त है, हमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर करनी है, हमें बहुत ज़्यादा रिसर्च में नहीं घुसना है, तो हम यहाँ पर सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात जानेंगे। दो सालों का ये होता है, तीन सालों का ये होता है, बस। और वीडियो को लाइक करते चलेंगे, ठीक है। तो आ जाओ यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कहा गया है, तो क्वेश्चन में मेरे भाई बोला गया है the difference between compound and simple, यानी चक्रवृद्धि ब्याज, वार्षिक चक्रवृद्धि और दो वर्षों में यहाँ पर इतने रुपए की राशि पर अर्जित साधारण ब्याज के बीच का अंतर इतना है, यानी जो ये है ये क्या है, तो ये अंतर है। तो बोला गया वो रेट बता दो, वो रेट क्या होगा। हमने कहा यार लपेट देंगे इसको, टेंशन मत लो। पहली बात जो वो डिफरेंस होता है मिश्रा जी वो किसके बराबर में होता है, तो P into R upon hundred का होल स्क्वायर। दो साल का डिफरेंस यही होता है ना मिश्रा जी, बताइए। तो P into R upon hundred का होल स्क्वायर, ये कितना डिफरेंस होता है, दो साल का होता है, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो हम क्या बोलेंगे, डिफरेंस हमारा कितने का है, तो सात सौ बीस का, ठीक है। प्रिंसिपल हमारा कितने का है, तो बोलोगे सर अठारह हजार का, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आर का स्क्वायर, तो यहाँ पर आर इंटू क्या आर स्क्वायर हो जाएगा, और नीचे हमारा हंड्रेड यहाँ पर और दो और जीरो, खत्म कहानी, तीन से हमारा तीन जीरो खत्म, ठीक है।
उसके बाद में अठारह से कितनी बार में जाएगा, चालीस बार में। ये जीरो उड़ा के लेके चले जाओ यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा चार सौ। ये किसके बराबर में, आर स्क्वायर के। आर स्क्वायर का मान अगर चार सौ है तो यहाँ पर रेट का मान कितना हो जाएगा, तो बोलोगे बीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तो बीस। ऑप्शन नंबर सी फॉर का होना प्यार है। <clears throat> बताओ कितना हो जाएगा, बी फॉर बाहुबली। हालांकि ये इसका दूसरा अप्रोच भी है। देखो ये तो फॉर्मूला हो गया ना, जबरदस्ती का रट्टा मारने वाली बात हो गई कि फॉर्मूला था तो आपने याद कर लिया। अब हम आपको कहते हैं नहीं भैया मानो फॉर्मूला नहीं होता तुम्हारे पास में, तब तुम कैसे करते, तब ऐसे करते यार यहाँ पे कि सर जो अंतर आया है एक बार वो देख लेते हैं, वो अंतर कितना परसेंट का है। सर ये जो सात सौ बीस है ना वो मूलधन का कितना परसेंट है, एक बार ये देख लो सर। बस हमने कहा चलो तुम्हारी बात मान ली, हमने देख लिया कि ये जो डिफरेंस है वो मूलधन का कितना परसेंट है। तो सात सौ बीस जो है यहाँ पर वो हमारा अठारह हज़ार का कितना परसेंट है, तो हम ये देखना चाहते हैं। तो मैंने कहा बियॉन्ड फॉर्मूला हम यहाँ क्या अप्लाई कर सकते हैं, तीन से हमारा तीन खत्म, ये खत्म, यानी चार परसेंट। यानी आपने कहा सर रेट एक ऐसी संख्या होगी कि उस रेट के कारण में उसके चक्रवृद्धि और उसके साधारण कितने का अंतर आएगा, चार का आएगा। तो अगर मैं मानो यहाँ पर ये रेट लेके चलता हूँ, सपोज करो यहाँ पर मैंने दस परसेंट का रेट ले लिया, तो दस परसेंट के कारण जो सिंपल इंटरेस्ट आएगा दो सालों में वो कितना आएगा, टेन इंटू टू कितना आएगा मिश्रा जी, बीस परसेंट, ठीक है। और यहाँ पर दो सालों में इसका चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, तो बोलेंगे सर दस का दो सालों का चक्रवृद्धि कितना होता है, इक्कीस। अब डिफरेंस कितने का आ रहा है मिश्रा जी, एक परसेंट। कभी ये पॉसिबल है? नहीं है, तो इसको उड़ा के फेंकिए पहले कि सर अगर रेट दस परसेंट होता तो दो सालों में इतने का साधारण देता और दो सालों में इतने का चक्रवृद्धि देता, अंतर कितने का आता, एक। और हमारा जो अंतर आया है वो कितने का आया है, चार का, तो मतलब फर्जी ऑप्शन है। अब एक बार इसके तरफ चलते हैं, अगर बीस परसेंट होता तो चक्रवृद्धि कितना देता, तो बीस का सक्सेसिव लगाइए फोर्टी फोर परसेंट आएगा। और अगर बीस परसेंट होता तो दो सालों में साधारण कितना देता, चालीस। अंतर कितने का आ गया मिश्रा जी, चार परसेंट का। यही ऑप्शन था ना, बस बात खत्म भाई। तो आप ऐसे कर सकते हो, एक तरीके थोड़ी यार हमारे पास में कई सारे तरीके, you can use the option and you can go by that. आप ऑप्शन का भी इस्तेमाल करके जनाब अली जा सकते हैं। बुझे रेलवे आरपीएफ के लिए काफी होगा। आप बताओ, तुमको गणित सिखा रहे हैं हम यहाँ पे पूरा का पूरा मेरे भाई, तो काहे नहीं काफी होगा ये बताओ। मजा आ रहा है? <clears throat> बताइए आप लोग, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बताओ जल्दी से। बढ़िया लग रहा है, समझ में आ रहा है? देखो इंपॉर्टेंट क्लियर होना जरूरी है कंसेप्ट्स का। एक बार आपका फाउंडेशन बन गया ना भाई, तो आप लोग कभी भी कोई भी क्वेश्चन बना दोगे, कोई भी भारत में परीक्षा देने जाओगे ना, चाहे रेलवे का पेपर दो, जीडी का पेपर दो, यूपीएसआई का पेपर दो, कांस्टेबल का दो, एक बार Compound Interest से यहाँ यहाँ दिल में प्यार हो गया ना, कभी भी कोई भी क्वेश्चन उठा दोगे। हम वही चाहते हैं आज के सेशन में कि हम आपको Compound Interest इस कदर जो है यहाँ पर मोहब्बत करा दें, इस कदर आपके दिमाग में उतार दें यहाँ पर कि कभी भी कोई भी पेपर देने जाओ तो सवालों को उड़ा के आओ।
Yes sir, yes sir, yes sir. चलिए बहुत बढ़िया बात है। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखते हैं, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल उड़ाइए भाई। कहा गया यहाँ पर कि the difference देखो, चौवन हजार रुपए के मूलधन पर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर दो सालों की अवधि के लिए समान वार्षिक दर पर इतने रुपए है, ब्याज दर ज्ञात करो। अभी हमने आपको फॉर्मूला बताया दो सालों का। दो सालों में हमने बताया कि जो आपका डिफरेंस होता है यहाँ पर वो हमारा किसके बराबर में होता है, तो P into R upon hundred के होल स्क्वायर के, ये हमारा इसके बराबर में होता है। डिफरेंस हमारा किसके बराबर में है भाई, तो बोलोगे सर बारह सौ पंद्रह के, ठीक है। प्रिंसिपल हमारा कितना होगा, तो चौवन हजार होगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर क्या हो जाएगा, आर का स्क्वायर, और उसके बाद में यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो one double zero double zero correct answer है, ठीक है। अगर हम देखते हैं यहाँ तीन जीरो से हमारा पूरा तीन जीरो खत्म है, चौवन से हम यहाँ काट पाएंगे बताइए जल्दी से, तो बोलेंगे नहीं सर नहीं काट पाएंगे। तीन से तो काट पाएंगे ना, तो तीन से हमारा चार सौ पाँच बार में, हालांकि यहाँ पर तीन से अगर काटोगे तो अठारह बार में, तो सीधा सीधा चौवन से यहाँ पर ना काट के नौ से तो काट सकते हैं। नौ से काटिए कितनी बार में जाएगा, छः बार में, हालांकि अठारह से नौ से काटो छः बार में, और नौ से काटोगे एक बार में, उसके बाद में इकतीस, तीन बार में सत्ताईस और पाँच बार में इतना। और हम काट सकते हैं क्या यहाँ पर, तीन से और काट सकते हैं, तो तीन से अगर हम काटेंगे, तीन से हमारा दो बार में और तीन से हमारा पैंतालीस बार में, दो से अगर हम काटेंगे तो पाँच बार में, तो फाइनली हमारा जो हो जाएगा पैंतालीस का पाँच गुना कितना हो जाएगा मेरे भाई, दो सौ पच्चीस, और ये हमारा किसके बराबर होगा, आर स्क्वायर के। तो क्या हम यहाँ पर रूट कर सकते हैं, तो बोलोगे हाँ सर इसका रूट करेंगे तो कितना आएगा पंद्रह, और यहाँ पर इसका रूट करेंगे तो आर। रेट हमारा कितना होगा पंद्रह percent, option number B for Baahubali correct answer है, ठीक है। ठीक है, क्लियर हो गया ये बात, यहाँ पे कोई दिक्कत की बात है तो बताइए जल्दी से। चलिए बहुत बढ़िया भैया, अगला सवाल देखो, ग्यारह नंबर सवाल, छोटू मोटू सवाल, जल्दी से उत्तर दे दो भाई। क्या होगा सवाल यहाँ पे देखो, क्वेश्चन में कहा गया the difference between the compound and simple on eighty at the same rate of interest per annum for two year is इतना, what is the rate. अब भैया डिफरेंस के ऊपर इतना क्वेश्चन करा दिए कि एक सवाल तो मेरा आपके लिए होमवर्क देना बनता है, तो ये सवाल आपके लिए क्या रहेगा, होमवर्क रहेगा, यानी इसका आंसर देना है किसमें, कमेंट बॉक्स में। समझ गए मेरी बातों को, यहाँ पर आंसर देना है किसमें, कमेंट बॉक्स में। तो फटाफट इसका आंसर चाहिए मुझे कमेंट बॉक्स में, और जो बच्चा उत्तर दे देगा हमारी तरफ से उसको दिल मिलेगा, हार्ट मिलेगा, हम दे देंगे अपना हार्ट, ठीक है, यहाँ पे कमेंट में, मतलब यहाँ पे <laughs> ठीक है, तो आंसर दे देना। चलो आ जाओ, मजा आ रहा है, मजा आना भी चाहिए। आइए next question, Chandigarh police constable. बोले ना भैया हम सारा पुलिस कांस्टेबल छान मारे हैं सिर्फ UP POLICE CONSTABLE के लिए। ऐसे ही मुंह उठा के क्वेश्चन कराने नहीं चले आते हैं, रिसर्च करके आते हैं ताकि आप लोगों का पूरा बेनिफिट हो पाए। एक लय दिखता है, फ्लुएंसी दिखती है चीज़ों में।
ठीक है, तो समझ में आएगा आपको जब चार चार घंटे पाँच पाँच घंटे आप इसके ऊपर काम करोगे तो। ठीक है, तो हम इतना मेहनत इसीलिए करते हैं ताकि आपके लिए चीज़ें आसान हो। तो आइए ज़रा एक चंडीगढ़ पुलिस कांस्टेबल का एक सवाल का मेरे उत्तर दीजिए कि सात हज़ार रुपये की राशि पर प्रति वर्ष दस परसेंट की दर से तीन वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। अब यहाँ पर पहली बात, अब आप बोलोगे सर आप तो तीन साल हमको सिखाए नहीं तो पूछ कहाँ से रहे हो? अरे बहुत कुछ सिखाए, अभी देखो पहले यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला, तुम्हारे पास इतने रुपए हैं, इस रुपए को किस रेट से देना चाहते हो, दस परसेंट से, कितने साल के लिए, तीन साल के लिए, तो हमारा ब्याज क्या होगा। यानी अगर मेरे पास में सात हजार रुपया है, ठीक है, मैं उसको दस परसेंट के रेट से देना चाहता हूँ और मैं उसको तीन सालों के लिए देना चाहता हूँ, तो एग्जामिनर यही तो पूछ रहा है ब्याज कितना होगा, गलत क्या है। ठीक है, बेशक हमने आपको तीन साल का फॉर्मूला नहीं पढ़ाया, हमने तीन साल आपको निकालना नहीं बताया, लेकिन हमने ये तो बता रखा है ना दस परसेंट तीन साल में कितना देता है, कितना देता है, तैंतीस पॉइंट एक देता है, याद करवा दिया भाई। ठीक है, दस परसेंट का दो साल इक्कीस होता है, दस परसेंट का तीन साल तैंतीस पॉइंट एक होता है, तो इतना तो बता सकते हो सर यहाँ पर कितना होगा, थर्टी थ्री पॉइंट वन होगा सर, कितना होगा तो थर्टी थ्री पॉइंट वन होगा यहाँ पे। ठीक है, तो थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट का क्या मिलेगा ब्याज, यानी ये जो हमारे पास में प्रिंसिपल है ये अपने आप में कितने का मान है, तो सौ का मान है, और मुझे पता कितने का करना है, तो तैंतीस पॉइंट एक का मान मुझे पता करना है। अगर मैं इसको उड़ाऊंगा तो नीचे आ जाएगा जीरो, तो यहाँ पर तीन जीरो से हमारे तीनों खत्म, हमारा हो गया सात, सात के इक्कीस, सात के इक्कीस और दो तेईस। उत्तर कितना आ गया तेईस सौ सत्रह। कौन सा ऑप्शन है भाई, ऑप्शन नंबर ए। आओ कहीं घूमने चले, आओ तुम्हें तुम्हारे सपनों के मकाम तक ले चले। <clears throat> ठीक है, समझ में आ गया भाई। आज ये नेक्स्ट क्वेश्चन फिर एक और उड़ाने वाला सवाल है यहाँ पर, फिर से हल्का सवाल, प्यारा सवाल कि चौबीस हजार रुपए पर दस परसेंट की दर से तीन वर्षों में ब्याज हमारा ज्ञात करें। भैया इतना हल्का सवाल, इतना प्यारा सवाल, आप मुझे ये बता दीजिए रेट हमारा कितना है भाई, दस परसेंट है, समय हमारा कितना है, तीन साल है, मूलधन हमारा कितना है, चौबीस हजार है। धरती पर इससे आसान भी कोई सवाल है बताओ, नहीं ना। तो दस परसेंट के हिसाब से तीन साल ब्याज कितना, तैंतीस पॉइंट एक परसेंट, यानी इस पैसे का इतना परसेंट निकालना है। तो क्या बोलोगे, बोलोगे गुरुजी चौबीस हजार जो है वो मूलधन है, यानी कितने का मान है, सौ का मान है, कितने का निकालना है, तैंतीस पॉइंट एक का मान निकालना है, खत्म हो जाएगा नीचे जीरो, तीन जीरो से तीन जीरो खत्म। ठीक है, मल्टीप्लाई कर लेंगे, चौबीस का एक गुना चौबीस का चार दो पास में, चौबीस तीन बहत्तर दो छिहत्तर का छः सात पास में, चौबीस तीन बहत्तर और मेरे भाई सात यहाँ कितना सेवन नाइन सिक्स फोर, ठीक है, सॉरी सेवन नाइन फोर फोर आएगा ना, एक बार देख लेते हैं दोबारा से मल्टीप्लाई करके। यहाँ पे चौबीस का एक गुना चौबीस का चार दो, चौबीस तीन बहत्तर और दो छिहत्तर, एक बार क्या लिखा, चौबीस में चौबीस चार दो बहत्तर दो चौहत्तर का चार मेरे भाई सात पास में, और चौबीस थी कि बहत्तर सेवन नाइन फोर फोर आएगा हमारा। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है भाई? ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट आंसर है। आ जाओ चलो, यूपी के जेल वार्डन 2020 का एक प्यारा सा सवाल। यहाँ देखिए जेल वार्डन में छोटू सा क्वेश्चन पूछा गया, और क्या क्वेश्चन पूछा गया जरा पढ़िए। क्वेश्चन में यहाँ पर कहा गया कि हरीश जो है भैया क्या कह रहा है, तो हरीश एक पूंजी निवेश में सोलह हजार रुपये का निवेश करता है, दस परसेंट वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज के रूप में निवेश करता है। तीन वर्ष के अर्थ में हरीश द्वारा प्राप्त राशि कितनी होगी। अब हमसे अमाउंट पूछा है, हमसे ब्याज नहीं पूछा। फर्क है दोनों सवालों में, पीछे वाले में। यहाँ पर क्या बोला, हरीश नाम का व्यक्ति इतना रुपया निवेश कर रहा है, रेट हरीश का कितना है, दस परसेंट का है, समय हमारा कितना है, तीन साल का है, नो ब्याज ओनली अमाउंट, सिर्फ यहाँ पर मिश्रधन पूछा कि तीन सालों के बाद में उसे यहाँ पर कितना मिलेगा। अब जो लोग मेरे साथ सेशन में शुरू से जुड़े हुए हैं उनको अच्छे से पता है दस परसेंट का तीन सालों का ब्याज कितना बनता है, तैंतीस पॉइंट एक। और जो नहीं जुड़े तो कल से टाइम से जुड़ा करो मेरे साथ रात साढ़े आठ बजे। और जो वीडियोस हमने इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन में करवा दिए भाई, उसको देख लेना है, कंप्लीट कर लेना है अच्छे तरीके से, ठीक है। और वीडियो को आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं, बस पंद्रह हज़ार लाइक अब तक पहुंचा दिए होते, बताइए कहना पड़ रहा है। हम पढ़ाने में यहाँ लगे पड़े हैं, आप लोग लाइक भूल जाते हैं, फिर हमको बार बार आके बोलना पड़ता है। पहुंचाइए जल्दी से पंद्रह हज़ार, तभी हम आगे बढ़ेंगे। पहुंचाइए जल्दी से। हाँ गुरुजी बेस्ट हैं, गुरुजी ये हैं, गुरुजी वो हैं, वीडियो में लाइक नहीं करना है। बहुत बढ़िया, जल्दी पंद्रह हज़ार प्लस पहुंचाइए फटाफट। बोलना नहीं पड़ता ना, कर देते खुद से, बताइए। आइए जल्दी से। तो आ जाइए यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया, तो कहा गया सर देखिए ये जो दिया गया है यहाँ पर चौदह हज़ार हमारा क्या है, तो चौदह हज़ार हमारा मूलधन है। तो मूलधन है मतलब कितने का मान है, तो सौ का मान है। और हमसे पूछा क्या गया है, तो अमाउंट, अमाउंट का मतलब प्रिंसिपल और जमा ब्याज। तो दस परसेंट के हिसाब से तीन सालों में जो ब्याज होगा वो हमारा कितना होगा, तैंतीस पॉइंट एक, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो बोलेंगे सर ये चौदह हज़ार कितने का मान है, तो सौ का मान है, और यहाँ पर ये कितने का मान हो जाएगा, तो एक सौ तैंतीस पॉइंट एक का हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर नीचे हमारा जीरो आ जाएगा, दो और एक से ख़त्म पूरा का पूरा बाजार, ठीक है। चौदह एकम चौदह, चार एक पास में चौदह तीन बयालीस, एक तैंतालीस का तीन चार पास में चौदह तीन बयालीस, ठीक है। और बयालीस चार छियालीस का छः चार और चौदह एकम चौदह चार अठारह, one eight six three four. क्या किए हम यहाँ पे, एक सौ तैंतीस पॉइंट एक ही तो है ना, हरीश ने एक पूंजी, अच्छा सोलह हजार है क्या प्रिंसिपल, चलो कोई बात नहीं, तो सोलह हजार है तो आप सोलह हजार यहाँ पर कर लो भाई, हमें तो चौदह हजार लगा तो हम चौदह हजार लेके डेटा बना रहे थे, ठीक है, कोई बात नहीं, सोलह हज़ार आप यहाँ पर कर लीजिए। चलिए सोलह से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, हालांकि सोलह से यूनिट डिजिट दो दो है यहाँ पे, हम यहाँ पर डिजिटल सम भी प्रयोग कर सकते हैं, बट कोई बात नहीं, मल्टीप्लाई कर लो। सोलह इंटू एक सोलह, छः एक पास में अड़तालीस एक उनचास का नौ, चार पास में अड़तालीस, ठीक है, और चार बावन दो पाँच पास में, और सोलह एकम सोलह पाँच इक्कीस, two one two nine six, which option, option number B for Baahubali, ठीक है, ध्यान रखना है। चलो तो छोटी छोटी बातों का हमें ध्यान रखना है परीक्षा में जो हमारा पूछा गया है। अब आ जाओ यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एक प्यारा सा सवाल यहाँ पे, सारे कांस्टेबल कांस्टेबल निकाल दिए, constable, jail warden, Chandigarh, Haryana, मतलब सारे यहाँ पे, ठीक है। पंद्रह नंबर सवाल क्या कहा गया पढ़ो, एक धनराशि तीन वर्षों के लिए साढ़े बारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर उधार दी गई थी, यदि धनराशि का वर्तमान मूल्य इतना है तो कितने धनराशि उधार दी गई थी, ये पूछा गया। अब सबसे पहली बात, सेशन के शुरू में एक बात बताए थे, याद है क्या बताए थे कि अगर हमारा जो रेट है, अगर एक नॉर्मल परसेंट है, दो चार पाँच छः ऐसा वाला परसेंट है भाई, तो सक्सेसिव लगाते हैं, लेकिन अगर दशमलव वाला है, फ्रैक्शन वाला है और ऐसा कोई मेरे भाई परसेंट है तो हम वहाँ पर रेशियो का प्रयोग करते हैं। आप इस यहाँ पर परसेंटेज को देखिए कैसा है, तो दशमलव वाला कौन सा प्रयोग करेंगे, तो मेरे भाई यहाँ पर रेशियो, यानी असल में मेरे को बोला गया कि एक पैसा है जिसको मैंने साढ़े बारह परसेंट के रेट पर दिया है, ठीक है, और उसके बाद में यहाँ बोला गया present value after three year, तीन सालों के बाद में यदि वो इतने का है तो वो शुरू में कितने का था। यानी कहने का मतलब यहाँ पर क्या है, प्रिंसिपल का अता पता नहीं है, रेट का जो अता पता है वो साढ़े बारह का है, समय जो हमारे पास में है वो हमारे पास में तीन साल है, अमाउंट जो दिया गया है ना वो अमाउंट हमारा कितना है तो तेरह हज़ार आठ सौ इक्यावन है। तो भैया बताओ यहाँ पर क्या होगा। हमने कहा गुरुजी धरती का सबसे आसान क्वेश्चन है, साढ़े बारह का मतलब कितना होता है, एक बटे आठ होता है, ठीक है। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे प्रिंसिपल, और यहाँ क्या लिखेंगे अमाउंट, रेशियो मेथड लगाएंगे क्योंकि रेट ऐसा है, ठीक है। अब यहाँ देखो, यहाँ पर पैसा हमारे पास में कितना है आठ, आठ में एक का ब्याज जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा नौ। कितने साल की बात है, तीन साल की, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा तीन साल और यहाँ भी हमारा हो जाएगा तीन साल। आठ का क्यूब हमारे पास में कितना है पाँच सौ बारह और नौ का क्यूब हमारे पास में कितना है सात सौ उनतीस। ये हमारा क्या है अमाउंट और ये हमारा क्या है प्रिंसिपल। अब जरा सवाल में देखो किसका मान दिया गया है। सवाल में बोलोगे तेरह हजार आठ सौ इक्यावन दिया गया है, यानी ये किसका मान है तो अमाउंट का है, यानी कितने का मान है तो सात सौ उनतीस का है, और कितने का पता करना है भाई पाँच सौ बारह का, तो गुना किससे करेंगे पाँच सौ बारह का यहाँ पर।
ठीक है, बस यहाँ पर जिसकी वैल्यू दी गई होती है उससे भाग करते हैं, जिसका मान पता करना होता है उससे गुना करते हैं। तो जरा बताइए यहाँ पर इसको काट करके ये कितनी बार में कटेगा? उन्नीस बार में हमको लग रहा है, मेरा दिल कह रहा है, पूछिए क्यों, एक बार में कटेगा नौ नौ इक्यासी होता है। आप ऐसे मल्टीप्लाई करके देखो, उन्नीस का नौ गुना कितना होता है मेरे भाई, आप एक बार काट करके देखिए, काटिए ना मिश्रा जी, काट के देख का ही नहीं रहे हैं, सोच रहे हैं एकदम, कैलकुलेशन कब तेज होगा आपका बताइए, कसम देना पड़ेगा आपको उसका, तभी कैलकुलेशन तेज होगा। बताओ, कह रहे हैं उन्नीस बार में काट के चेक करो, एक बार में जा रहा है, नौ बार में जा रहा है, बैठे हुए महाराज। ठीक है, उन्नीस का नौ गुना हमारा कितना हो गया जल्दी से बताइए, बोलेंगे एक सौ इकहत्तर का एक सत्रह पास में अपना रख लो, उन्नीस का दो गुना अड़तीस और यहाँ पर सत्रह कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे सर पचपन का पाँच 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 में रहेगा, उन्नीस का सात गुना और पाँच गुना मेरे भाई बिल्कुल सही है, टेंशन की बात ही नहीं है। देख रहे हैं कितना बड़ा कैलकुलेशन उड़ा दिए के बारे में, उन्नीस बार में काट दिए मिश्रा जी। ठीक है, तो उन्नीस इंटू दो हमारा अड़तीस का आठ तीन पास में, यहाँ पर उन्नीस एकम उन्नीस तीन बाईस का दो, दो पास में, पंचानवे और दो संतानवे, पूरा यूपी जान गया मिश्रा जी आपको, समझ लीजिए। Option number D for Devsena. हालांकि देखो हम कैलकुलेशन नहीं भी करते ना तो भी हमारे पास व्यवस्था थी यहाँ डिजिटल सम लगाने की या कोई और काम करने की, ठीक है, बट कोई दिक्कत नहीं, काट लिया करो यार, क्या फर्क पड़ता है। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे अगला सवाल बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर क्या कहा गया। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया, सोलह नंबर सवाल क्या बोला गया, पढ़िए, बड़ा ही प्यारा सवाल। जी हाँ बिल्कुल, देवसेना भी हो सकता है, चलो कहीं घूमने चले भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। एक निश्चित राशि दो वर्षों में बीस परसेंट प्रति वर्ष की दर से, अब बाबू तुम्हारा लेवल थोड़ा थोड़ा हम बढ़ा रहे हैं, ये बात का ध्यान रखना। अब गाड़ी उड़ान भर चुकी है, अब रफ्तार बढ़ानी बाकी है, बहुत बेसिक करा दी अब तक यहाँ से, अब थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं और लेवल भी बढ़ाते हैं। तो एक निश्चित राशि दो वर्षों में बीस परसेंट प्रति वर्ष की दर से सात हजार सात सौ छिहत्तर रुपया ब्याज वार्षिक चक्रवृद्धि अर्धवार्षिक रूप से संयोजित ब्याज की समान दर पर डेढ़ वर्ष समान राशि कितनी होगी? समझ में आया? नहीं होता भी है ऐसा, कई ऐसे सवाल होते हैं शुरू से अंतिम तक पढ़ते पढ़ते दिमाग में खराब हो जाता है, क्या दिया है क्या नहीं दिया। अब दोबारा पढ़ते हैं अंग्रेजी में थोड़ा बढ़िया से कि an amount of a certain sum in two year at twenty percent per annum is इतना, यानी आसान भाषा में कहें मेरे पास कोई पैसा था बीस परसेंट के दर से, कितने के दर से, बीस परसेंट के दर से दो सालों में कितने का अमाउंट बन गया, सात हजार सात सौ छिहत्तर। ये अमाउंट है, समझ रहे हैं बात को लेकर, ये वो अमाउंट है, वो मेरे भाई मिश्र धन है यहाँ पे। फिर कहा गया what will be the amount of the same sum in one whole one by two year at a same rate of interest compounded half yearly. लो भैया तगड़ा सवाल दे दिया यहाँ पे।
मतलब पता है क्या बोला, बोला देखो भाई बात ऐसा, सुनो तुम तुम सुनो सारा समझो, यहाँ पे हम हैं तो काहे ला परेशान होते हो, डर के भागने लगते हो सब पहले, बाप रे इतना टफ क्वेश्चन करवा रहे हैं, आएगा कि नहीं आएगा, अरे पूछा हुआ है कांस्टेबल के पेपर में आएगा नहीं आएगा, क्या क्या बात है, 2023 का है सवाल, आ सकता है, एक आधा घुमाएगा नहीं क्या एग्जामिनर, लल्लू पल्लू सवाल ही देगा। हर चैप्टर के आसान और हर चैप्टर के मुश्किल सब करके जाओ यहाँ पे, क्या पता किसी के शिफ्ट में सीआई आसान आ जाए तो परसेंटेज मुश्किल, और किसी में परसेंटेज आसान आ जाए तो सीआई मुश्किल। तो अपने आप को काहे ला कंफर्ट जोन में रख रहे हो, पढ़ो ना जब हम पढ़ा रहे हैं तो। हम तीन घंटा में नहीं थक रहे हैं, तुम एक सवाल में थक जा रहे हो, यही तुम्हारा हौसला है। मतलब यहाँ पर ये बताओ, इतना ही सोच के रखा है तुम अपनी, इतनी ही मजबूती अपने मन की तुम्हारी इच्छा शक्ति है, बताओ नहीं है ना, तो पढ़ो फिर हम पढ़ा रहे हैं। ईयरली में बोला गया कि देखो भैया तुम एक पैसे को 20% के रेट से जब तुम देते हो कितने सालों के लिए, दो सालों के लिए, तो वो बेचारा जो अमाउंट बनता है ना, देखो मैं यहाँ पर शॉर्ट में लिख देता हूँ, जब आप किसी पैसे को 20% के हिसाब से दो सालों के लिए देते हो भाई, तो जो हमारा अमाउंट बनता है वो बनता है ट्रिपल सेवन सिक्स करके, ठीक है। अब अगर हम उसी पैसे को, बोला गया कि यहाँ पर उसी पैसे को अगर हम उसी रेट पर दें, यानी यहाँ पर वही 20% पर मेरे भाई दें, लेकिन यहाँ रेट जो रहेगा, समय जो रहेगा वो आधा रहेगा, तो हमारा अमाउंट कितना बनेगा। अब दोनों सवाल आपको क्लियर हुआ, यानी यहाँ पर पैसे में ईयरली देने की बात हो रही थी और यहाँ पर पैसे को किस में देने की बात है, हाफ ईयरली बात है। यहाँ 20% के हिसाब से दो सालों में जब आप दे रहे हैं ना, तो इतने का अमाउंट बन रहा है, और यहाँ पर जब आप 20% को डेढ़ सालों के हिसाब से देंगे तो कितने का बनेगा। हम भैया बाद में गया सब कुछ, पहले तो हम ब्याज अपना निकाल के रख लेते हैं यहाँ पे कि ब्याज हमारा कितना है। तो अगर हम यहाँ ब्याज की बात करते हैं तो हम यहाँ ब्याज बोलेंगे 20% के हिसाब से दो सालों का ब्याज, तो 20% के हिसाब से दो साल हमारा कितना हो जाएगा, 44%, ठीक है। अच्छा, हाफ ईयरली में सीधा इसे ब्याज निकाल देंगे, नहीं करेंगे। हाफ ईयरली में रेट क्या होता है, आधा, तो बताइए जल्दी से मिश्रा जी, रेट क्या हो जाएगा, आधा, और समय हमारा डबल, तो डबल कितना, तीन, यानी कितना हो जाएगा, तैंतीस पॉइंट एक, ठीक है। अब समझिए इस बात को लेकर यहाँ पे ये किसका वैल्यू है, ब्याज का है कि अमाउंट का है, अमाउंट। तो डिवाइड भी किससे करेंगे, अमाउंट से ही करेंगे। तो आ जाओ मेरे भाई, हम बोलेंगे गुरुजी यहाँ पर ये ट्रिपल सेवन सिक्स जो है ये क्या है, अमाउंट है। अमाउंट का मतलब प्रिंसिपल जमा ब्याज। प्रिंसिपल कितना था तो सौ था, और ब्याज कितना था तो चौवालीस था, यानी सौ प्लस चौवालीस का मान है। और पता क्या करना है, पता क्या करना है, अमाउंट। अमाउंट का मतलब प्रिंसिपल जमा ब्याज, तो प्रिंसिपल कितना है भाई सौ, और ब्याज कितना है तैंतीस पॉइंट। हम एक एक लाइन क्यों लिखते हैं, अब समझ में आया, ये क्लियर हो यहाँ पे, भेजे में जाए, दिमाग में जाए यहाँ पे।
इसीलिए एक एक लाइन का वर्णन करते हैं, नहीं तो हम उड़ा के कब तक सवाल बना दिए होते और आगे बढ़ गए होते, लेकिन उससे हमको समझ में आता ना यार, ठीक है, आपको क्या समझ में आता? हमने अपनी नौकरी निकाल ली, इंस्पेक्टर बन गया, बनाने वाले हैं, बनाते हैं, तो इसीलिए अब आपको समझाना है यहाँ पे, तो समझाना है तो तरीके समझने पड़ेंगे कि सर इस रेट से इतने समय का हमारा ये ब्याज है, इस रेट से इतने समय का ये ब्याज है, जो दिए हैं सर अमाउंट है तो अमाउंट से डिवाइड करेंगे, और जो पता करना है वो अमाउंट पता करना है तो अमाउंट से गुना करेंगे। लीजिए आपकी इच्छा है सरकार यहाँ डिजिटल सम लगाओ, जो करना है करो, हालांकि नियरेस्ट दिया गया है तो नियरेस्ट का मतलब है कि अप्रोक्सीमेट वैल्यू है, तो डिजिटल सम मत लगाना, नहीं तो लपेटे में आ जाओगे, ठीक है। बोलोगे सर ये चौवालीस कैसे आया? बाबू बहुत सिखा दिए तुमको हम सक्सेसिव सिखाना, बीस परसेंट के हिसाब से दो सालों का तो सक्सेसिव आ जाना चाहिए तुमको निकालना कि कैसे होता है फोर्टी फोर, ठीक है। शुरू से हमारे साथ जुड़े रहते तब तक लपेट दिए रहते तुम भी, ठीक है। इसीलिए कहते हैं क्लास में टाइम पर आया करो। क्लास की टाइम कितने बजे है ज़रा एक बार सभी कमेंट बॉक्स में लिख के बताना, तभी हम आगे कैलकुलेशन करेंगे। बताओ ज़रा एक बार क्लास की टाइमिंग बताई जाए, एक बार बताइए आप लोग कितने बजे से हमारी क्लास चलती है, बताइए ज़रा। बहुत शानदार, साढ़े आठ, साढ़े आठ, साढ़े आठ, ठीक है, कितना है? साढ़े आठ है, बहुत अच्छी बात है, सभी को पता है। चलो हमारे मैराथन का भी नाम पता होगा, साढ़े आठ बजे इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन, समझ रहे हैं, साढ़े आठ बजे इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन। और हमारा नाम पता है कि नहीं पता है? चलो हमारा नाम क्या है वो बता दो कमेंट बॉक्स में। <laughs> हमारा नाम भी पता है ना भाई, बोलो। <laughs> या वो भी ऐसे ही, चलो सर थंबनेल बढ़िया दिख गया, पढ़ा बढ़िया रहे हो तो पढ़ना शुरू कर दिए हैं। <laughs> चलो हमारा नाम भी लिख के बता दो थोड़ा। <laughs> हाँ, साढ़े आठ बजे इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन, ठीक है, बढ़िया है, बहुत शानदार, बढ़िया। चलिए बच्चों को नाम भी पता है, बहुत बढ़िया बात है, जिनको नहीं पता वो इसी बहाने जान जाएंगे। राजा बाबू नाम नहीं है बाबू, ठीक है ना, राजा बाबू यहाँ पे वही नाम से उसको ही बुलाते, वही नाम से हमें बुला रहे हो, शर्म नहीं आ रही है तुम्हें? बताओ। Triple seven six divided by कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर यहाँ पे, और यहाँ कितना हो जाएगा तो मेरे भाई one thirty three point one. अब मेरा मानना यहाँ पर ये है, हालांकि सारे ऑप्शन में कम है, नहीं तो एक रहता ना तो उड़ा देते ही जिनने। अब आ जाइए यहाँ पे, अगर हम इसको काट के देखें तो वन फोर्टी फोर से नौ से कटेगा, सात के इक्कीस सौ सत्ताईस नौ से कटेगा, तो नौ से काटेंगे सोलह बार में, और नौ से काटेंगे नौ अठे बहत्तर, नौ छक चौवन, नौ छक छत्तीस, ठीक है। अ, अभी भी तो ये 9 से कट रहा है, लेकिन ये नहीं कटेगा ना हमारा। हम 4 से काट सकते हैं 4 बार में, और 4 से काट सकते हैं मेरे भाई 2 बार में, 1 बार में और 6 बार में। अब यहाँ पर और आगे क्या करना होगा, तो मल्टीप्लाई करके 4 से भाग करो, लेकिन 8 से भी तो काट सकते हैं, 16 से भी काट सकते हैं ना मेरे भाई। यहाँ पर ये पूरा का पूरा 16 से उड़ा दो, ठीक है। अगर आप यहाँ देखोगे तो बोलोगे सर 16 से पूरा उड़ाइए ना, 5 बार में 80 और 4 बार में 64, तो लीजिए भाई मल्टीप्लाई करिए, चौवन का एक गुना चौवन चार पाँच पास में, चौवन का तीन गुना एक सौ बासठ और पाँच हमारा वन सिक्सटी सेवन सात सड़सठ सोलह पास में, चौवन तीन एक सौ बासठ, एक सौ बासठ, एक सौ अड़सठ, वन सेवेंटी एट का एट मेरे भाई 17 पास में यहाँ पे, और चौवन और सात इकसठ इकहत्तर यहाँ पे इतना आ जाएगा एक दशमलव छोड़ के, seven one eight seven point four. क्या बात है Mishra ji, option number 1 correct answer. भैया कैलकुलेशन करना पड़ेगा नहीं तो कहानी खत्म है। तो समझ गए ना मेरी बात को, यहाँ पे क्या कहा गया है, जो दिया गया है वो अमाउंट की वैल्यू, और यहाँ पर जो पता करना है वो भी अमाउंट है। आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, 17 नंबर सवाल यहाँ पे, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एक छोटू मोटू प्यारा सा लवली क्वेश्चन, बताइए जल्दी से उत्तर। एक निश्चित धनराशि पर 3 वर्षों के लिए 8% प्रतिवर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज इतना है, उसी राशि पर 4 वर्षों के लिए 10% प्रतिवर्ष के साधारण ब्याज क्या होगा। अब अभी तक हमने आपको 2 सालों का ब्याज निकालना सिखाया कि आप चाहो तो 2 साल का रेशियो मेथड से कैसे निकाल सकते हो, और आप चाहो तो मेरे भाई 2 साल का सक्सेसिव से कैसे निकाल सकते हो। अब हम आपको बताते हैं कोई भी यहाँ पर रेट है तो उसका 3 सालों का ब्याज आप कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आप सक्सेसिव सीखेंगे वो किसका सीखेंगे, 3 साल। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग यहाँ पे, ये बहुत ज़रूरी है, ये सीखना बहुत ज़रूरी है मेरे भाई। तो आज ये यहाँ पर सक्सेसिव सीखना बहुत ज़रूरी है, कितने का, तो फॉर यहाँ पर 3 इयर्स का। देखो दो तरीके हैं मेरे भाई यहाँ पे, हम आपको पहले तरीका नंबर 1 बताते हैं, आप लोग नोट करना और बढ़िया लगे फिर तरीका नंबर 2 भी सीखना। जैसे मानो यहाँ पर पहले साल का रेट हमारा कितना है, 10% है, दूसरे साल का रेट हमारा कितना है, 20% है, और तीसरे साल का रेट हमारा कितना है मेरे भाई, 30% है। तो यहाँ पर हम इनका ब्याज कैसे निकालेंगे, तो देखिए जैसे मान लीजिए कि हमारे पास ये 3 टीमें हैं और ये 3 टीमें खेल रही हैं और मुझे इसमें से एक को विजेता घोषित करना है, तो मैं क्या करूँगा, तो पहले यहाँ पर इन दो लोगों को भिड़ाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। या यहाँ पर एक काम करो ना, 10 20 30 को आप यहाँ पर, चलो ठीक है 10 20 30 मतलब चलो ठीक है कर दिया तो कर दिया। पहले यहाँ पर इन दो लोगों को लड़ाओ, तो पहले इन दो लोगों को लड़ाओगे तो इनका सक्सेसिव निकालो तो क्या हो जाएगा, 10 हो जाएगा, फिर यहाँ 20 हो जाएगा, और फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो 10 इंटू बीस बट्टे में 100 हो जाएगा मेरे भाई। यहाँ पे क्लियर है यहाँ पर ये बात, कोई दिक्कत की बात है। तो पहले हमने क्या किया, इनका सक्सेसिव लगाया, तो 30 और 2 हमारा कितना हो जाएगा, 32% हो जाएगा। इनका सक्सेसिव कितना है तो 32% है। यानी पहले हम इन दो टीमों को लड़ाएंगे और उसके बाद में जो इसका विजेता आएगा उसको हम यहाँ पर इसके साथ में कोलैबोरेट करेंगे। तो यहाँ पर अब इसके साथ में कोलैबोरेट करो, तो अब अगर इसके साथ में कोलैबोरेट करेंगे तो ए प्लस बी का हमारा इतना हो गया। अब इन दोनों का कोलैबोरेशन कैसे होगा, तो बोलोगे सर 32, फिर हमारा हो जाएगा 30, और फिर उसके बाद में क्या हो जाएगा, तो 32 इंटू तीस बट्टे में मेरे भाई 100 यहाँ पे, ठीक है। कोई दिक्कत की बात है तो बताओ। 32 और 30 हमारा कितना हो गया, तो बोलोगे सर 62 हो जाएगा यहाँ पे, और 96 का 10 से डिवाइड करेंगे तो 9.6 हो जाएगा, यानी कुल मिलाकर 71.6%। तो ये हमारा मेरे भाई क्या आ गया, तो सीधा सीधा ब्याज आ गया कि सर हम यहाँ पर कभी भी किसी भी 3 सालों का जो ब्याज है वो निकाल सकते हैं। और कैसे निकाल सकते हैं, तो हम यहाँ पर जो है पहले दो का हम सक्सेसिव लगाएंगे और बाद में जो भी रिजल्ट आएगा उसको तीसरे के साथ में कोलैबोरेट करके अपना आंसर लेकर आ जाएंगे। अगर यही तरीका है तो हम आपको एक रेट देते हैं, आप ज़रा उस रेट के ऊपर में मेरा आंसर बता के दिखा दीजिए। तो आप यहाँ पर बोलेंगे सर देखो रेट ले लो मेरे से, मान लो यहाँ पर मान लो कि एक रेट हमारा 10% है, दूसरा हमारा मेरे भाई 5% है, और तीसरा हमारा कितना हो जाएगा, तो तीसरा हमारा 20% हो जाएगा। जल्दी से मेरे भाई यहाँ पर जो है इन तीनों के कारण जो ब्याज आ रहा है बताइए, कैलकुलेट करके बताइए कितना आएगा। बताओ। पहले साल का ब्याज 10%, दूसरे साल का ब्याज 5%, तीसरे साल का ब्याज 20%, 3 सालों में मुझे कितने ब्याज की प्राप्ति होगी? <clears throat> Like करते रहेंगे दोस्त, वीडियो को लाइक करते रहेंगे, ठीक है, बिल्कुल मेरे भाई लाइक करते रहेंगे। यहाँ पे बताओ कितना आ गया, हम्म 38.6। चलिए बहुत बढ़िया बात है, 38.6 बच्चे बता रहे हैं। आप भी बताओ मेरे भाई यहाँ पर, तो बोलोगे सर पहले यहाँ पर दोनों का सक्सेसिव लगाना है, 10 और 5 का सक्सेसिव कितना होगा, तो बोलेंगे सर ए हो जाएगा प्लस हमारा बी हो जाएगा और प्लस हमारा A into B upon hundred. हालांकि ये बच्चों वाले हरकतें मत किया करो, अच्छा नहीं लगता। यहाँ पर सीधा कह सकते हो सर पहले दोनों को मल्टीप्लाई करिए तो 50 आ जाएगा और एक बार दोनों को जोड़ दीजिए तो यहाँ 15 आ जाएगा, यानी इन दो लोगों का सक्सेसिव हमारा इतना है। और अब हमें इस सक्सेसिव को इसके साथ में कोलैबोरेट करके अपना उत्तर देना है। तो अब हमारा आंसर मेरे भाई कितना आएगा, तो बोलोगे सर देखो यहाँ पर सक्सेसिव लगाओ, तो यहाँ पर सक्सेसिव लगाओगे तो क्या बोलोगे, तो बोलोगे सर 15.5, उसके बाद में प्लस हमारा कितना हो जाएगा तो 20 हो जाएगा, तो यानी ए प्लस बी उसके बाद में प्लस हमारा यहाँ पर ए हो गया इंटू हमारा बी हो गया और डिवाइडेड बाई कितना हो गया तो 100 हो गया यहाँ पे।
तो 20 से हमारा कितनी बार में, 5 बार में, और 5 से कितनी बार में, 3.1 बार में। तो अगर हम बात करेंगे तो बोलेंगे सर 20 और ये हमारा 35.5 था, उसमें हमने 3.1 जोड़ दिया तो ये हमारा 38 पॉइंट कितना हो गया, 6 हो गया। कितना आएगा सर, 38.6 आएगा। कौन सा ऑप्शन 38.6 आएगा। अब ये हमने एक तरीका आपको बताया कि आप इस तरीके से मेरे भाई जो है वो हम निकाल सकते हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है बात। यहाँ पर ये आपका एक तरीका है कि पहले दो का सक्सेसिव लगाओ फिर इसका। अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि आप इन्हीं दोनों का सक्सेसिव लगाओ, आप 10 20 का सक्सेसिव लगा के फिर 5 के साथ कोलैबोरेट कर लो, 5 20 का लगा के 10 के साथ में कर लो। आपकी जिसके साथ में इच्छा बने, जिसके साथ में ट्यूनिंग बने, आप उन दो का सक्सेसिव निकाल के तीसरे के साथ कर लीजिए कोलैबोरेट। अब सिर्फ यही वे नहीं है, मैंने आपसे क्या कहा था, ये मेथड नंबर 1 है। अब उसके बाद में मेथड नंबर 2 भी हम आपको बताते हैं कि मेथड नंबर 2 क्या होता है, और फिर उसके बाद हम आपको शॉर्ट में भी करना सिखा देंगे कि 3 सालों के ब्याज को विद इन सेकेंड्स कैसे निकालते हैं। यकीन मानो मेरे भाई, विद इन सेकेंड्स कैसे निकालते हैं आप वो भी सीख लेंगे। तो 3 सालों वाले केस में हमारा क्या है, तो पहला हो जाएगा हमारा ये फॉर्मूला ए प्लस, जैसे 2 सालों का फॉर्मूला पता है ना, 2 सालों का कितना होता है, तो A plus B plus A B upon hundred में मेरे भाई। तो वैसे ही यहाँ पर जो है 3 सालों का भी हम आपको बता देते हैं कि यहाँ पर 3 सालों का भी आप यहाँ पर कैसे करेंगे। पीछे वाले क्वेश्चन में एक बच्चा कहता है 0.05 होगा। क्यों होगा मेरे भाई 0.05? यहाँ पे बिल्कुल हमने सही लिखा है, कहीं कोई पैसे कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप जो है यहाँ पर शुभम सिंह गलत समझ रहे हैं, हमने सही लिखा है। तो यहाँ पर 3 सालों का जो फॉर्मूला होगा वो हो जाएगा हमारा A plus B plus C, फिर उसके बाद में यहाँ पर हो जाएगा ए बी प्लस हमारा हो जाएगा बी सी प्लस हमारा हो जाएगा ए सी, और डिवाइडेड बाई कितना, तो डिवाइडेड बाई यहाँ पर 100, और प्लस हमारा कितना हो जाएगा, तो ए बी सी और डिवाइडेड बाई यहाँ पर हो जाएगा मेरे भाई 10,000। बस आपको ये याद रखना है। बोलोगे सर नहीं याद होगा, कोई बात नहीं, हम ऑल्टरनेट सॉल्यूशन यहाँ दिए हैं आपको, ये नहीं बोल रहे हैं कि ये करना ही करना है, हम एक ऑल्टरनेट आपको दे दिए कि भैया अगर किसी बच्चे को यहाँ पर ये फॉर्मूला याद है तो वो सक्सेसिव निकाल सकता है, कोई परेशानी की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे मानो पहले साल का ब्याज हमारा 2% है, दूसरे साल का ब्याज हमारा 3% है और अगले साल का ब्याज हमारा 4% है। अब दो तरीके हैं हमारे पास में, एक वो जैसे मैंने सिखाया, इन दोनों को पहले कोलैबोरेट करो और तब यहाँ पर इसके साथ में करो, तो दो इंटू तीन छः हो जाएगा यानी जीरो छः, और दो प्लस तीन हमारा हो जाएगा पाँच। अब ये हमारा आ गया। अब इसका मेरे भाई इसके साथ में कोलैबोरेशन होगा, तो इसका इसके साथ में कोलैबोरेशन होगा तो कैसे करेंगे, तो बोलेंगे सर यहाँ पर यह हो जाएगा हमारा ए का काम करेगा, सर ये हमारा किसका काम करेगा, बी का, और फिर यहाँ पर हमारा ए इंटू बी अपॉन में कितना हो जाएगा, तो 100 हो जाएगा। यहाँ पे अगर हम जोड़ेंगे तो बोलेंगे सर ये 9.06 है, उसके बाद में यहाँ पर जो है 506 का 4 गुना, तो बोलोगे सर यहाँ पर हमारा हो जाएगा 0 पॉइंट, देखो यहाँ पे डायरेक्ट मैं लिख रहा हूँ भाई 0.2024 यहाँ पे, सीधी सीधी बात भाई मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ कैलकुलेशन में ताकि आपको पकड़ में आ सके। तो बोलोगे सर 9.2624। अब ये हमारा एक तरीके से आया है, आया है कि नहीं आया बोलो जल्दी से। और ये किससे आया, पहले दो का सक्सेसिव लगा दिया, फिर उसको तीसरे के साथ में कोलैबोरेट किया तो हमारा आया। अब मैं इसी को मेरे भाई फॉर्मूले से बनाता हूँ, इसी को मेरे भाई किससे बना रहा हूँ, फॉर्मूले से बना रहा हूँ। तो अगर मैं यही फॉर्मूले से बनाऊंगा तो पहले यहाँ पर क्या है, सबको जोड़ दो, ए प्लस बी प्लस क्या करेंगे सी। आप देखो यहाँ पर कितना आएगा, A plus B plus C, दो और तीन पाँच, पाँच और चार कितना हो जाएगा तो नौ हो जाएगा, ठीक है। फिर ए बी दो इंटू तीन कितना हो जाएगा छः, फिर बी सी तीन इंटू चार हमारा कितना हो जाएगा बारह, फिर उसके बाद ए सी यानी दो इंटू चार हमारा कितना हो जाएगा आठ, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा तो बोलोगे सर सौ हो जाएगा। प्लस यहाँ पर तीनों को मल्टीप्लाई, चार इंटू तीन बारह इंटू दो चौबीस, तो यहाँ कितना हो जाएगा चौबीस बटे कितना मेरे भाई दस हजार यहाँ पे, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे तो बोलेंगे सर नौ प्लस बारह आठ बीस छब्बीस, छब्बीस बटे सौ यहाँ पे, तो छब्बीस बटे सौ का मतलब कितना होगा तो जीरो पॉइंट टू सिक्स होगा यहाँ पे। और चौबीस बटे दस हज़ार का मतलब कितना होगा zero point double zero two four. अगर मैं सबको जोड़ूंगा तो यहाँ पर आएगा nine point two six two four is the correct answer. तो आप चाहो भाई ऐसे कर लो या आप चाहे ऐसे कर लो, आपका आंसर मेरे भाई दोनों से सेम ही आना है, कोई फर्क नहीं पड़ना है। अब ये आपके ऊपर में निर्धारित करता है कि आप यहाँ पर किस तरीके से निकालते हैं। लेकिन इसमें एक शॉर्टकट हम लगा सकते हैं। इसमें शॉर्टकट मेरे भाई यहाँ पर क्या लगा सकते हैं वो ज़रा समझिए। इसमें शॉर्टकट आप यहाँ पर ये लगा सकते हैं कि यदि पहले साल, दूसरे साल और तीसरे साल का रेट सेम हो तो ये फॉर्मूला मेरे भाई एक शॉर्टकट में कन्वर्ट हो जाता है। यानी कहने का मतलब अगर पहले साल का भी रेट ए परसेंट, दूसरे साल का भी रेट ए परसेंट और तीसरे साल का भी रेट ए परसेंट, तो बड़े प्यार से यहाँ पर जो हमारा फॉर्मूला है वो तब्दील हो जाता है थ्री ए, फिर उसके बाद में यहाँ पर ए स्क्वायर में और फिर उसके बाद में मेरे भाई यहाँ पर ए क्यूब में, दोनों के लिए दो दो डिजिट। बोलोगे सर नहीं समझ में आया, हमको पता नहीं समझ में आया, हम जब तक क्लियर नहीं करेंगे कहाँ से आएगा, फिर हमारी ज़रूरत ही क्या है यहाँ पे अगर तुम सिर्फ इस फॉर्मूले से समझ गए तो। बोलो जल्दी से। एक बच्चा कहता है सर बहुत बहुत धन्यवाद, इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन के लिए मेरे मैथ्स का डर खत्म हो गया। टेंशन मत लो भाई, देखो हवाबाजी की यहाँ पर अनाउंसमेंट मेरी नहीं थी, मैंने वक्त लिया था चीज़ों को तरीके से करने के लिए और 21 दिन 21 मैराथन बहुत अच्छे तरीके से तहे मन से मैंने शुरू किया है, दिल से पढ़ा रहा हूँ मेरे भाई, नॉन स्टॉप पढ़ा रहा हूँ, घंटे घंटे पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। मैं वक्त नहीं देखता, कभी घड़ी नहीं देखता, कभी यहाँ ये नहीं देखता, अरे ठीक है ठीक है एक घंटा हो गया जल्दी से निकलो, घंटे पूरे करने हैं, यहाँ पर एक घंटे की सैलरी ले लेंगे जाके एचआर डिपार्टमेंट से, काम खत्म। भाई ऐसा कुछ नहीं रहता है, चार घंटे कंटेंट पर काम होता है, तीन से ढाई घंटे मेरे भाई टीचिंग करता हूँ बढ़िया तरीके से और दिल से यहाँ पे, क्योंकि मैं सच में चाहता हूँ कि जो बच्चे पढ़ रहे हैं ना, भगवान उन सभी का सिलेक्शन दिलाए। मेरे दिल से कामना होती है कि मेरे बच्चे जितने भी पढ़ रहे हैं, जो ऑफलाइन क्लास में ऑनलाइन में, सबका सिलेक्शन हो, भगवान सबको खुश रखें। और मैं अपने तरफ से उनके लिए क्या ऐड कर सकता हूँ, तो अपने तरफ से जो मेरा कंटेंट हो सकता है, जो मेरी टीचिंग हो सकती है मेरे भाई, मैं वो ऐड कर सकता हूँ आपके लिए। तो बस दिल से ही दुआ रहती है अपने एंड पर। मैं कभी नहीं, आप बिलीव नहीं करोगे, ये गला इतना पेन कर रहा है कि जब अपना ही सलाइवा, जब अपना ही एक तरीके से थूक कह लीजिए आपकी, जब वो अंदर जा रहा है ना, एकदम त्राही मामसा हो जा रहा है, इतना गला अंदर से छिल चुका है। तीन तीन घंटे लगातार बोलना खड़े होकर, वो मेरे भाई आसान नहीं है। कमर दर्द तो सह सकते हैं, गले का दर्द नहीं सहा जाता। और फिर सुबह उठ के फिर ऑफलाइन में पढ़ाना है, तो कोई बात नहीं, सब हो जाएगा। आप लोगों के पेपर के बाद में अच्छे से डॉक्टर से दिखा भी लेंगे, रेस्ट भी ले लेंगे, बट अभी पेपर तक कोई मजाक नहीं, पेपर तक बढ़िया से पढ़ना और पढ़ाना है, ठीक है। आपको बढ़िया से पढ़ना है, हमें बढ़िया से पढ़ाना है। अब आ जाइए यहाँ पर रेट की बात हम करें यहाँ पर, तो जैसे मानो पहले साल का रेट अगर हमारा दो परसेंट हो, फिर उसके बाद यहाँ दो परसेंट हो और फिर उसके बाद यहाँ दो परसेंट हो, तो हमारा ब्याज क्या होगा? पहले साल का रेट हमारा तीन परसेंट हो, दूसरा भी हमारा तीन परसेंट हो, तीसरा भी हमारा तीन परसेंट हो, तो क्या होगा? अगर मेरे भाई यहाँ पर चार परसेंट हो, यहाँ पर चार परसेंट हो, तो यहाँ पर चार परसेंट हो, तो क्या होगा? तो चलिए ज़रा हम इसी में कोई भी एक एग्जाम्पल उठा के जो है वो देख लेते हैं और समझते हैं। मैं आपको चार वाला ही एग्जाम्पल लेके चलता हूँ। पहले यहाँ पर कहा गया है क्यूब करने को, ठीक है। तो आप मुझे बताइए यहाँ पर चार का चार का जो क्यूब होगा वो कितना होगा? तो बोलेंगे सर चौंसठ। फिर चार का स्क्वायर हमारा कितना होगा? ठीक है, तो चार का हमारा स्क्वायर कितना हो जाएगा? हालांकि यहाँ पर थ्री ए स्क्वायर होगा, थोड़ा इसे करेक्ट कर लीजिएगा फॉर्मूले मेरे भाई। कितना हो जाएगा? तो थ्री ए स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ बोलेंगे सर देखिए चार, चार का स्क्वायर सोलह इंटू तीन हमारा कितना हो जाएगा? तो अड़तालीस हो जाएगा दशमलव मेरे भाई। चार इंटू तीन कितना हो जाएगा? बारह। आप मेरे भाई सक्सेसिव लगा लो या दुनिया का फॉर्मूला लगा लो या कुछ भी लगा लो, आप यहाँ पर इतने कम समय में उत्तर ला ही नहीं सकते जितने कम समय में आपको बता दिए। चार परसेंट का तीन सालों का ब्याज कितना होता है? Twelve point four eight six four. इतना शॉर्ट में फिर से रिपीट कर रहा हूँ, क्या किया? चार का क्यूब किया चौंसठ आया, चार का स्क्वायर इंटू तीन मेरे भाई अड़तालीस और चार इंटू तीन बारह। एक काम करें, पंद्रह पाँच वाला याद करवाए थे आप लोगों को, पाँच वाला प्रूफ करके दिखा देते हैं। आ जाओ यहाँ पर पाँच वाला भी प्रूफ करके दिखा देते हैं। पाँच हो गया, पाँच हो गया और पाँच हो गया, ठीक है। यहाँ पर पाँच का क्यूब कितना हो जाएगा? तो बोलोगे गुरुजी एक सौ पच्चीस हो जाएगा। अभी सिर्फ लिखो यहाँ पे, पाँच का स्क्वायर पच्चीस इंटू तीन कितना हो जाएगा? तो पचहत्तर हो जाएगा, ठीक है। याद रखना है यहाँ पे दो अंक रखने हैं। और पाँच इंटू तीन कितना हो जाएगा? पंद्रह। अब आप मुझे एक बात बताओ, कितने अंक हम रख सकते हैं? दो। तो सिर्फ यहाँ पर आखिरी के दो अंकों को रखेंगे और ये इधर बगल वाले में ट्रांसफर हो जाएगा। तो जब ये ट्रांसफर होगा तो हो जाएगा पंद्रह पॉइंट, ठीक है। यहाँ पर पहले पाँच होगा, यहाँ पर पहले दो होगा, ये एक पाँच में ट्रांसफर हो जाएगा, तो यहाँ पर पंद्रह पॉइंट सात छः दो पाँच is the correct answer. पंद्रह पॉइंट सात छः दो पाँच is the correct answer.
ठीक है, आ जाइए मेरे भाई यहाँ पर एक रेट और निकाल लीजिए, तीन परसेंट का निकाल लीजिए। क्या बोलेंगे तीन परसेंट पे? तीन का क्यूब कितना होता है तो सत्ताईस होता है, तीन का स्क्वायर नौ इंटू तीन कितना होता है तो सत्ताईस होता है, तीन का तीन गुना कितना होता है तो नौ होता है। लो मेरे भाई यहाँ पर इसका भी आंसर आ चुका है। ठीक है, <clears throat> आ जाओ भाई दो परसेंट का जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे हर किसी से उत्तर चाहिए कि यहाँ पर कितना होगा। ये सीख गए ना तो ब्याज निकालना सीख जाओगे, बस ये सीखना बहुत जरूरी है। ठीक है, क्या बोलोगे? बोलोगे सर यहाँ पर देखिए बहुत ही आसान तरीके से दो का, तो दो का क्यूब आठ होता है, लेकिन आठ की जगह कितना लिखेंगे? जीरो आठ। दो का स्क्वायर चार इंटू तीन कितना होता है? बारह, तो यहाँ बारह लिखेंगे। दो इंटू तीन कितना होता है? छः। ये हमारा करेक्ट आंसर है। ठीक है, <clears throat> क्लियर है मेरे भाई, यहाँ पर कोई दिक्कत की बात है? बताओ बताओ बताओ। चलो छोटा सा बफरिंग आया था, कोई बात नहीं, ऑल ओके हो गया। तो अब आइए अपने सवालों पर चलते हैं। अब जरा तीन सालों का यहाँ पर जो ब्याज है वो हम यहाँ पर देख रहे होते हैं। तीन सालों का ब्याज के बारे में क्या कहा गया, कैसे कहा गया, और सभी सवालों को अब बनाते हैं। दो सालों वाले कंसेप्ट तो आपने सीख लिए, अब मेरे भाई आपको तीन सालों वाला कंसेप्ट भी सीखना जरूरी है। आइए क्वेश्चन में क्या कहा गया, आइए सवाल देखिए क्या कहा गया। एक निश्चित धनराशि पर तीन वर्षों के लिए आठ परसेंट प्रति वर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज हमारा इतना है, उसी राशि पर चार वर्षों के लिए दस परसेंट प्रति वर्ष से साधारण ब्याज हमारा कितना होगा। वेरी ब्यूटीफुल क्वेश्चन यहाँ पे आप पढ़ो, the compound interest on a certain sum of money at eight percent for three year is rupees इतना, यानी बाबू रेट कितना है आठ परसेंट, समय कितना है तीन साल, और हमारा चक्रवृद्धि जो ब्याज है वो हमारा कितना दिया गया है चार हजार अंठावन। कितना दिया गया है चार हजार अंठावन। क्वेश्चन में क्या बोला है, बोला है find the simple interest for four year at ten percent. ठीक है मेरे भाई, यहाँ पर दस परसेंट के हिसाब से चार सालों के लिए क्या पूछा गया है, तो साधारण ब्याज पूछा गया कितना होगा। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर कि आप यहाँ पर ये देखो ना, ये जो सी आई है ये कितने परसेंट का मान है, ये बताओ मुझे कितने परसेंट का मान है। तो आठ परसेंट के हिसाब से तीन साल निकालो, कैलकुलेट करो यार, आठ परसेंट के हिसाब से तीन साल कितना होता है। जरा कैलकुलेट करोगे तो क्या बोलोगे, बोलोगे सर पहले साल आठ परसेंट, दूसरे साल आठ परसेंट और तीसरे साल आठ परसेंट। सर अभी आप फॉर्मूला यहाँ लिखवाए थे पीछे, क्या लिखवाए थे, थ्री ए, फिर उसके बाद थ्री ए का स्क्वायर और फिर उसके बाद ए क्यूब। बोले थे दो स्थान यहाँ पर देना, दो स्थान यहाँ ठीक है, तो आठ का क्यूब हमारा कितना होता है, तो आठ का क्यूब हमारा पाँच सौ बारह होता है। आठ का स्क्वायर चौंसठ इंटू तीन कितना हो जाएगा, एक सौ बानवे हो जाएगा। और आठ इंटू तीन हमारा कितना हो जाएगा, चौबीस। सिर्फ हमें मेरे भाई मात्र दो अंक रखने हैं, तो यहाँ पर आखिरी के दो अंकों को रखेंगे, ये ट्रांसफर हो जाएगा इसमें। यहाँ भी आखिरी के दो अंक रखेंगे तो दो आ जाएगा, एक आ जाएगा, दो प्लस पाँच सात, ये हमारा नौ, और ये हमारा इधर में ट्रांसफर 25.9712। हालांकि सच बताएं, जब हम बैच पढ़ाते हैं ना, तब हम बच्चों को ये बोलते हैं तुम ये याद कर लेना, 25.9712 तुम्हारे जहन पर याद होना चाहिए भाई, फिक्स होना चाहिए। यहाँ पर कितना आंसर आएगा, 25.9712, इतना ब्याज फिक्स होना चाहिए, कुछ रेट फिक्स याद रखते हैं। तो अगर हम बात करते हैं तो ये जो हमें ब्याज दिया गया है ये हमारा कितने का मान है, 25.9712 का मान है। और मुझसे कितने का मान पूछा गया है, एस I, S I का मतलब रेट इंटू टाइम, दस इंटू चार कितना हो जाता है भाई, चालीस हो जाता है। दस इंटू चार हमारा कितना हो जाता है, चालीस हो जाता है। बस यहाँ से हटाओगे तो मुफ्त में चार जीरो ऊपर में पाओगे यहाँ पे। तो लो भाई चार जीरो लेकर आ जाओ। अगर तुम चार से काटोगे भाई दस बार में कटेगा, चार से तुम्हारा छः बार में चौबीस उन्नीस, चार बार में सोलह, चार बार में नौ बार में छत्तीस ग्यारह, दो बार में आठ, आठ बार में बत्तीस। और अगर आप यहाँ काटने की कोशिश करेंगे, क्या आप इसे काट सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल आप इसे काट सकते हैं। आप अगर काटे चार से और काटिए पच्चीस सौ बार में, आपका चार से ये और कटेगा, ये हो जाएगा सोलह, दो बार में, तीन बार में, और ये दो, सोलह हजार दो सौ बत्तीस। क्या आप इसे और काट सकते हैं? तो मुझे ऐसा लगता है कि पता नहीं क्यों ये कटने के लिए आया है। इसका आठ गुना है मेरे भाई, इसका कहीं ना कहीं ये चार गुना है, चार हज़ार का चार गुना सोलह, और यहाँ पर ये बिल्कुल ये काटेगा। इसको कितनी बार में काटेगा, चार बार में काटेगा। और ये चार जो है अब इसे काटने को आ चुका है, चार छः बार में चौबीस, दस चार दूनी आठ, और चार मेरे भाई पच्चीस बीस, बासठ सौ पचास हमारा उत्तर है। हम फिर से कहेंगे, चाहते तो हम डिजिटल सम भी लगा सकते थे या कोई और तरीका भी, बट कैलकुलेशन करो। Compound Interest और एवरेज में कैलकुलेशन नहीं किया तो क्या किया, समझ रहे बात में। खिचड़ी में तुमने तिल नहीं खाया तो क्या खाया फिर, क्या खाया तुमने, कुछ नहीं खाया। ठीक है, तो कैलकुलेशन करो भाई यहाँ पर, वो बहुत जरूरी है। बुझे कि नहीं बुझे जल्दी से बताओ यहाँ पे। चलो आ जाओ अगला सवाल देखो, प्रश्न संख्या अठारह। क्या कहा गया यहाँ पे, जीडी का बाबू सा सवाल यहाँ बोला गया है कि a sum of ten thousand was taken from a bank at a rate of six percent per annum to compounded half yearly, how much has to be written after one and half year. बाबू सा सवाल एकदम कि दस हजार रुपए की राशि को छह परसेंट की दर से अर्धवार्षिक रूप से संयोजित करने के लिए ली गई, डेढ़ सालों के बाद बिना कलम उठाए बनाओगे। ये देखो बिना कलम उठाए बनाना मेरे भाई, बिना पेन उठाए बना दोगे आप यहाँ पे। ये पैसा अर्धवार्षिक रूप से देना है। देखो रेट कितना है छः, तो अर्धवार्षिक रूप से दोगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। रेट क्या हो जाता है, आधा हो जाता है मेरे भाई। और उसके बाद में यहाँ पर हाफ ईयर, हाफ ईयर का मतलब क्या हो जाता है, समय डबल। ठीक है, तो आपने जो लिया है वो कितने समय के लिए, वन एंड हाफ, डेढ़ साल, डेढ़ साल का डबल तीन, यानी तीन परसेंट का तीन बार सक्सेसिव लगाना है।
अभी हम लोगों ने पीछे निकाला था नौ तरके सत्ताईस, नौ तरके nine point two seven two seven, nine point two seven two seven, nine point two seven two seven. तो क्वेश्चन में कहा गया यहाँ पर how much has to be return, तो यानी nine point two seven two seven अगर आप इसका निकालोगे तो आप यहाँ पर कितना करोगे मेरे भाई, ये ऑप्शन हो जाएगा। समझ गए, उतने का ब्याज है, उसके बाद जो है अमाउंट आपका जुड़ जाएगा। बिना कलम उठाए हमने बनाया, तो आप कोशिश करो बनाओ, ऐसा नहीं है, हम बता रहे हैं आपको, आप कोशिश करिए ब्याज निकालिए इसका, इसका नाइन परसेंट निकालेंगे तो आपका नौ हज़ार समथिंग करके मतलब जो भी आपका आएगा, तो ये कैलकुलेट कर लेना आप, आपका हो जाएगा सॉल्व, कोई दिक्कत की बात नहीं है। <clears throat> ठीक है, आ जाओ भाई, विद इन सेकेंड्स आप बिना पेन उठाए बना सकते हो। तो उस क्वेश्चन को आपको ट्राई करना है, इतना हम आपको सिखा दिया अब और नहीं सिखा सकते, ठीक है। रेट को आधा करना होता है, समय डबल करना होता है। आधा करते तीन परसेंट आएगा, समय डबल करते तीन साल। मेरे भाई तीन परसेंट के हिसाब से तीन सालों का सक्सेसिव निकालो, nine point two seven two seven करके आएगा। उस संख्या का उतना परसेंट निकाल दो, वो ब्याज हो जाएगा, और उसमें उसके ब्याज को जोड़ दोगे तो अमाउंट निकल जाएगा। आ जाइए उन्नीस नंबर सवाल देखिए क्या कहा गया है यहाँ पे। ट्राई करना ना यार, मान लो मैंने कुछ नहीं बताया, अठारह नंबर मैं जानता ही नहीं क्या, आप ट्राई करो, चलो ठीक है, खुश, आओ पढ़ो। तीन हजार छह सौ साठ रुपये पर डेढ़ सालों के लिए दस परसेंट प्रति वर्ष की दर से अर्धवार्षिक रूप से संयोजित करने पर साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच का अंतर क्या होगा। ये क्वेश्चन हम बताते हैं, आप देखिए ना सर कितना बवाल क्वेश्चन है। और किस में पूछा गया, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में। हल्के में मत लेना मुन्ना, पेपर बढ़िया आया था, तो पेपर बढ़िया आया था तो सॉल्यूशन भी बढ़िया होगा, और सॉल्यूशन बढ़िया होगा तो कैसे करेंगे देखो कि भैया द डिफरेंस, ठीक है, between simple and compound on three six six zero for one and half year at इतना परसेंट कंपाउंडेड हाफ ईयरली, यानी आपको साधारण के बीच में और चक्रवृद्धि के बीच का अंतर बताना है, और वो भी अर्धवार्षिक रूप से। तो देखो चाहे तुम अर्धवार्षिक कर लो, चाहे तुम वार्षिक कर लो, चाहे तुम तिमाही कर लो, चाहे तुम छमाही कर लो, साधारण ब्याज पे कोई असर नहीं पड़ता है। वो रेट इनटू टाइम था, रेट इनटू टाइम है और रेट इनटू टाइम रहेगा। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो साधारण ब्याज मेरे भाई कितना बनता, तो बोलोगे गुरुजी साधारण ब्याज यहाँ कितना बनेगा, तो यहाँ पर हो जाएगा दस परसेंट और उसके बाद में समय हमारा है वन एंड हाफ ईयर यानी डेढ़ साल। तो साधारण ब्याज का मतलब यहाँ पर हो जाता है रेट और डेढ़ साल का मतलब हो जाता है तीन बटे दो। देखो भाई रेट तुम्हारा कितना है, दस परसेंट है और समय डेढ़ साल है, तो डेढ़ को हम क्या लिख सकते हैं, तीन बटे दो नहीं लिख सकते हैं। बोलोगे हाँ सर, तो तीन बटे दो, यानी अगर हम काटेंगे तो साधारण ब्याज हमारा कितना आएगा, तो पंद्रह परसेंट। साधारण ब्याज हमारा कितना आएगा, पंद्रह परसेंट। अब बात करते हैं चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में, ठीक है, आ जाओ चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में, सीआई के बारे में। यहाँ पर देखो तो सीआई में सबसे पहले रेट को करना होता है आधा, तो रेट को तुमने आधा किया तो नहीं किया यहाँ पे, तो दस परसेंट है तो दस का आधा कितना हो जाएगा, पाँच, ठीक है। समय को मेरे भाई करो डबल, तो यहाँ पर डेढ़ साल का डबल यानी इतने का डबल, इसका जब हम डबल करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन साल, तो समय हमारा हो जाएगा तीन साल।
हम हमेशा कहते हैं रेट का आधा और समय का डबल, तो यहाँ पर जो है वो थ्री बाई टू का डबल थ्री। अब पाँच परसेंट के हिसाब से तीन सालों में जो ब्याज बनेगा वो कितना बनेगा, पंद्रह पॉइंट सात छः दो पाँच। याद करवाए हैं कि नहीं करवाए हैं? तो ये हमारा क्या है, साधारण, और ये हमारा क्या है, चक्रवृद्धि। अब क्वेश्चन में यहाँ पर कहा गया इतने रुपए पर ये जो ब्याज के बीच का अंतर जो है वो कितना है, यानी कहने का मतलब ये जो तीन हजार छः सौ साठ रुपए हैं ये प्रिंसिपल है, यानी कितने का मान है, तो सौ का मान है। और मुझसे पूछा क्या है, साधारण और चक्रवृद्धि का अंतर, ठीक है। तो साधारण निकालने के लिए रेट इंटू टाइम कर दिया, और चक्रवृद्धि निकालने के लिए मैंने यहाँ पर क्या किया, इस रेट का इतने का सक्सेसिव निकाल दिया तो ये आ गया। इसमें से मैं अब इसे माइनस करूंगा तो zero point seven six two five हमारा निकल कर चला आएगा। अगर हम यहाँ से हटाएंगे तो नीचे दोस्तों हमारे चार ज़ीरो मुफ्त में निकल के चले आएंगे, ठीक है। ज़ीरो से हमारा ज़ीरो हमारा ख़त्म हो गया। पच्चीस से काटेंगे तीन बार में, और पच्चीस से काटेंगे तो मेरे भाई पाँच बार में, पच्चीस से काटेंगे तो चार सौ बार में हमारा ये कट जाएगा। अगर मैं चार से काटूंगा तो मेरे भाई सौ बार में, और चार से काटूंगा तो नहीं, चार से तो नहीं कटेगा, आप रहने दो यहाँ पे। इसको जो है थोड़ा सा नियरेस्ट के करीब में आपका ये पैसा जाने वाला है, अट्ठाईस के करीब में। देखते हैं यहाँ पर कुछ बच्चे अट्ठाईस बता रहे हैं, हमने कहा चलो देखते हैं। दो से अगर काटोगे यहाँ पे तो दो से तुम्हारा मेरे भाई वन एटी थ्री के करीब में कटेगा, और दो से काटोगे यहाँ पर तो दो सौ बार के करीब में कटेगा। पाँच से काटोगे तो चालीस बार में कटेगा, और पाँच से काटोगे तो इकसठ बार में कटेगा। मल्टीप्लाई करके दोस्त डिवाइड करना है, इकसठ का मतलब तीन गुना तीन छः के अट्ठारह, अट्ठारह हमारे पास में, इकसठ का हमारा हो जाएगा आठ और आठ छः अड़तालीस यहाँ पे। तो अगर हम बात करेंगे आठ आठ सोलह, आठ एक नौ एक दस, पाँच सौ छः, छः हमारा पास में, पचास हमारा हो गया। इकसठ और पचास हमारा कितना हो जाएगा तो एक हो गया, छः पाँच ग्यारह हो गया। इतने को हमें जो डिवाइड करना है वो कितने से करना है, फोर फोर हंड्रेड से मेरे भाई। यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो बोलेंगे देखो चार का दोगुना आठ होता है, इकतीस मेरे भाई, चार अठे चार सते अट्ठाईस और चार अठे बत्तीस, चार सते अट्ठाईस हो जाएगा, फिर चार नवा छत्तीस हो जाएगा, और यहाँ पर जो है लगभग मतलब ट्वेंटी सेवन पॉइंट नाइन के करीब में, और ट्वेंटी सेवन पॉइंट नाइन हमारा option number D for Devsena देगा। तो एक बढ़िया कैलकुलेटिव क्वेश्चन आप इसे कह सकते हैं कि हाँ सर ये एक तगड़ा सवाल था यहाँ पर, ठीक है, जहां पर बढ़िया तरीके से क्वेश्चन में ये पूछा गया कि एक पैसे को यदि तुम साधारण पर देते हो और उसी पैसे को तुम चक्रवृद्धि पर दे रहे हो और दोनों को अर्धवार्षिक रूप से दे रहे हो तो अंतर कितने का होगा। साधारण में दूंगा तो इतना ब्याज मेरा मिलेगा, चक्रवृद्धि में दूंगा तो इतना ब्याज मिलेगा, अंतर हमारा कितने का, zero point seven six two five का, यानी इस संख्या का zero point seven six two five. हाँ, हालांकि आपको अप्रोक्सीमेशन का नॉलेज है अगर, तो मेरे भाई आप अप्रोक्सीमेट वैल्यूज का जीरो पॉइंट सेवन निकाल सकते हो जो कि इसके करीब में जाएगा, बट मैं कभी भी रिस्क लेने को नहीं कहता हूँ कि रिस्क आप लीजिए यहाँ पे, ठीक है।
चलो आ जाओ। अब ये वाला सवाल देखो, ये वाला सवाल मेरे भाई आसान है। अब थोड़ा सा यहाँ से कुछ आसान क्वेश्चन आपको मिलेगा, यहाँ से आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। यहाँ से छोटू छोटू क्वेश्चन कुछ मैंने आपको रखे हैं। यहाँ पर जो टफ है वो आपका खत्म हुआ, थोड़ा सा आसान आसान आप यहाँ से देख लीजिए। पीडीएफ हमारा क्लास के बाद में हमारे टेलीग्राम से मिल जाएगा, maths by aditya ranjan जो हमारा टेलीग्राम है मेरे भाई उस पर मिल जाएगा आपको। ये स्पेलिंग है, आप इसका फोटो खींच के लिख लो। डेली टेलीग्राम पर, इसी टेलीग्राम पर जो है आपको हमारा पीडीएफ मिल जाएगा। ये देख लीजिए, maths by aditya ranjan और rankers gurukul. आप यहाँ पर मेरे भाई हमारे टेलीग्राम पर भी देख सकते हैं। ये दो हमारे टेलीग्राम हो गए, maths by aditya ranjan आठ लाख चौंसठ हजार दो सौ नवासी इतने लोग हैं, ठीक है। और यहाँ पर इसमें डेली के क्लास का देखो, डे थ्री हो गया, डे फोर हो गया, हर दिन के क्लास का मैं आप लोगों के लिए जो है यहाँ लिंक डाल रहा हूँ। और हर दिन के क्लास का मैं आप लोगों के लिए ऐसे प्रिंटेबल पीडीएफ अपलोड करता हूँ। एक तो जो नोट्स हो गए हमारे क्लास के हम वो भी अपलोड करते हैं, और दूसरा ऐसा प्रिंटेबल पीडीएफ भी अपलोड करते हैं। तो आप डेली का डेली जो है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसी तरीके से हमारे rankers gurukul वाले पर विक्रमजीत सर अपनी रीजनिंग की और स्वाति मैम अपनी हिंदी की और मैं अपनी मैथ्स की सबके यहाँ पर अपलोड करते हैं, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों टेलीग्राम बच्चे ज्वाइन करके रख लो, दोनों बहुत फायदेमंद है, बहुत ज़्यादा जो है आपको बेनिफिट पहुंचाएंगे। <clears throat> आइए, तो ये अब सवाल हमारा थोड़ा मुश्किल वाला सवाल खत्म हो गया दोस्त, अब परेशान नहीं होना है। अब थोड़ा आसान आसान सवाल है हमारे पास में। बहुत बच्चे डर जाते हैं, बाप रे इतना टफ सवाल, कुछ नहीं है, आसान है। अब थोड़ा यहाँ से आसान दिखेगा तुमको। देखो, the difference between the C I and S I on a certain sum of money for three year at four percent per annum is इतना, फाइंड the sum. तीन सालों का साधारण और चक्रवृद्धि का अंतर बोला है, तो बोला गया पैसा बताओ। मैंने कहा बच्चों एक बात बताओ, दो सालों का फॉर्मूला मैंने बताया था, बोलोगे हाँ गुरुजी। तीन सालों का भी फॉर्मूला हम आपको बताए थे, हाँ जी। तीन सालों का फॉर्मूला कितना होता है, तो P into R upon hundred का होल स्क्वायर और इंटू हमारा कितना हो जाता है, तीन सौ प्लस आर अपॉन हंड्रेड, ठीक है, तीन सौ प्लस आर अपॉन हंड्रेड। देखो एक आधा सवाल बाउंस जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, उसके लिए परेशान मत होना, जो बाकी सवाल है उसके ऊपर मैं फोकस करूँ, ठीक है। तो तीन सालों का हमारा क्या रहता है, तो तीन सालों का हमारा ये डायरेक्ट फॉर्मूला रहता है। अगर आप इसको याद कर लेते हैं तो कभी जीवन में आपको कष्ट नहीं आएगा। तो आप यहाँ बोलेंगे कि सर देखो ये प्रिंसिपल हो गया हमारा, आर अपॉन हंड्रेड का होल स्क्वायर, रेट हमारा कितना है, चार है, तो यहाँ पर रेट का स्क्वायर यानी कितना हो जाएगा, चार इंटू चार। फिर उसके बाद हंड्रेड का स्क्वायर यहाँ पर तो हो जाएगा मेरे भाई हंड्रेड, और उसके बाद यहाँ हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है। तीन सौ प्लस आर यानी कहने का मतलब तीन सौ प्लस आर मतलब तीन सौ चार हमारा, और फिर हमारा नीचे कितना हो जाएगा तो हंड्रेड हो जाएगा, बराबर हो जाएगा किसके, तो डिफरेंस के। यहाँ पर डिफरेंस कितना है तो वन फिफ्टी टू है। अब भाई बड़े मक्खन के तरीके से सॉल्व कर सकते हो, यहाँ पर कोई दिक्कत की बात नहीं है, बड़े आसानी से सॉल्व कर सकते हो। बोलोगे गुरुजी देखिए एक सौ बावन से हम काटेंगे कितनी बार में, दो बार में, ठीक है, अब आप यहाँ पर देखेंगे तो चार से आपने इसको काट दिया गुरुजी पच्चीस बार में, चार से आपने इसको भी काट दिया कितनी बार में, पच्चीस बार में, और दो से आपने इसको काट दिया पचास बार में। अगर आप यहाँ देखेंगे तो बोलेंगे सर पच्चीस इंटू पच्चीस छः सौ पच्चीस और छः सौ पच्चीस का पाँच गुना कितना हो जाता है, तो इकतीस पच्चीस हमारा हो जाता है, थ्री वन टू फाइव और एक ज़ीरो आ गया दहेज में। ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर है। तो यहाँ से क्वेश्चन अब आपका टफ नहीं है, अब यहाँ से थोड़ा सा आसान है कुछ सवाल आपके, बस वो कंसेप्ट है जो कि आपको सीखने हैं और लाइक आपको बीस हज़ार पहुँचा देने हैं। तो लाइक करते रहिए महाराज, काहे ला रुक रहे हैं, हमारी आवाज़ नहीं रुक रही है, आपका लाइक रुक जा रहा है, क्या मोटिवेशन है आपका बताइए। ठीक है, तो तीन सालों वाले में ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रख के चलना है। ठीक है, आइए चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहा गया है। यहाँ पे अगला सवाल क्या बोला गया है जरा पढ़िए। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का छोटू सा सवाल कहा गया है यहाँ पर कि what is the difference between, देखो दस हजार रुपए की राशि पर दस परसेंट प्रति वर्ष की दर से डेढ़ वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर क्या होगा यदि ब्याज छमाही संयोजित है। अब छमाही संयोजित है तो वही point seven six two five, seven six two five option number A answer है। विद इन सेकेंड्स मैंने बना दिया, सोचो सिर्फ मैंने सवाल पढ़ा और यहाँ एक सेकंड के अंदर में आंसर आ गया। कैसे आ गया सोचो, करना पड़ता है, आपको भी लेकर आना पड़ेगा। जिन बच्चों को यहाँ पर क्वेश्चन नंबर मेरे भाई ये समझ में नहीं आया, क्वेश्चन नंबर 19 समझ में नहीं आया, तो ये क्वेश्चन नंबर 19 का ही फोटोकॉपी है। बस यहाँ पर तीन हज़ार छः सौ साठ रुपये दिया गया था, रेट हमारा वही दस परसेंट है, समय हमारा वही तीन साल है, और यहाँ पर मेरे भाई जो है वहाँ पर मतलब तीन हज़ार छः सौ साठ था और यहाँ पर मेरे भाई दस हज़ार रुपये, और कोई फर्क नहीं है। क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 21 दोनों सेम है, दोनों एक ही तरह के भाषा का प्रयोग करते हैं। दोनों में सवाल में यहाँ पर यह बोला गया है कि मेरे पास एक पर्टिकुलर पैसा है, मैं उस पैसे को साधारण ब्याज पे देता हूँ और मैं उसी पैसे को चक्रवृद्धि ब्याज पे देता हूँ। उस पैसे को मैं 10% के हिसाब से मैं दोनों लोगों को दे रहा हूँ और मैं डेढ़ सालों के लिए दे रहा हूँ। ठीक है, तो मुझे यहाँ पर जो दोनों के बीच का जो ब्याज का अंतर है वो यहाँ पर बता दीजिए कितना होगा यदि मैं पैसे को अर्धवार्षिक रूप के हिसाब से दूंगा। तो जिसको 19 समझ में नहीं आया वो इसके ऊपर में फोकस कर लेना मेरे भाई। समझना सबसे पहली बात को, अगर तुम साधारण ब्याज निकालोगे और फिर तुम चक्रवृद्धि ब्याज निकालोगे, दोनों में यहाँ पर जो है आपका क्या रहेगा। अगर आप साधारण ब्याज निकालोगे तो आप यहाँ बोलोगे सर रेट हमारा कितना है तो दस परसेंट, ठीक है, समय हमारा कितना है तो यहाँ पर डेढ़ साल है। इस डेढ़ साल को दोस्तों हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, तो यहाँ पर बोलोगे सर तीन बटे दो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं।
बोलोगे हाँ सर, ठीक है। आज मेरे पास ये रेट है और आज मेरे पास ये समय है, तो मैं साधारण ब्याज कैसे निकालूंगा? तो साधारण ब्याज का मतलब रेट इंटू टाइम होता है, यानी दस इंटू तीन बटे दो होता है। यानी अगर आप यहाँ काटेंगे तो बोलेंगे गुरुजी पंद्रह परसेंट का साधारण ब्याज आएगा। कितने का आएगा? पंद्रह परसेंट। मैंने कहा बहुत शानदार बच्चे, पंद्रह परसेंट तुम रखे रहो यहाँ पे अपने पास में। अब उसके बाद में मैंने उसी बच्चे को कहा कि तुम चक्रवृद्धि पर चलो। जब वो बेचारा चक्रवृद्धि पर चलेगा और यहाँ जब उसको हाफ ईयरली कैलकुलेट करना होगा, क्योंकि दोस्त उसके क्वेश्चन में यहाँ पर क्या बोला गया है, यहाँ पर छः माही दिया गया हो, तो छः माही का मतलब क्या होता है, रेट को आधा करना। तो दस का आधा कितना किया जाएगा, तो पाँच किया जाएगा। समय क्या हो जाता है दोस्त, डबल करना। तो यहाँ पर मैं अगर थ्री बाई टू का मेरे भाई डबल कर दूं तो थ्री बाई टू का डबल का मतलब कितना हो जाता है, थ्री हो जाता है। अब आज मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर प्रैक्टिकली सोचो, पाँच परसेंट के हिसाब से तीन साल, क्या एक बच्चा नहीं बता सकता है कितना होगा? बोलोगे गुरुजी बिल्कुल बता सकता है, कितना होगा? तो बोलोगे सर पंद्रह पॉइंट सात छः दो पाँच परसेंट, ये हमारा ब्याज आ जाएगा। अब एक बात बताइए, इतने का हमारा साधारण है और इतने का हमारा चक्रवृद्धि है, तो अंतर कितने का होगा, डिफरेंस कितने का होगा? तो आप इसमें से जब इसको घटाओगे तो डिफरेंस आएगा zero point seven six two five percent का। यानी मुझे जो मान पता करना है वो किसका पता करना है, इतने का। जो दिया गया है दस हज़ार रुपये वो किसका वैल्यू है, तो प्रिंसिपल का है। यानी कितने का मान है, तो बोलोगे सर सौ का मान है। और हमें जो पता करना है वो कितने का पता करना है, zero point seven six two five का मेरे भाई। अगर दशमलव हटाएंगे तो नीचे हमारा चार जीरो आएगा यहाँ पर, और यहाँ पर ये पूरा इसको ख़त्म करेगा, इसको हम सौ से भाग करेंगे तो seventy six point two five आएगा। हालांकि ये सारा प्रोसेस मैंने मात्र दो सेकंड के अंदर में कर लिया था और इसीलिए मेरा उत्तर जो आया था वो ऑप्शन नंबर ए आया था। भाई ये सारा प्रोसेस मैंने दो सेकंड के अंदर में कर लिया था, ये क्योंकि मैंने आपको उन्नीस नंबर क्वेश्चन एक्सप्लेन किया था। उन्नीस नंबर क्वेश्चन में भी तो आपने यही किया है, आप मानने को तैयार ही नहीं थे। आप मेरे भाई अगर उन्नीस नंबर क्वेश्चन जिस भी बच्चे को समझ में नहीं आया था, आप मेरे भाई एक बात बताओ, सेम ही क्वेश्चन देखो, वही हमारा रेट है, वही हमारा समय है, इतने का साधारण ब्याज। यहाँ पर रेट हमारा आधा हो गया देखो, और समय हमारा डबल हो गया। सेम ही क्वेश्चन देखो, अब उन्नीस नंबर मैं आपको बता देता हूँ, आपसे कहा गया था रेट आपका दस परसेंट है और समय जो है वो आपका डेढ़ साल है, तो डेढ़ साल का मतलब मेरे भाई कितना हो गया, तीन बटे दो। तो एक बच्चे ने यहाँ ऐसा ही निकाल लिया, ऐसा ही कितना निकाल लिया, तो दस इंटू तीन बटे दो, तो वो समझ गया कि सर यहाँ रेट हमारा कितना है, तो यहाँ ब्याज हमारा पंद्रह का आएगा। सेम क्वेश्चन था मेरे भाई, ठीक है। अब उसके बाद जब वो सी आई निकालने गया तो उसने कहा सर मामला हाफ ईयरली का निपटा हुआ है। हाफ ईयरली में क्या होता है, हाफ ईयरली में सर रेट अपने आप का आधा हो जाता है, यानी पाँच परसेंट, और सर समय हमारा क्या हो जाएगा, दो गुना, तो यहाँ पर three by two, three by two का डबल कितना हो जाएगा, थ्री। इस हिसाब से सर हमारा जो सी आई आएगा वो हमारा कितना आएगा, तो इस हिसाब से जो हमारा सी आई आएगा वो हमारा आएगा पंद्रह पॉइंट सात छः दो पाँच परसेंट। सेम तरीके से हमारा यहाँ पर, यानी डिफरेंस हमारा कितने का आएगा, zero point seven six two five percent. बस मेरे भाई यहाँ पे ये सारा प्रोसेस सेम है। क्वेश्चन नंबर 19 उठा के देख लो या मेरे भाई क्वेश्चन नंबर 21 उठा के देख लो, सेम प्रोसेस है। बस यहाँ दस हज़ार दिया गया है और इस क्वेश्चन में तुम्हारा जो है वो छत्तीस साठ दिया गया है। तो क्या बोलोगे, ये जो छत्तीस साठ है ये किसका मान है, तो प्रिंसिपल का, यानी कितने का, तो सौ का, और हमें पता किसका करना है, तो zero point seven six two five का। जब इसको कैलकुलेट किए थे तो नियर अबाउट कितना आया था, डी आया था। अब क्लियर हुआ, बताओ अब क्लियर हुआ कि नहीं हुआ यहाँ पे? तो कहाँ कोई टफ क्वेश्चन पूछ लिया गया था आपसे जो इतना त्राही माम त्राही माम आप लोग कर रहे थे, बताइए। <clears throat> बताइए, ठीक है, आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ देखो अगला सवाल एकदम हल्का फुल्का लल्लू पल्लू सवाल। क्या बोला गया, उस समय अवधि को ज्ञात करो जिसमें एक हजार रुपए के मूलधन पर वार्षिक दस परसेंट ब्याज की दर से तीन सौ इकतीस रुपए का चक्रवृद्धि ब्याज प्राप्त हुआ है। यार सिंपल सी बात है, कितना हो जाएगा, तो तीन साल हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। कैसे पता चलेगा, आप ये देखिए आपको ब्याज कितने का मिला, तीन सौ इकतीस का मिला, ठीक है। कितने के ऊपर में मिला है मेरे भाई, तो हजार के ऊपर में मिला है। इंटू कितना करोगे, तो सौ परसेंट करोगे। तो यहाँ से बोलोगे सर देखो हमें जो ब्याज मिला वो कितना परसेंट मिला, तो यहाँ से आपका हो जाएगा तैंतीस पॉइंट एक परसेंट। अब एक बात बताओ, तैंतीस पॉइंट एक परसेंट का ब्याज मिला है, एक साल का रेट कितना है, दस परसेंट, तो कितने सालों में तैंतीस पॉइंट एक आएगा, तीन सालों में ही तो आएगा ना। तो जो ब्याज आया है वो देख लो कितना परसेंट है, ठीक है। एक साल का हमारा इतना है तो हम निकाल लेंगे वहां से, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा आपको अलग हटकर हम बताते हैं। आपको मैंने जितने भी सवाल करवाए उनमें मोस्ट ऑफ the question में मैंने आपको ये बोला प्रिंसिपल निकालो, ब्याज निकालो, अमाउंट निकालो, रेट निकालो। मैंने समय के ऊपर तो कभी चर्चा ही नहीं की और मैंने उसके क्वेश्चन तो करवाए ही नहीं आपसे। लेकिन पेपर में समय भी पूछा जाता है, समय कैसे निकालोगे ये बताओ। आज आपके सामने मेरे भाई ये क्वेश्चन है और बोला गया कि पचास हजार रुपये पर आठ परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज इतना है, अवधि ज्ञात करो कितना होगा। ये तो पीछे वाला क्वेश्चन छोटू मोटू क्वेश्चन था तो तुमने बता दिया, लेकिन इस क्वेश्चन में मेरे भाई बताओ यहाँ पर कितने समय के अंदर में आएगा। अब मैं आपको बताता हूँ, पीछे वाले क्वेश्चन को अगर आप ऐसे नहीं करते और समय निकालते तो आप कैसे निकालते, समझिए। बड़ा इंटरेस्टिंग ट्रिक है यार। देखो कोई भी चीज़ के पीछे एक लॉजिक होता है, बिना लॉजिक के नहीं होता। कभी भी अगर तुम्हें मानो समय निकालना हो, कुछ मत करना यहाँ पे। पहली बात देखो, तुम अपना प्रिंसिपल और अमाउंट लिख लो। प्रिंसिपल कितना है भाई, हजार रुपया है। अमाउंट कितना है, एक हजार रुपये की राशि है, तीन सौ इकतीस रुपये का ब्याज है, तो हजार रुपये में तीन सौ इकतीस जोड़ दोगे तो अमाउंट कितना हो जाएगा, तो बोलोगे गुरुजी तेरह सौ इकतीस।
कितना हो जाएगा, तेरह सौ इकतीस हो जाएगा, ठीक है। ऐसे लिखते हैं। रेट हमारा कितना है, दस परसेंट। अब थोड़ा रेशियो मेथड से चलो, दस परसेंट का जो रेट होता है वो हमारा कितना फ्रैक्शन में आता है, एक बटे दस। तो एक साल के लिए हम क्या बोलते हैं, तो हम बोलते हैं गुरुजी एक साल के लिए पैसा हमारा क्या हो गया, दस से हमारा ग्यारह हो गया। एक साल के लिए पैसा हमारा दस से ग्यारह, दो साल के लिए यहाँ पर पावर में दो दो, तीन साल के लिए पावर में तीन तीन, चार साल के लिए पावर में चार चार, ऐसे ही करते हैं। तो एक साल के लिए मेरे भाई यहाँ पर जो है दस से ग्यारह हो रहा है। आप गौर से देखिए यहाँ पर ये हजार आपका क्या है, तो सर ये दस का क्यूब है, और यहाँ पर तेरह सौ इकतीस क्या है, तो ग्यारह का क्यूब है। तो एक साल के लिए इतना, तो ये अगर क्यूब है तो कितने सालों में हुआ है, तो बोलेंगे सर कितने सालों में, तीन सालों में। इसीलिए आंसर कितना दिया था, तीन साल। इसीलिए आंसर कितना दिया था मेरे भाई यहाँ पर, तीन साल। कोई दिक्कत की बात यहाँ पे? नवीन सरकासी कहता आदित्य भैया आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं क्योंकि आप सेक्शन को लंबा नहीं करते और आप उतनी ही चीज़ें पढ़ाते हो जो समझ में आ जाता है। मुझे डर लगता था मैथ्स में, लेकिन अब मुझे मैथ्स में डर नहीं लगता है। चलिए बहुत बढ़िया बात है भाई, तो क्लियर हो गया ना। तो यानी मेरे कहने का मतलब है कि एक साल में जो पैसा है वो हमारा दस से ग्यारह हो रहा है। आज मेरे पास जो पैसा है वो दस के क्यूब से ग्यारह का क्यूब पहुंच गया। It means हमारे जो समय लगे मेरे भाई वो कितने लगे, तीन साल। उसी कंसेप्ट को दोस्त हम लोग यहाँ अप्लाई करेंगे और उड़ा के फेंक देंगे। आप यहाँ पर देखिए तो बोलेंगे the compound interest on इतना इज इतना। मैंने कहा दोस्त भाई प्रिंसिपल लिखो और क्या लिखो, अमाउंट लिखो। तुमने यार किसी मार्केट में पचास हज़ार रुपये लगा दिए और उसमें जो तुम्हें ब्याज मिला है आठ हज़ार तीन सौ बीस का मिला है, इसमें आठ हज़ार तीन सौ बीस जोड़ दो तो अंठावन हज़ार तीन सौ बीस आ जाएगा। एक काम करो इसका रेशियो निकालो, जीरो से तुम्हारा जीरो खत्म, और काट सकते हो दोस्त यहाँ पर चार से, तो चार से अगर तुम काटोगे ना तो चार से तुम काटोगे तो चार से एक बार में चार दस, चार से दो बार में मेरे भाई आठ हो जाएगा, पाँच बार में बारह सौ पचास आ जाएगा। चार से काटेंगे एक बार में, चार बार में, पाँच बार में, ठीक है, और मेरे भाई आठ बार में। हम अगर चाहें तो इसे और काट सकते हैं, किससे काट सकते हैं, दो से। दो से काटेंगे तो छः सौ पच्चीस बार में, और दो से काटेंगे तो सात सौ उनतीस बार में यहाँ पे, ठीक है। ये मैंने काट दिया, ये मेरे प्रिंसिपल और मेरा अमाउंट का रेशियो है। अब मैं अपने सवाल पर आता हूँ, मेरा रेट कितना है तो आठ परसेंट है, तो आठ परसेंट का मेरे भाई रेट है यहाँ पर, तो आठ परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू आठ बटे कितना होता है तो सौ होता है बच्चों। कितना होता है आठ बटे सौ, आठ बटे सौ का मतलब कितना होता है दो बटे पच्चीस, यानी कहने का मतलब अगर पैसा पच्चीस है तो उसमें दो का ब्याज लग के कितना हो जा रहा है, सत्ताईस हो जा रहा है। दो का ब्याज लग के कितना हो जा रहा है मेरे भाई, सत्ताईस। एक सालों में पैसा पच्चीस से सत्ताईस हो रहा है, तो आप मुझे बताइए ये क्या है, ये क्या है, पच्चीस का क्या है, ये स्क्वायर है। ये मेरे भाई यहाँ पर क्या है, तो स्क्वायर है। तो एक सालों के लिए मेरे भाई पच्चीस, तो ये तो पच्चीस के स्क्वायर से सत्ताईस का स्क्वायर हो गया। It means हमारा समय कितना लगा, दो साल लगा। एक साल के लिए पावर में एक, तो दो सालों के लिए पावर में कितना होगा भाई, दो होगा। दो सालों के लिए पावर में कितना होगा भाई, दो होगा। क्लियर है ये बात यहाँ पे? कोई दिक्कत की बात यहाँ जल्दी से बता दो यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर अब एक सवाल आपको देते हैं, क्वेश्चन में यहाँ पर बोला गया कितने समय में दस परसेंट की दर से इतने रुपए की राशि इतनी हो जाएगी, ये आप कैलकुलेट करिएगा। एक समय में होगा, दो समय में होगा, तीन साल में होगा, चार साल में होगा। तो इसका भी आंसर क्या करना है तो कमेंट बॉक्स में मेरे भाई देना है कि इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देना। यहाँ पे नहीं होगा तो ऑप्शन का इस्तेमाल करना, अगर एट the end में नहीं हुआ तो आप यहाँ पर क्या करेंगे तो यूज ऑप्शन भी कर लीजिएगा। मान लो यहाँ पर फ्रैक्शन वाला रेट आ गया, हो सकता है ढाई भी आ सकता है, साढ़े तीन भी आ सकता है, तो आ गया तो फ्रैक्शन का इस्तेमाल करना, ठीक है, सॉरी ऑप्शन का इस्तेमाल करना हो जाएगा तुम्हारा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये क्वेश्चन नंबर पच्चीस भी आपका वही है। तो यहाँ पच्चीस तक मेरे भाई आप लोग करिएगा सवालों को, ठीक है। और बाकी जो है दस सवाल आप लोगों के लिए हमने होमवर्क में दे दिया है, ठीक है। कुल मिलाकर आपके शीट में कितने सवाल है तो I think पैंतीस से चालीस करके हैं, और भी काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं। कितना है, पैंतीस सवाल। देखिए और भी हम आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस ये सारे प्रैक्टिस करने के लिए डाल दे रहे हैं, और बड़ा ही बढ़िया तरीके से आप ये सभी सवालों को मेरे <coughs> सॉरी गले में बहुत पेन हो रहा है, तो ये आप कर पाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, ये हमारा टेलीग्राम है rankers gurukul और maths by aditya ranjan, और यहाँ से टेलीग्राम को ज्वाइन करके आप जो है प्रॉपर वे में इसकी पीडीएफ डाउनलोड करके पूरे सेशन का एक्सक्लूसिव कवरेज देख लीजिएगा, ठीक है। हम आपको प्रिंटेबल पीडीएफ भी दे देंगे और क्लास नोट्स भी दे देंगे, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। बाकी जो है मेरे भाई हमारे बैचेस के बारे में हम आपको बता दें तो मैथ्स के हमने दोनों बैचेस तो आपको बता दिए थे, ये हमारा कॉम्बो स्पेशल बैच है। देखो जैसे अगर कोई बच्चा पूरा कंप्लीट पढ़ना चाहता है एसएससी के लिए तो मैथ स्पेशल हम पढ़ाते हैं, रीजनिंग स्पेशल आपके रीजनिंग गुरुजी पढ़ाते हैं विक्रमजीत सर, इंग्लिश के लिए जो है हमारे प्रशांत सर हमारे पढ़ाते हैं बहुत ही शानदार तरीके से। यकीन मानिए जब आप इनकी क्लास देखेंगे तो आपको एक्चुअल ग्रामर फील होगा कि ग्रामर होता क्या है, वोकैबुलरी कैसे याद करते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से कराते हैं। शिवान सर आपको बहुत बढ़िया तरीके से पॉलिटी पढ़ाते हैं। राधिका मैडम का साइंस आप देखेंगे तो बोलेंगे कि हाँ एक सच में एक ऐसी टीचर हैं जिनके पास में बहुत नॉलेज है पढ़ाने का।
ठीक है, ठीक है, बहुत एक्सपीरियंस है। दीपक सर का आप देखोगे तो जो टीचिंग स्टाइल है, जो बच्चों को कनेक्ट करने का वे है, वो बहुत ही शानदार है। पुष्पेंद्र सर की जो मेहनत है और लाभनंद सर की जो तरीके हैं मेरे भाई, बहुत ही प्यारे हैं। तो इसी तरीके से हमारे सभी टीचर का देखो, मैथ्स का एक हज़ार, इंग्लिश एक हज़ार, रीजनिंग एक हज़ार, जी एस एक हज़ार और कंप्यूटर पाँच सौ, कुल मिला के पैंतालीस सौ होते हैं। लेकिन अगर आप कॉम्बो लेते हैं तो आपको सत्ताईस सौ में मिलता है। तो कोई आपका फ्रेंड हो या आप खुद हो, अगर मान लीजिए आगे चलकर आप तैयारी करना चाहते हो भारत के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, तो ये कॉम्बो बैच आप हमारे आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन से ले सकते हैं। ठीक है, और ये इंक्वायरी नंबर है, आप इस पर बात कर सकते हैं। बाकी मेरे भाई सेशन कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में, बहुत इंतज़ार रहेगा। और कल का जो टॉपिक होगा हमारा वो होगा प्रतिशत। आग लगाएंगे इस बार, आग UP POLICE में, समझ रहे हैं बात को। जितना बहाली पे बहाली आया ना तो सिलेक्शन से सिलेक्शन काटेंगे एकदम, समझ रहे हैं बात को लेकर। आप लोग जल्दी से बताओ सिलेक्शन लोगे कि नहीं मेरे भाई, लेना है कि नहीं लेना सिलेक्शन, ये बताओ पहले। इतनी मेहनत किस लिए है? वो खाक जिंदगी है मेरे भाई जहां पर अपने किस्मत में अपने मुकाम ना हो, अपने सपने पूरे ना हो, क्या जिंदगी वो। लड़ेंगे अंतिम डट तक लड़ेंगे एकदम, जो है सो पूरा मेहनत करेंगे, अपने हक की लेके चलेंगे नौकरी भाई, समझ रहे ना। तो मेहनत करते रहिए, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, एकदम सिलेक्शन होगा आप लोग का, समझे ना। जब तक तोड़ेगा नहीं, आगे का डायलॉग आप लोग पूरा कर देना कमेंट बॉक्स में, ठीक है, कि जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक बाकी आपकी इच्छा, ठीक है। चलो तो मिलते हैं दोस्तों अगले सेशन में, आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद, ठीक है।